हाँ जी, हाय एवरीवन, क्या हाल चाल, सभी का स्वागत है बेटा NEET Adda247 पे। My name is Nitesh Devnani और favourite chemistry educator and mentor. सभी का स्वागत है बेटा प्रहार में। आज बेटा डे वन है प्रहार का और बेटा एक जिद ठान ली है कि यार इसी साल हम लोग को सिलेक्शन लेना है। 2024 में ही जो हमारा सपना था एक गवर्नमेंट कॉलेज में जाने का, वो पूरा करने वाले हैं। ठीक है बेटा, आज का क्या टारगेट है? आज का ये टारगेट है कि कंप्लीट इलेवेंथ की Physical Chemistry हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, एक बार बेटा स्टार्ट, स्टार्ट हो ही करेंगे ना, अभी हम लोग सेशन को स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले बेटा मैं आप लोगों के पांच मिनट जरूर लूंगा और आप लोगों से मैं थोड़ी सी बेटा बातचीत करना चाहता हूं। उसके बाद बेटा मैं स्टार्ट करने वाला हूं। सबसे पहले बेटा अपना जोश बताएंगे, सबसे पहले बेटा चैट सेक्शन में एक बार जोश बताएंगे। Audio and video I hope एकदम परफेक्ट होना चाहिए एंड I hope आप लोग रेडी हो प्रहार के लिए। पूरा एक्शन प्लान मैं आप लोगों को बताने वाला हूं किस तरीके से बेटा तीस दिन में, अब आप लोगों के पास बेटा सिर्फ और सिर्फ तीस दिन बचे हैं neet 2024 में। घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। केमिस्ट्री का मैंने आप लोगों को पहले ही बोल दिया था, आप लोगों के लिए बेटा वन स्टॉप सोल्यूशन, पूरी Physical Chemistry मैं करवाऊंगा, पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मैं करवाऊंगा, पूरी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री मैं करवाऊंगा। बस शिद्दत के साथ आप लोग आते जाइए और देखिए फिर बेटा किस तरीके से जादू करते हैं। मेहनत करेंगे आप और मैं मिलके साथ में और सिलेक्शन लेकर ही मानेंगे। ठीक है, पांच मिनट मुझे बस दीजिए, मेरे को थोड़ी सी बेटा आप लोगों से बातचीत करनी है, क्योंकि बेटा पहला दिन है आज प्रहार का, क्योंकि बहुत सारे आप लोगों के क्वेश्चन होते हैं, सर नोट्स बनाने हैं या नहीं बनाने हैं, कैसे मेरे को प्रिपरेशन करनी है, तो पांच मिनट में बेटा मैं आप लोगों के क्लियर कर देता हूं। ठीक है, उसके बाद बेटा हम लोग सेशन को स्टार्ट ही कर रहे हैं। सबसे पहले बेटा ये जो तीस दिन बचे हुए हैं आप लोगों के, आप लोग रिविजन करिए। और रिविजन किस फॉर्म में करना है? रिविजन आप लोगों को बेटा शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में करना है। ठीक है सर, शॉर्ट नोट्स तो हमने बनाई नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, मुझे पता था तू नहीं बनाएगा शॉर्ट नोट्स, इसलिए मैंने आप लोगों को सारे शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड करा रखे हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहां पे आप लोगों को पूरे एक एक चैप्टर के शॉर्ट नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे। ठीक है, तो शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में हम लोगों को रिविजन करना है। ठीक है, अच्छा, इसी टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को खूब सारी डीपीपीज भी प्रोवाइड करा दी हैं और आप लोगों को पीवाईक्यूज भी मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये चीज आप लोगों को करनी है, आप लोगों को बेटा शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में रिवीजन करना है, डीपीपीज और पीवाईक्यू कर लीजिएगा। एंड जो प्रहार के नोट्स हैं अगेन वो कहां मिलने वाले हैं? टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाले हैं। आपको क्या करना है, जब भी, भी आप लोग बेटा प्रहार के सेशन देख रहे हो तो कुछ नहीं, एक कॉपी और पेन लेके बैठना, कॉपी एंड पेन लेके बैठना। यहां पे हम लोग क्या करने वाले हैं, बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में सारी की सारी थ्योरी रिवाइज करूंगा, करा दूंगा। जैसे बेटा आज टारगेट क्या है, इलेवेंथ की Physical Chemistry हम लोगों को कंप्लीट करनी है। अब इलेवेंथ की Physical Chemistry के हम लोग बहुत सारे बेटा आज क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली neet के एग्जामिनेशन में आपको क्वेश्चन ही सॉल्व करने होता है। क्वेश्चन बेटा थ्योरेटिकल भी हो सकता है, क्वेश्चन बेटा न्यूमेरिकल भी हो सकता है, सब तरीके के यहाँ पे आप लोग को मिलेंगे, लेकिन उसके फॉर्म में हम लोग सारी के सारी जो थ्योरी है वो साथ साथ में रिवाइज करते हुए चलेंगे, ठीक है। एक बात बेटा जरूर बोलूंगा, डे वन है आज प्रहार का, लाखों बच्चे, लाखों बच्चे बेटा हम लोग हर साल पढ़ाते हैं, हजारों डॉक्टर्स बेटा हम लोग हर साल बनाते हैं, लेकिन वो डॉक्टर बच्चा तभी बनता है जब उसको टीचर पे ट्रस्ट होता है। तो आप लोगों को मैं यार ये जो 30 दिन बचे हैं मैं यही बोलूंगा, बस मेरे पे ट्रस्ट रखिए। जिस तरीके से मैं आप लोगों को लेके चल रहा हूं बेटा, हम, हम बेटा 7 साल से पढ़ा रहे हैं, है ना, हजारों स्टूडेंट्स को अच्छे अच्छे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में भेज दिया है। तो इतना एक्सपीरियंस है हमारे पास कि किस तरीके से आप लोगों के मार्क्स इंप्रूव कराए जा सकते हैं और एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में भेजा जा सकता है। तो सबसे पहले बेटा चैट सेक्शन में दिल बना दिया जाए कि हाँ जी सर, पूरे के पूरे ये जो लास्ट के 30 डेज है आपको दिए, आप जिस तरीके से पढ़ाना चाहो पढ़ाओ, लेकिन हमारा सिलेक्शन कराओ। गारंटी बेटा मैं देता हूं, अगर आप लोगों ने ये सारी चीजें जो जो मैं बोल रहा हूं उसको फॉलो कर लिया तो 160 नंबर आप लोगों के कहीं भी नहीं जाएंगे। और देख लेना बेटा इस बार लाइन लगेगी, इस बार बेटा 160 की लाइन लगवाऊंगा, जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा ना तब आप लोग खुद देखोगे कि हाँ जी यहीं से ही पढ़ के सिलेक्शन आया, ठीक है। तो सारी चीजें आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलेंगी। अब यहाँ पे देखिए बेटा, ये आप लोगों के 5 सेशन है। आप लोगों से बेटा मैं पिंकी प्रॉमिस लेने आया हूं, आप लोगों से बेटा मैं यहाँ पे पिंकी प्रॉमिस लेके आया, लेने आया हूं कि यार यहाँ पे हम लोग जो 5 सेशन है, ये 5 सेशन आप लोगों के साथ में पूरे के पूरे करेंगे। करेंगे या नहीं करेंगे? क्या 5 सेशन हम लोग साथ में करेंगे? बिल्कुल, है ना। ये आप लोगों का पूरा का पूरा शेड्यूल है प्रहार का, ठीक है जी। चलो अब यहाँ पे देखो एक्शन प्लान क्या है। रफ्तार हमारा ऑलरेडी फिनिश हो चुका है, रफ्तार हमारा ऑलरेडी फिनिश हो चुका है। यलगार फ्री केमिस्ट्री की टेस्ट सीरीज है, फ्री केम की ये टेस्ट सीरीज है जो कि चल रही है और ये आप लोगों को एनरोल करना है, ठीक है, ये आप लोगों को एनरोल करना है। प्रहार का बेटा आज पहला दिन आ चुका है और प्रहार लास्ट सीरीज नहीं है, इसके बाद मैं वापस चैप्टर वाइज पे जाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को लग रहा था कि सर क्या सर अभी से ही कंप्लीट Physical Chemistry करवा रहे हो, अभी से ही कंप्लीट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री करवा रहे हो, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री करवा रहे हो। भाई साहब इस टाइम पर ये सबसे ज्यादा नीडेड है, क्योंकि इसी से आपको पता चलेगा कि कौन सा चैप्टर आपको नहीं आता और किस पे हम लोग को ज्यादा ध्यान देना है। तो चैप्टर वाइज सीरीज आएगी, लेकिन प्रहार के बाद आप लोगों के चैप्टर वाइज सीरीज आएगी। और जिद भी बेटा लॉन्च कर रहे हैं, this is also coming soon, है ना। जिद क्या है? जो बेटा मेरे पुराने बच्चे हैं उनको पता है, जो नए बच्चे हैं बेटा उनको पता चल जाएगा, घबराने की कोई बात नहीं है। जिद भी बेटा आ रहा है, ठीक है, जिद भी आ रहा है, अब सिलेक्शन आएगा ही आएगा। अब देखो कैसे बेटा है ना आप लोग ही पढ़ाई करवाते हैं। अच्छा ये चीज देखिए बेटा, आज गरिमा मैम ने आप लोगों की मेगा प्रैक्टिस लॉन्च कर दी है। आप लोग बोल रहे थे ना क्वेश्चन प्रैक्टिस, क्वेश्चन प्रैक्टिस, तो बायो की क्वेश्चन प्रैक्टिस लॉन्च हो चुकी है। ये वीडियो बेटा आज ही रिलीज हुआ है, इसमें आप लोग एनरोल कर लीजिएगा। और केमिस्ट्री की भी ऐसी ही मेगा प्रैक्टिस जिसका नाम रहेगा जिद, वो भी बेटा आप लोगों की 2 से 3 दिन में लॉन्च होने वाली है। तो आप लोगों के सारे बेटा दुख दर्द दूर होने वाले हैं, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, ठीक है।
अच्छा ये देख लो बेटा, एक कुछ बच्चों के जो सवाल आ रहे थे एफएक्यूज, वो भी मैंने ले लिए हैं। क्या एफएक्यू है? सबसे पहले बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर रफ्तार फॉलो नहीं करा, मैं भटक गया था, मेरे को इमोशनल ब्लैकमेल कर दिया था, मेरे को बाद में पता चला रफ्तार का, तो क्या मैं प्रहार देख सकता हूं? हाँ जी बेटा, प्रहार बेटा आप लोगों को फॉलो करना है, बिंदास फॉलो करना है, और प्रहार एक बार कंप्लीट हो जाएगा तो चैप्टर वाइज भी मैं आप लोगों को वापस से पढ़ाऊंगा, आप लोग घबराइए नहीं, लेकिन प्रहार को आप लोगों को फॉलो करना है। क्या चैप्टर वाइज सीरीज नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी बेटा, बिल्कुल आएगी, लेकिन प्रहार के बाद। अब बता दो, अब बता दो, I hope all your doubts are clear, I hope all your doubts are clear. Now shall we start, shall we start? Copy pen लेके बैठ गए हैं, कॉपी पेन लेके बैठ गए हैं, स्टार्ट कर दें, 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 स्टार्ट कर दें। मुझे बताइए पहले सवाल के लिए क्या हम लोग रेडी हैं? पहले प्रहार के लिए क्या हम लोग रेडी हैं? जितने भी डाउट थे बेटा आप लोगों के सारे डाउट मैंने क्लियर कर दिए, थोड़ा सा मैंने समय जरूर लिया, लेकिन I hope your doubts are cleared. Now let us start, now let us start. Copy pen लेके बैठना बेटा, है ना, कॉपी पेन लेके बैठिएगा, ठीक है, कॉपी पेन लेके बैठिएगा। सर लिंक फॉर यलगार टेलीग्राम चैनल पर भेजता हूं बेटा, है ना, टेलीग्राम चैनल पर मैं भेज दूंगा जो लिंक, जिसका आपको प्रहार का, यलगार का लिंक चाहिए ना, मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, ठीक है। Yalgaar is absolutely free, free chemistry की टेस्ट सीरीज है, हर संडे को टेस्ट होता है, जाइए एनरोल करिए और टेस्ट दीजिए, ठीक है। एवरीथिंग इज एब्सोल्युटली फ्री, ठीक है। चलो स्टार्ट करें, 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 स्टार्ट करें। एक सेकंड मेरे को दे दो, एक सेकंड मेरे को दे दो, स्टार्ट कर देते हैं बेटा। आपने बोला और हम चले आए बेटा, आपने बोला और हम चले आए, स्टार्ट कर देते हैं बेटा इसी बात पे, ठीक है। चलो पहले प्रहार के लिए रेडी, पहले प्रहार के लिए रेडी, पहले प्रहार के लिए रेडी। कॉपी पेन लेके बैठिएगा, सबके उत्तर करना और आराम से करिएगा, एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिएगा, स्पीड पे मत देना अभी, एक्यूरेसी पे ध्यान देना। स्टार्टिंग के 15-20 सवाल आप लोगों को लगेगा कि यार ये तो बहुत टफ है, लेकिन उसके बाद आप लोग देखना कितने अच्छे से आप लोग सारी चीजें सॉल्व कर पाओगे। Let us start, let us start. पहला प्रहार आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, पहला प्रहार आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। चलो बेटा, चलिए बेटा, जनता जानना चाहती है आंसर। आंसर क्या है? आंसर बेटा एकदम स्क्रीन पे स्टार्ट हो जाओ बेटा, चैट सेक्शन में एकदम स्टार्ट हो जाइए, बताइए क्या आंसर है, क्या आंसर है, क्या आंसर है, क्या आंसर है। देखो सवाल क्या बोल रहा है, सवाल क्या बोल रहा है, फटाफट बेटा आंसर बताते हुए चलिए, फटाफट बेटा आंसर बताते हुए चलिए, फटाफट बेटा आंसर बताते हुए चलिए। क्या बोल रहा है? हाँ जी बताइए क्या बोल रहा है। The number of sulphur atoms in 0.2 gram molecules of Na2S2O O three. सबसे पहले मेरे भाई बात सुनिएगा, अगर बेटा सवाल में कहीं पर भी आप लोगों का लिखा है ग्राम मॉलिक्यूल, कहीं पर भी लिखा हुआ है ग्राम एटम, कहीं पर भी लिखा हुआ है ग्राम मोल, कुछ नहीं बेटा, तीनों का मतलब क्या होता है? मोल्स। तीनों का मतलब क्या होता है? मोल्स ही होते हैं। तो यहां पे बेटा क्या बोल रहा है बाबू, यहां देख, यहां पे बोल रहा है 0.2 ग्राम मॉलिक्यूल्स हैं, तो मतलब 0.2 क्या है बेटा? मोल है। 0.2 मोल किसके हैं बेटा? Na2S2O3। अब यहां पे समझो बेटा, अब यहां पे समझो बेटा, अब आपको क्या करना है, आपको किसके बारे में पूछा है? आपको बेटा सल्फर के बारे में पूछा है। आपको किसके बारे में पूछा है बेटा? सल्फर के बारे में पूछा है। तो सल्फर के कैसे निकालोगे? जितने भी मोल आप लोगों को दे रखे हैं into number of sulphur atoms. कितने सल्फर के एटम्स है बेटा? दो सल्फर के एटम्स है। कितने मोल है बेटा? 0.2। तो अगर आप लोगों से सल्फर के बारे में पूछा है तो आप लोग कैसे करोगे बेटा? सल्फर के बारे में कैसे निकालोगे? कितने मोल है बेटा? 0.2 इनटू नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं यहाँ पे देखिए, सल्फर के नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं? 2 हैं। तो यहां पे सल्फर के 0.4 मोल्स आ गए। अब बाबू आप खुद बताइए, अगर आपके 0.4 मोल्स हैं तो एटम कितने हो जाएंगे? आप लोग के एटम कितने हो जाएंगे? आपके एटम हो जाएंगे बेटा 0.4 Na, 0.4 Na। क्या सेकंड आंसर है? क्या सेकंड आंसर है? समझे? समझे सर, समझे, समझे सर। यहां पे चलो बेटा, यहां पे चलिए बेटा, पूरी थ्योरी करवा देंगे आप लोगों की बेटा। क्वेश्चन प्रैक्टिस के फॉर्म में ही हम लोग पूरी की पूरी थ्योरी करेंगे, पूरी थ्योरी हम लोग बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस के फॉर्म में करेंगे। बस आप लोग चलते हुए चलिए, ठीक है? जो जो चीजें बोल रहे हैं वो वो करते हुए चलो। आ जाओ जी, आ जाओ जी। पूरे इलेवेंथ की केमिस्ट्री का एक एक फॉर्मूला, एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों के आंखों के सामने से गुजरने वाला है आज। सवाल करिए बेटा, क्या बोल रहा है? बोरॉन के बेटा दो आइसोटोप है। कौन कौन से हैं बाबू? बोरॉन के बेटा दो आइसोटोप है, एक है बेटा बी टेन, एक है बेटा बी इलेवन। अब क्या बोल रहा है? एवरेज एटॉमिक मास। देखो क्या बोल रहा है, average atomic mass of boron is 10.8, ठीक है। तो यहां पे जो एवरेज एटॉमिक मास है वो कितना है? 10.8 है। अब यहां पे देखो क्या बोल रहा है, natural abundance of B eleven. Natural abundance बेटा बी इलेवन की कैसे रहेगी? क्या फॉर्मूला होता है? फॉर्मूला याद करो बेटा, क्या फॉर्मूला होता है? सपोज करो ये जो बी इलेवन है इसकी परसेंटेज मान लो आप लोग एक्स, इसकी परसेंटेज कितनी मान ली बेटा? एक्स परसेंटेज मान ली, बिल्कुल ठीक है। तो बेटा बी टेन की कितनी होगी? क्या बी टेन की मैं ये बोलूंगा कि हंड्रेड माइनस एक्स होएगी? बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अगर बेटा बी इलेवन की एक्स परसेंटेज है तो क्या बी टेन की मैं हंड्रेड माइनस एक्स बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकता हूं। अब एवरेज एटॉमिक मास बेटा कैसे निकालते हैं? एवरेज एटॉमिक मास कैसे निकालते हैं? कैसे निकालते हैं? यहाँ पे परसेंटेज कितनी है? Hundred minus x into atomic mass. Atomic mass कितना है? दस। तो यहाँ पे देखो hundred minus x into ten प्लस यहाँ पे देखो परसेंटेज कितनी है, यहाँ पे परसेंटेज कितनी है, x है, उसमें बेटा एटॉमिक मास कितना है 11, तो x इंटू ग्यारह डिवाइड किससे करोगे बेटा, डिवाइड हमेशा 100 से करना, डिवाइड हमेशा किससे करोगे बेटा, 100 से करोगे, ठीक है। यहाँ पे जो एवरेज एटॉमिक मास है कितना है, 10.8, यहाँ पे लिख दीजिए बेटा, यहाँ पे लिख दीजिए बेटा 10.8। क्या आ रहा है बेटा आंसर? क्या यहां से हम लोग x के लिए सॉल्व कर सकते हैं, क्या हम लोग यहां से x के लिए सॉल्व कर सकते हैं? हाँ जी, क्या आ रहा है आंसर, क्या आ रहा है आंसर बेटा? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे हम लोग x के लिए सॉल्व कर सकते हैं, आंसर क्या आएगा, सेकंड ऑप्शन आएगा, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। आगे बढ़े बेटा, थर्ड प्रहार के लिए रेडी हैं, थर्ड प्रहार के लिए रेडी हैं, आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। ये करो बेटा, अब ये कहां से सवाल है बेटा, देखो है ना, बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा है कि सर ये तो क्वेश्चन प्रैक्टिस हो रही है। बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस से ही सिलेक्शन होगा, केवल थ्योरी थ्योरी पढ़ते रहोगे बेटा, थ्योरी तो पढ़ ही रहे हो ना, पूरे पूरे साल भर पढ़ी क्या है, थ्योरी पढ़ी है, पूरे अगर ड्रॉप ईयर भी करा है तो आपने क्या करा है, थ्योरी करी है। सवाल कब करोगे बेटा, सवाल से सीखो सारी चीजें, सारी चीजें समझ में आएंगी, लेकिन सवाल करने पड़ेंगे। इतना ज्यादा बेटा आप लोग अगर सवाल से भागोगे ना तो फिर बेटा सिलेक्शन से दूर जा रहे हो, सिलेक्शन से दूर जा रहे हो। Please focus on questions, please focus on question. Chapter wise series करवाएंगे बेटा, लेकिन ये चीज बेहद इंपॉर्टेंट है, इसके बिना बेटा सिलेक्शन नहीं है ना, इसके बिना बेटा सिलेक्शन नहीं है, ठीक है। यहां पे आइए अब, अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, है ना, भागो मत यार, भागो मत। आप लोगों को लग रहा है कि यार सर क्वेश्चन प्रैक्टिस से क्या होगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस से ही बाबू सिलेक्शन होता है, है ना। जितने भी टॉपर आप लोग देख लो, अभी अभी हमारे साथ में AIIMS दिल्ली के टॉपर बैठे हुए थे, है ना, बहुत सारे टॉपर्स थे हमारे साथ एम, AIIMS दिल्ली में, जो भी हम लोगों ने फंक्शन करा था आप लोगों का उद्भव, वहां पे बेटा नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात होती थी। नंबर ऑफ क्वेश्चंस बेटा बीस बीस हजार से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर रखे थे उन्होंने, तब जाके वो AIIMS दिल्ली पहुंचे थे। इस तरीके से सिलेक्शन नहीं होता है, सिलेक्शन होता है आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस से। आइए यहाँ पे, यहाँ पे आइए बेटा। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि आप लोगों की डाइहाइड्रोजन गैस है, हाँ जी, और ऑक्सीजन गैस है, तो क्या बना रहे हैं हम लोग, पानी बना रहे हो। तो आप लोगों का फॉर्मूला इक्वेशन क्या होती है, two H two plus O two will give you what, two H two. क्या ये फॉर्मूला, क्या ये इक्वेशन होती है? हाँ जी सर। अब देख यहाँ पे, अब देख यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि इसकी टेन वॉल्यूम है, इसकी फाइव वॉल्यूम है, तो बोल रहा है वाटर कितना बनेगा। कुछ नहीं, सिंपल रेशियो का, सिंपल रेशियो का बेटा आप लोगों का सवाल है। क्या यहाँ पे देख बेटा, यहाँ पे वन है, हाँ जी, तो यहाँ पे क्या है, फाइव है, हाँ, यहाँ पे टू है, तो यहाँ पे क्या है, टेन है। तो सही बात है ना, रेशियो में बैठ रहे हैं ना। ये यहाँ पे कितना है बेटा, यहाँ पे अगर वन है तो यहाँ पे ये पांच है, यहाँ पे ये दो है तो यहाँ पे कितना है, दस है, तो यहाँ पे भी अगर दो है तो यहाँ पे भी कितना होगा बेटा, दस होगा, सेम। तो कितना वॉल्यूम बनेगा बेटा, टेन वॉल्यूम बनेगा। आंसर क्या हो गया बेटा, आंसर हो गया आप लोगों का सेकंड ऑप्शन। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, बताइए, आगे बढ़े बेटा, इजी, आगे बढ़ते हैं बेटा, ये करिए बेटा, which has the maximum number of molecules। अब यहां पे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, मैं आप लोगों को वापस भी वापस बता रहा हूं, जब भी आपसे बेटा मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पूछे तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको मैक्सिमम मोल्स बता देने हैं। जहां पे बेटा मोल्स सबसे ज्यादा होंगे, जहां पे बेटा मोल्स सबसे ज्यादा होंगे वहां पे ही बेटा मॉलिक्यूल्स भी सबसे ज्यादा होंगे। उत्तर बताइए बेटा, चैट सेक्शन एकदम एक्टिव रखनी है। आंसर बताइए बेटा, आंसर बताइए, क्या बोल रहा है? सेवन ग्राम ऑफ N2 बोल रहा है, तो मोल्स कितने हो जाएंगे बेटा? सेवन अपॉन ट्वेंटी एट, तो कितने हो गए? वन बाय फोर मोल्स हो गए। दो ग्राम हाइड्रोजन का मोल्स कितने? टू बाय टू, एक मोल हो गया। सोलह ग्राम NO2, तो सोलह अपॉन NO2, NO2 का बेटा मोलर मास, NO2 का बेटा मोलर मास कितना हो गया बेटा? ऑक्सीजन बत्तीस, नाइट्रोजन फोर्टीन, तो कितना हो गया? फोर्टी सिक्स, तो सिक्सटीन अपॉन फोर्टी सिक्स हो गया। और सिक्सटीन ग्राम O2 है, तो बेटा मोल्स कितने हो गए? Sixteen by thirty two, which is what half. तो मैक्सिमम मोल्स कहां आ रहे हैं? मैक्सिमम मोल्स कहां आ रहे हैं बेटा? सेकंड ऑप्शन में। मैक्सिमम मोल्स बेटा सेकंड ऑप्शन में आ रहे हैं, तो बेटा सेकंड ही है आपका आंसर। याद रखना, जहां पे बेटा मोल्स सबसे ज्यादा होंगे वहीं पर ही मॉलिक्यूल्स भी सबसे ज्यादा होंगे। लेकिन बेटा अब मैं आप लोगों को देखो बताता हूं कि किस तरीके से हम लोग थ्योरी भी करने वाले हैं। आप लोगों से सवाल पूछता हूं एक चैट सेक्शन में, बताइएगा मेरे को, ठीक है। मुझे ये बताइए, मैंने जैसे अभी आपको बताया कि यार जहां पे मैक्सिमम मोल्स होंगे वहां पे सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स भी होंगे, लेकिन क्या ये बात मैं एटम्स के लिए भी बोल सकता हूं क्या? क्या ये बात मैं एटम्स के लिए भी बोल सकता हूं क्या? तो आप लोग ये बात एटम्स के लिए नहीं बोल सकते हो। सर कैसे? अब आ जाओ बेटा, थ्योरी भी समझा रहा हूं, दोनों चीजें बेटा साथ में लेके चलेंगे, दोनों चीजें बेटा आप लोगों को साथ में लेके चलेंगे। किस तरीके से? सपोज करिए, सपोज करिए यहाँ पे आप लोगों को क्या दे रखा है, आप लोगों को दे रखा है सिक्सटी, या फिर, फिर देखो क्या है, जैसे सपोज करो O2 है, ठीक है, और जैसे सपोज करो आप लोगों का क्या है NH3 है, बिल्कुल ठीक है। ये मैंने दो आप लोगों को एग्जाम्पल ले लिए, ये मैंने दो आप लोगों के एग्जाम्पल ले लिए। आप लोगों को बोल रहा है इसका है बेटा आप लोगों का 32 ग्राम, ठीक है सर, है ना, और इसका बेटा आप लोगों का क्या है, या फिर चलो और, और बढ़ा देते हैं, या फिर चलो ठीक है 32 ग्राम ही लेके चलते हैं, ठीक है। और सपोज करो जो ये है आप लोगों का, ये मैंने क्या ले लिया, 17 ग्राम ले लिया। अब मुझे ये बताइए यहाँ पे फटाक से दोनों के मोल्स निकाल के बताइए, फटाक से दोनों को क्या करो, मोल्स निकाल के बताओ। अगर मैं मोल्स निकाल के बताऊं तो यहाँ पे इसके मोल्स कितने हो जाएंगे, गिवन मास 32, मोलर मास 32, मोल्स कितने हो गए, एक हो गए, ठीक है। यहाँ पे मोल्स निकालो बेटा, यहाँ पे मोल्स निकालो बेटा, यहाँ पे गिवन मास 17, मॉलिक्यूल्स कितने हो गए बेटा, सॉरी मोलर मास कितना हो गया बेटा अमोनिया का 17, तो यहाँ पे बेटा मोल्स कितने हो गए, एक हो गए। अब यहाँ पे अगर एक मोल आया, यहाँ पे एक मोल आया, तो अगर मेरे को मॉलिक्यूल्स लिखने हैं, एक मोल का मतलब कितने मॉलिक्यूल्स बेटा, Na मॉलिक्यूल्स। एक मोल्स का मतलब कितने मॉलिक्यूल्स बेटा, Na मॉलिक्यूल्स। लेकिन क्या मैं एटम के देखो मॉलिक्यूल तो सेम आ गए, मॉलिक्यूल सेम आ गए, क्यों? क्योंकि मोल्स सेम थे। मोल्स दोनों के कितने थे बेटा? वन वन, तो मॉलिक्यूल्स कितने आए हैं? सेम आए हैं। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एटम्स निकालने चलूं तो यहाँ पे देखो एक O2 के मॉलिक्यूल में क्या दो एटम है? एक O2 के मॉलिक्यूल में क्या दो एटम है? एक O2 के मॉलिक्यूल में क्या दो एटम है? हाँ, तो एटम्स टोटल कितने हो जाएंगे? 2Na। यहां पे NH3 के केस में अगर मैं एटम्स निकालने चलूं तो यहां पे कितने एटम है बेटा? एक है नाइट्रोजन का और बाकी तीन है हाइड्रोजन के, तो कितने एटम्स है बेटा? चार एटम्स है। तो यहां पे क्या आएगा बेटा? 4Na आएगा। तो क्या एटम अलग अलग आ रहे हैं? हाँ। तो आप लोग बेटा मोल्स से, है ना, एटम के बारे में चर्चा नहीं कर सकते हो, मोल्स से किसके बारे में चर्चा कर सकते हो? मॉलिक्यूल्स के बारे में चर्चा कर सकते हो। दोनों के मोल्स क्या थे? सेम थे, लेकिन दोनों के मॉलिक्यूल्स भी क्या है? सेम आए, लेकिन दोनों के एटम क्या आए? अलग अलग आए। तो कभी भी आप लोगों को अगर मॉलिक्यूल्स पूछ रहा है तो आप लोग बिंदास क्या निकालिए? मोल्स निकालिए, वहां से आप लोगों का उत्तर आ जाएगा। हाँ या ना? क्या ये चीज क्लियर हुई है? क्या ये चीज क्लियर हुई है? क्या ये चीज क्लियर हुई है? एटम्स के लिए हम लोगों को एक और स्टेप करना पड़ता है, क्या देखनी पड़ती है? एटॉमिसिटी देखनी पड़ती है। यहां पे कितने एटम थे बेटा? दो एटम थे, तो मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया। यहां पे कितने एटम थे बेटा? चार एटम थे, तो मैंने चार से मल्टीप्लाई कर दिया। हाँ या ना? हाँ, एटॉमिसिटी कंसिडर करनी पड़ेगी। आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े बेटा, नेक्स्ट प्रहार, नेक्स्ट प्रहार आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। देखो थ्योरी करते हुए चलेंगे, ये क्या है? ये थ्योरी तो है, ये क्या है? थ्योरी है, लेकिन सवाल के फॉर्म में आप लोगों को एकदम सारे क्वेश्चन बता दिए जाए है ना, एक तरीके से। neet का पेपर क्या कर रहे हैं बेटा? केमिस्ट्री का लीक कर रहे हैं प्रहार के थ्रू, तो लेकिन फॉलो करना पड़ेगा। पिंकी प्रॉमिस दी है तो बेटा पांच दिन रेगुलरिटी के साथ आना पड़ेगा। अब ये करिए बेटा, इसी बात पे सवाल, इसी बात पे ये वाला सवाल करिए। अब देखो क्या बोल रहा है। अब भाई साहब बोल रहा है कि आपका नाइट्रोजन है, ठीक है, आपका हाइड्रोजन है, ठीक है, क्या बना रहे हैं बेटा? अमोनिया बना रहे हैं, बिल्कुल सही है। अब यहां पे देखो, यहां पे नाइट्रोजन का है 5.6 ग्राम, हाइड्रोजन का है बेटा 2 ग्राम, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है, अब सुनना ध्यान से, यहाँ पे ट्रिक बताऊंगा। थ्योरी बोल रहे हो ना सर, थ्योरी नहीं करवा रहे हो, थ्योरी आ जाए, ये करवाता हूं, आजा। ये देख बेटा, ये देख बेटा, थ्योरी बताता हूं। अब देख सवाल में क्या बोल रहा है, सवाल में बोल रहा है amount of maximum ammonia produced, ammonia कितनी प्रोड्यूस हुई। सबसे पहली बात, ये सवाल किसका है आपको ये पहचानना पड़ेगा। ये जो बेटा सवाल है ना, ये सवाल है बेटा आप लोगों का लिमिटिंग रिएजेंट का। सर मैं कैसे पहचानूंगा लिमिटिंग रिएजेंट, मैं कैसे पहचानूंगा बेटा लिमिटिंग रिएजेंट, मैं कैसे पहचानूंगा लिमिटिंग रिएजेंट? जब आपके दो रिएक्टेंट के बारे में बता रखा हो, N2 का भी मास दे रखा है, H2 का भी मास दे रखा है। जब दो रिएक्टेंट के बारे में बता रखा हो तो इसका मतलब हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, लिमिटिंग रिएजेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे क्या दे रखा है, मास दे रखा है। यहाँ पे क्या दे रखा है, मास दे रखा है। मास में मजा नहीं आता सर, मजा किसमें आता है बेटा, मोल्स में। तो इसके मोल्स निकालो। मोल्स कैसे निकालोगे, given mass upon molar mass, 28 बेटा मोलर मास है नाइट्रोजन का। यहाँ पे देखो गिवन मास 2, हाइड्रोजन का मोलर मास 2, तो मोल्स आ गए। इसके तो मोल्स कितने आ गए, 1 आ गए। इसके तो मोल्स सीधा सीधा कितने आ गए, 1 आ गए, बिल्कुल आ गए। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए मोल्स निकालने के बाद आप लोग क्या करोगे, एक ऐसे लाइन खींचोगे पूरी। बेटा आपको एक एक मेथड बता रहा हूं, ठीक है। अब, अब आप लोग मोल्स निकालने के बाद क्या करते हो, लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड करते हो। अब लिमिटिंग रिएजेंट सर कैसे फाइंड करते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट हम कैसे फाइंड करते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड करते हैं मोल्स अपॉन स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। यहाँ पे मोल्स कितने हैं, इतने, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है बेटा, 1 है। तो क्या होगा बेटा, moles is 5.6 upon 28, stoichiometric coefficient 1। यहाँ पे मोल्स कितने हैं बेटा, 1 है, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, 3 है, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, 3 है, ठीक है। अब मुझे बताओ छोटी वैल्यू कौन सी है, मुझे बताइए इन दोनों में से छोटी वैल्यू कौन सी है। यार अब ये तो सॉल्व करना पड़ जाएगा, ये तो सॉल्व करना पड़ जाएगा। ये क्या आ रहा है बेटा, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, कोई बताएगा मेरे को इसकी वैल्यू कितनी आ रही है? मैं सॉल्व कर लेता हूँ ना, 5.6 डिवाइडेड बाय 28, तो ये कितना आ रहा है, ये 0.2 आ रहा है। वाह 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 वाह, बड़ा शानदार आया है। तो ये कितना आ रहा है, 0.2 आ रहा है। और ये 1/3 तो कितना होता है, 0.33। तो क्या ये छोटी वैल्यू है? जो भी छोटी वैल्यू है उसको गोला मार दे, जो भी छोटी वैल्यू है उसको गोला मार दे, जो भी छोटी वैल्यू है उसको क्या कर दो, गोला मार दो। और यही क्या है आपका लिमिटिंग रिएजेंट, यही क्या है लिमिटिंग रिएजेंट। अब सुनना ध्यान से, अब ट्रिक बता रहे हैं बाबू, ये एनडी ट्रिक है। और ये बेटा आ गई ना तो यूँ चुटकियों में सवाल करोगे, चुटकियों में सवाल। अब यहाँ देख, अब यहाँ पे क्या NH3 के बारे में पूछा है, हाँ तो NH3 के मोल्स कैसे निकालेंगे, यहाँ पे देख NH3 के मोल्स कैसे निकालेंगे। जो भी ये रेशियो आया, कितना आया रेशियो, जो भी छोटा रेशियो आया जिसको आपने गोला मारा, कितना है 0.2, तो 0.2 ले इनटू स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, कितना है स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, कितना है स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 2, तो 2 से मल्टीप्लाई कर दे, तो कितने मोल्स आ गए, 0.4 मोल्स आ गए। मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, जो भी ये गोला मारा ये into stoichiometric coefficient, in stoichiometric coefficient कितना है 2 है, तो यहाँ पे कितना आ गया 0.4 आ गए मोल्स। और अगर आपसे वेट पूछा है, मास पूछा है, तो कुछ नहीं, मोल्स को मल्टीप्लाई कर दो, मोल्स को मल्टीप्लाई कर दो 17 से। 17 क्या है इसका मोलर मास, 17 है इसका मोलर मास, तो ये कितना आ रहा है बेटा 17 इंटू चार, सत्रह सत्रह कितना होता है बेटा चौंतीस, चौंतीस चौंतीस कितना होता है बेटा 68, तो कितना हो गया बेटा 6.8, 6.8। आंसर बेटा पहला ऑप्शन अहमदाबाद, सही है।
हैं? सही है, सही है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मैंने बोला था स्टार्टिंग में डिफिकल्टी आएगी, सर ये क्या हो रहा है, स्टार्टिंग में डिफिकल्टी आएगी, सेम सवाल अभी रिपीट होएगा, लिमिटिंग रिएजेंट का वापस सवाल आएगा, देखेंगे बेटा तब कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। एक ही सवाल को बेटा चार चार पांच बार बार करना है यार, कहाँ जाएगा बेटा। neet में कितने सवाल आने हैं, पचास सवाल ही तो आने हैं, दिखा देता हूँ सारे के सारे पचास सवाल, टेंशन नहीं ले, टेंशन नहीं ले, सब दिख जाएंगे, एक एक करके सब दिख जाएंगे बेटा, बस लेकिन शिद्दत के साथ इसको फॉलो करना पड़ेगा। मेरे पे ट्रस्ट रखो यार, मुझे पता है कि किस तरीके से आपकी गड्डी चलानी है, मुझे पता है बेटा लास्ट के तीस दिनों में किस कौन से कौन से बेटा राइट लेना है, कब लेफ्ट लेना है, कब बेटा गियर चेंज करना है, कब बेटा स्लो डाउन करना है, मुझे सब पता है, ठीक है। सात साल से बेटा यही कर रहे हैं, विश्वास रखिए और बस सेशन देखते हुए चलिए। आइए आइए बेटा, आइए बेटा, यहाँ पे क्या बोल रहा है, mole fraction of urea in its aqueous solution containing ten percent urea weight by weight. This is this is important type of question. ये एक इंपॉर्टेंट तरीके का क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है भाई साहब, बोल रहे हैं दस परसेंट वेट बाय वेट है यूरिया का। यूरिया क्या होता है, अब देखो फॉर्मूला नहीं पता तो याद होना चाहिए, C H two C O N H two, N H two C O N H two, ये रहता है यूरिया। अब सुनो ध्यान से, दस percent weight by weight urea का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि यहां पे दस ग्राम यूरिया है इन हंड्रेड ग्राम सॉल्यूशन। ये होता है बेटा ten percent weight by weight का मतलब। Ten percent weight by weight का मतलब ये होता है दस ग्राम बेटा यूरिया है इन हंड्रेड ग्राम ऑफ सोल्यूशन। अब मुझे ये बता कि अगर सौ ग्राम सोल्यूशन है, दस ग्राम बेटा यूरिया है, यूरिया कौन है बाबू? Urea is solute. तो क्या मैं यहां पे ये लिख सकता हूं, देयरफॉर वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा, मास बेटा सॉल्वेंट का कितना होगा? यार ये अगर कितना है, ये कितना है सौ ग्राम, ये कितना है दस ग्राम, तो बेटा सॉल्वेंट कितना आएगा नब्बे ग्राम ना। तभी तो बेटा आपने क्या करा, सॉल्वेंट डाला और सॉल्यूट डाला, तो नब्बे प्लस दस, तभी तो बेटा सौ ग्राम का सोल्यूशन बना। हाँ हाँ या ना, हाँ या ना। अब देखो सवाल क्या है, अब देखो सवाल क्या है। अब बेटा आपका सवाल इतना रिड्यूस हो गया है कि आपके पास दस ग्राम है यूरिया का। अब देखो यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है, N H two C O N H two. Molar mass कितना होता है साठ, नहीं आता तो याद कर ले, नहीं आता तो याद कर ले। यूरिया का मोलर मास कितना है सिक्सटी है, तो यहां से इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने आ गए, गिवन मास दस, मोलर मास साठ, कितना आ गया एक बाय छह, ठीक है। अब यहां पे देखो एक्वस सोल्यूशन है, एक्वस सोल्यूशन है तो सॉल्वेंट कौन है बेटा, पानी। सॉल्वेंट कौन है, पानी। तो नब्बे ग्राम किसका है, पानी का है। नब्बे ग्राम किसका है बेटा, पानी का है। तो नंबर ऑफ मोल्स कितने आ गए, given mass upon molar mass, कितना आ गया बेटा, पांच आ गया।
सही है। अब क्या पूछा है, मोल फ्रैक्शन यूरिया का। तो मोल फ्रैक्शन बेटा कैसे निकालते हैं, मोल फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं, खुद के मोल्स वन बाय सिक्स, खुद के moles one by six, total moles one by six plus five. Total moles कितने हैं, वन बाय सिक्स और फाइव, वन बाय सिक्स और फाइव, और खुद के मोल्स कितने लिख दिए न्यूमरेटर में, सॉल्व कर दो उसे, सॉल्व करो उसे, सॉल्व करोगे तो क्या आएगा बेटा, वन बाय सिक्स ये आ गया, ठीक है, यहाँ पे आ गया बेटा छह एलसीएम, एक और तीस, तो ये छः छः कैंसिल, एक बाय इकतीस आ रहा है, वन अपॉइंट थर्टी वन आ रहा है, वन अपॉइंट थर्टी वन आ रहा है, थर्ड आंसर। मुझे ये, मेरे को, मेरे को बेटा एक परसेंट फर्क नहीं पड़ता कि आप लोगों को ये चीजों के समझ है या नहीं है, आपको ये चीज सम-, क्योंकि ये तो बेटा आपको आता ही है, ये तो आपको आता ही है। इस सेशन के थ्रू मैं आपको ये चीज सिखाना चाह रहा हूं, दस परसेंट वेट बाय वेट का मतलब आया या नहीं आया, क्योंकि सवाल बेटा ट्रिकी आएगा इस तरीके के, थोड़ा सा बेटा ट्रिकी नहीं है ये, मतलब बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन थोड़ा सा बेटा घुमाया हुआ है। क्या ये चीज समझ में आई है, ये चीज इंपॉर्टेंट थी, ये इंपॉर्टेंट थी, तो ये तो बच्ची है यार, इसमें तो कुछ है ही नहीं, ये चीज हमको समझनी है। इस सेशन के थ्रू हम लोग को ये चीजें समझ में आनी चाहिए। ये तो उड़ा दोगे यार, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, कैलकुलेशन वैलकुलेशन भी कर लोगे, ये भी बच्चों की बातें हैं, लेकिन ये दस परसेंट वेट बाय वेट का जो खेल था ये समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। चलो इसी बात पे आगे बढ़िए। अब देखो ये टुच्चे टाइप के सवाल भी बेटा neet के एग्जामिनेशन में आते हैं, टुच्चे टाइप के सवाल भी बेटा आपको neet के एग्जामिनेशन में दिखेंगे। क्या बोल रहा है, concentration term which is independent of temperature. क्या होता है बेटा, जहां पे भी बेटा मास रिलेटेड चीजें होती है, जहां पे भी बेटा मास रिलेटेड चीजें होती हैं वो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती हैं। और जहां पे भी बेटा वॉल्यूम रिलेटेड होता है, जहां पे भी बेटा वॉल्यूम रिलेटेड होता है वो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, वो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो मास रिलेटेड, यहाँ पे देखो वॉल्यूम, वॉल्यूम, मोलार, मोलारिटी नहीं, वॉल्यूम आती है, नॉर्मेलिटी भी नहीं, मोलारिटी बिल्कुल। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी देखो लीटर आ गया, यहाँ पे भी देखो लीटर आ गया, लीटर आ गया तो मतलब क्या आ गई, वॉल्यूम आ गई, तो ये भी नहीं। Answer third option, answer third option. मैं लिख दूं, मैं लिख दूं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो बेटा जो इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर है कौन कौन सी है इसमें, देखो परसेंटेज वेट बाय वेट, कौन कौन सा है इसमें, मोल फ्रैक्शन, मैं लिख देता हूँ ना, आप लोगों को लिख ही देता हूँ, ठीक है, मोल फ्रैक्शन। और कौन सा है बेटा, मोलैलिटी, और कौन सा है बेटा, मोलैलिटी। ये है आप लोगों की टेम्परेचर डिपेंडेंट। टेम्परेचर डिपेंडेंट कौन सी होती है बेटा, percentage volume by volume, percentage weight by volume, molarity, normality, ये होती है बेटा आपकी जो टेम्परेचर पे डिपेंड करती हैं, टेम्परेचर पे डिपेंड करती हैं, ठीक है। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं इसी बात पे, आगे बढ़ते हैं इसी बात पे। सर ये पीवाईक्यू है बेटा, कुछ कुछ पीवाईक्यूज भी आएंगे, यस यस पीवाईक्यूज भी आएंगे। अब ये देखो इस तरीके के सवाल आप लोगों की ये चीजें पूछी जाती हैं पीवाईक्यू में, करो क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है? Total number of electrons in 4 gram of O2 minus. क्या है बेटा, आपको बताना जरा इसका उत्तर, बताइए बेटा चैट सेक्शन में उत्तर। 4 ग्राम है O2 minus का, बताइए कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? तरीका सोचो, तरीका सोचो, तरीका सोचो। 4 ग्राम बेटा ऑक्सीजन 2 माइनस का है, तो सबसे पहले इसके मोल्स निकालो, सबसे पहले इसके मोल्स निकालो। गिवन मास 4, मोलर मास एक ही ऑक्सीजन है बेटा, एक ऑक्सीजन का मोलर मास कितना होता है? 16। कितना होता है? 16। 32 मत कर देना, यहाँ पे दिल तो बोल रहा होगा सर 32 कर देते हैं, 32 करेगा हैं, देख देख यहाँ पे अगर O2 होता बेटा तो 32 करता, एक ही ऑक्सीजन है ना बेटा तो क्या करेगा? 16 करेगा। तो यहाँ पे मोल्स कितने आ गए बेटा? 1/4 आ गए, बिल्कुल सही है, 1/4 मोल्स आ गए। तो यहाँ पे आपके आयंस कितने आ गए? आयंस आ गए आप लोगों के 1/4 Na, कुछ नहीं Na से मल्टीप्लाई कर दो, Na से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे देखो, अगर मैं आप लोगों का एक O2 minus लेता हूं, एक O2 minus लेता हूं, तो मुझे बताओ इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? ऑक्सीजन में होते हैं 8 इलेक्ट्रॉन। यहां पे आपने 2 इलेक्ट्रॉन और फीड कर रखे हैं, 2 इलेक्ट्रॉन और फीड कर रखे हैं, तभी तो बेटा 2 नेगेटिव आया। तो 8 ऑलरेडी थे, 2 और डाल दिए तो कितने हो गए बेटा? 10 इलेक्ट्रॉन हो गए, 10 इलेक्ट्रॉन हो गए। लेकिन ये किसमें है बेटा? एक O2 minus में। ये किसमें बेटा? एक O2 minus में। आपके पास कितने हैं O2 minus? इतने, Na by four, Na by four O2 minus है। देयरफॉर टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? Na by four. ये तो आपके टोटल आयंस थे into number of electrons into ten, into ten. तो आंसर कितना आ गया? 2.5 आ गया। टेन बाई फोर कितना होता है? 2.5। आंसर बेटा सेकंड ऑप्शन। बोलिए हाँ या ना, बोलिए बेटा हाँ या ना, बोलिए बेटा हाँ या ना। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आया आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। आया है मुझे ये बता, क्या ये सवाल कर लोगे? सेम रटा रटाया तरीका है, पहले मोल्स निकालो, फिर आयंस निकालो, फिर एक O2 minus में देख कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ गया, मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ गया। क्या हम कर लेंगे? इसी बात पे ये करो। अब देखो, अब देखो सेम तरीके के सवाल हैं, सेम तरीके के सवाल है, करो तो सही इसे। अगर आपको ये चीज समझ में आई है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। आपको क्या बोल रहा है, अब देखो क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है 1.8 ग्राम है NH4 positive के। सबसे पहले मोल्स निकालो, सबसे पहले मोल्स निकालो। मोल्स अगर आप निकालोगे तो गिवन मास 1.8, अब NH4 है, नाइट्रोजन कितना होता है, NH4 है, नाइट्रोजन कितना होता है 14, चार हाइड्रोजन है 4 इंटू वन, तो ये कितना हो गया 18 हो गया इसका मोलर मास। तो इसको 18 से डिवाइड कर दो। देखो डेटा भी इसलिए आपको इजी दे रखा है ताकि आप लोगों की कैलकुलेशन आसान हो। क्या मोल्स निकल गए? हाँ। क्या इसके बाद मैं आयंस निकाल दूं? कैसे? 0.1 इंटू Na आयंस निकाल दिए। सेम तरीका, देख पहले मोल्स निकाले थे, आयंस निकाल दिए, मोल्स निकाले थे, आयंस निकाल दिए। अब NH4 प्लस है, अब यहां पे देखो बेटा, अब यहां पे थोड़ा सा खेला खेलेगा, कैसे? NH4 प्लस है, अब इसमें आपको क्या बताना है, सवाल देखो क्या बोल रहा है, प्रोटॉन्स बताओ। देखो यहां पे क्या बोल रहा है, प्रोटॉन बताओ, प्रोटॉन बताओ। तो नाइट्रोजन में कितने प्रोटॉन होते हैं? नाइट्रोजन में आपके सात प्रोटॉन होते हैं, तो मैंने ले लिया सात। हाँ जी। हाइड्रोजन में कितने होते हैं? एक। हाइड्रोजन में कितने होते हैं? एक। लेकिन ऐसे कितने हाइड्रोजन है? चार हाइड्रोजन है, तो plus four into one, four into one, बिल्कुल सही है। अब यहां पे एक बात सुनना, होशियार हो, यहां पे देखो, अब यहां पे आपका प्लस चार्ज है, इसका मतलब क्या है? क्या ये प्रोटॉन है क्या? क्या ये प्रोटॉन है क्या? नहीं भाई, प्रोटॉन आपका न्यूक्लियस के अंदर होता है, उसको आप लोग हटा या ऐड नहीं कर सकते हो। ये तो इलेक्ट्रॉन की वजह से आया है, इलेक्ट्रॉन इससे एक ले लिया होगा तभी पॉजिटिव चार्ज आया है। इसको प्रोटॉन में मत काउंट कर लेना, it has nothing to do with this. अगर यहाँ पे ये कुछ नहीं होता तो भी कुछ नहीं होता, मतलब तो भी आप प्लस वन माइनस वन कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करते। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज का प्लस वन नहीं ले लेना, आपके ग्यारह ही प्रोटॉन है, ग्यारह ही प्रोटॉन है, समझ रहे हो? यहाँ पे जो आपका पॉजिटिव चार्ज है इसका कोई लेना देना नहीं है। आपके पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज कैसे आता है? इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान से आता है। प्रोटॉन तो न्यूक्लियस के अंदर होता है, प्रोटॉन थोड़ी ना आप लोग आदान प्रदान करते हो कि प्रोटॉन दे दिया तो मैं लो ले बेटा मुंह पे मारा प्रोटॉन, प्रोटॉन, ऐसे थोड़ी ना होता है। तो यहां पे देखो क्या है, इतने प्रोटॉन्स हैं, इतने आयंस हैं, तो देयरफॉर टोटल प्रोटॉन्स कितने हो गए? टोटल प्रोटॉन्स कितने हो गए? टोटल प्रोटॉन्स कितने हो गए आपके? 0.1 Na into eleven, तो कितना आ गया? 1.1 Na। मेरे को भाई, मेरे भाई, मेरे भाई ये बता समझ में आया है? गलती करी होगी तो यहां करी होगी, मेरे को लग रहा है। किस किसने गलती करे, कोई दिक्कत की बात नहीं, गलती कर ले, neet से पहले जितनी गलती करनी कर ले, कोई दिक्कत की बात नहीं। 160 प्लस की जब लाइन लगाऊंगा बेटा तब वहां पे लाइन में खड़े हो जाइएगा, ठीक है। neet में गलती नहीं होनी चाहिए। अभी जितनी गलतियां करनी कर लीजिए। करी क्या गलती? गलती करी क्या हमसे ये, हमने ये, मुझे बताओ जरा, ये गलती कर दी ना या नहीं? ये गलती करी क्या? नहीं ना?
ये करी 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 करी, है ना, कोई बात कोई बात नहीं। अब समझा, अब समझ गया ना, अब समझ गया ना, अब समझ गया ना, अब समझ गया ना। अच्छा इसमें एक और खेला खिलाऊं, एक और खेला खिला दूं क्या बताओ, एक और खेला खिला दूं, एक और खेला खिला दो सर, एक और खेला खिला दूं। चलो एक और अगर खेला खिला दूं मैं आपको, तो मुझे ये बता एन एच फोर प्लस है, चलो इसमें मेरे को न्यूट्रॉन्स बताओ, क्योंकि मुझे पता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन में ही आप गलती करते हो, इलेक्ट्रॉन में गलती नहीं करोगे। जरा न्यूट्रॉन गिनाना। अब देख एक और खेला खिला रहा हूं, न्यूट्रॉन पूछ रहा हूं, अब कैसे करोगे। अब एक है आपका नाइट्रोजन, एक है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन में कितने प्रो, कितने न्यूट्रॉन, सात न्यूट्रॉन। अब सुन ध्यान से, अब सुन ध्यान से, यहाँ पे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं। हाइड्रोजन में कौन कौन होता है बेटा, हाइड्रोजन में एक प्रोटॉन होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है और जीरो न्यूट्रॉन होते हैं। तो ये चीज पता होनी चाहिए। हाइड्रोजन में बेटा आपके न्यूट्रॉन नहीं होते, तो यहाँ पे आपका जो चार हाइड्रोजन है न्यूट्रॉन पे कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे, तो सात ही न्यूट्रॉन आएंगे। यहाँ पे खेला खेल जाएगा बेटा वो, यहाँ पे खेला खेल जाएगा वो, समझ गए, समझ गए, समझ गए। हाइड्रोजन में बेटा न्यूट्रॉन नहीं होते। इसका जो आइसोटोप होता है कौन सा, ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम, वहां पे एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन, वहां पे एक न्यूट्रॉन आ जाता है, एक न्यूट्रॉन आ जाता है ड्यूटेरियम में। और अगर मैं ट्रिटियम जो इसका तीसरा आइसोटोप है उधर बात करूं तो एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो यहां पे खेला खेल जाएगा आपसे, है ना बेटा, समझ गए, समझ गए, समझ गए। मैं आपको बेटा सारी मैं बता रहा हूं आप लोगों को, जितनी आप गलतियां कर सकते हो कर लो, कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपसे कुछ नहीं बोलेगा, कोई आपसे कुछ नहीं बोलेगा। neet के एग्जामिनेशन में मुझे गलती नहीं चाहिए, ठीक है। सारी चीजें करवाऊंगा यार, अभी तो बेटा एक महीना बचा है, आप एक महीना बस समर्पित कर दो मेरे पे, बाकी आपकी जो गड्डी है वो बढ़िया चलाएंगे, ठीक है। घबराओ मत, घबराओ नहीं। आगे चले, आगे चले, आगे चलें। अभी तो आ रहा है बेटा एटॉमिक स्ट्रक्चर भी आ रहा है, अभी अपन मोल में ही है, आ जाओ, एटॉमिक स्ट्रक्चर भी आ रहा है, एटॉमिक स्ट्रक्चर भी आ रहा है। चलो अब ये करो, चलो अब ये करो। अब देखो क्या बोल रहा है, अब देखो इस तरीके के सवाल कैसे करेंगे, इस तरीके के सवाल कैसे करेंगे। देखो क्या बोल रहा है, how many oxygen atoms will be present in 88 gram of CO2। क्या दे रखा है आपको बेटा, आपको दे रखा है 88 ग्राम किसका, CO2 का। अब कुछ नहीं, ये आप लोगों का पहले तरीके का सवाल है, देख चीजें रिपीट कर रही हैं, ये वाला सवाल और मेरे बाबू ये वाला सवाल ऑलमोस्ट सेम सा है। कैसे, आजा जरा देख, यहाँ देख बेटा, यहाँ देख, खेला चल रहा है बेटा, खेला चल रहा है, यहाँ देख, यहाँ देख, 88 ग्राम दे रखा है CO2 का। कुछ नहीं, आंख बंद करके पहले मोल्स निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, गिवन मास 88, मोलर मास 44, मोलर मास 44, CO2 का मोलर मास कितना होता है, 44 होता है। तो यहाँ पे मोल्स कितने आ गए बेटा, दो आ गए।
यहाँ पे मोल्स कितने आ गए, दो आ गए। अब मुझे बता ये दो मोल्स किसके हैं, CO2 के हैं। दो मोल्स किसके हैं, CO2 के। क्या आपसे CO2 के बारे में पूछा है? नहीं। आपसे किसके बारे में पूछा है, ऑक्सीजन के बारे में पूछा है। तो पहले सवाल में भी करवाया था, अभी भी करवा रहा हूं। क्या करना है, जितने मोल्स हैं, कितने मोल्स हैं, दो मोल्स इनटू जितने एटम्स हैं, कितने एटम्स हैं ऑक्सीजन के, दो एटम हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, टू इंटू टू मोल किसके बेटा, ऑक्सीजन के। तो कितने मोल हो गए बेटा ऑक्सीजन के, चार मोल हो गए ऑक्सीजन के। और चार मोल हो गए तो ये क्या हो गया बेटा, चार एन ए एटम्स हो गए। ये तो पता है ना बेटा, मोल की जगह क्या लगा दो बेटा, एन ए लगा दो, मोल की जगह एन ए लगा दो। उत्तर क्या आ रहा है बेटा, पहला ऑप्शन। कॉन्फिडेंस आ रहा है, कॉन्फिडेंस आया, कॉन्फिडेंस, कोई दिक्कत नहीं। अगर अभी भी आप लोग देखो, मैं एक एक सवाल, एक एक टाइप का सवाल आपको दो दो तीन तीन बार करवाऊंगा, कोई घबराने की बात नहीं है। पहला क्वेश्चन आया, फिर ये सेम दूसरा क्वेश्चन आया, आगे जब चलेंगी तो तीसरे तरीके ऐसा सा सेम क्वेश्चन तीसरी बार भी आएगा, फिर तो करोगे। पहली बारी में नहीं करा, दूसरी बारी में भी चलो नहीं करा, तीसरी बारी में भी तो करोगे बेटा, तीसरी बारी में भी तो करोगे। बस यही करना है हमको, यही करना है, ऐसे ही सीखते हुए चलना है। सही है, आगे बढ़े, आगे बढ़े मेरे भाई, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं यार, आगे बढ़ते हैं। चलो बेटा थोड़ा सा एटॉमिक स्ट्रक्चर को देखते हैं ना, थोड़ा सा एटॉमिक स्ट्रक्चर को देखते हैं, फिर सबको कंबाइन भी देखेंगे एक बार। आ जाओ जी, क्या बोल रहा है अब देखना। एटॉमिक स्ट्रक्चर में सबसे ज्यादा जो प्रोबेबिलिटी होती है सवाल पूछे जाने की, वो होती है बेटा क्वांटम नंबर से, वो होता है क्वांटम नंबर से। अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है correct order of increasing energy, correct order of increasing energy. अब एनर्जी किस पे डिपेंड करती है, एनर्जी डिपेंड करती है एन प्लस एल पे। किस पे डिपेंड करती है बेटा, एन प्लस एल पे। अब यहाँ पे देख कौन कौन है, यहाँ पे देखो कौन कौन है, एक है बेटा सिक्स एस, एक है बेटा फाइव पी, एक है बेटा फाइव डी और एक है बेटा four F. N plus L निकालते हुए चलो, ये यहाँ पे ये है एन और ये जो एस ऑर्बिटल है, यहाँ पे देखो बेटा एस ऑर्बिटल के लिए क्या होती है वैल्यू जीरो, पी के लिए वन, डी के लिए टू, एफ के लिए थ्री। तो यहाँ पे कौन है बेटा, सिक्स है और एस है, तो यहाँ पे क्या आएगा सिक्स प्लस जीरो कितना आ गया छह। फाइव पी है बेटा, तो फाइव पी के लिए वैल्यू वन, तो कितना छह। फाइव डी, फाइव डी है तो वैल्यू टू, सात। फोर एफ है, एफ है तो तीन, कितना सात। अब एन प्लस एल पे डिपेंड कर रही है, हाँ जी सर। अब एन प्लस एल जितना कम उतनी कम एनर्जी, तो सबसे कम एनर्जी तो इनकी होगी, सबसे कम एनर्जी तो इनकी होगी। हाँ, अब यहां पे सुन, क्या इन दोनों केसेस में एन प्लस एल सेम है? अगर एन प्लस एल सेम है फिर क्या देखते हो, एन देखते हो।
सबसे पहले तो हम देखते हैं एन प्लस एल, क्या ये एन प्लस एल कम है, क्या ये एन प्लस एल ज्यादा है? हाँ जी। अब अगर एन प्लस एल कम है, यहाँ पे देखो एन प्लस एल कम है और इन दोनों केसेस में क्या है, सेम है, then lower the value of N, lower is the energy. तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, फाइव, यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, सिक्स, तो ये फाइव वाले की एनर्जी कम, तो पहले आएगा बेटा फाइव पी, फिर आएगा बेटा सिक्स एस, ठीक है। अब यहां देख, यहां भी एन प्लस एल क्या है, सेम है। अब एन प्लस एल सेम है, मेरे शब्दों सुन, मेरे शब्द सुन, lower the value of N, lower is the energy. यहाँ पे एन छोटा किसका है, फोर एफ का, तो फिर आएगा फोर एफ, फिर आएगा फाइव डी। क्या बन रहा है उत्तर बेटा? उत्तर बन रहा है बेटा सेकंड ऑप्शन। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? एक और सवाल करवाता हूं, एक और सवाल करवाता हूं। अब देख, टाइप देखो, अब टाइप देखते हुए चलो, टाइप देखते हुए चलो, देखो क्या बोल रहा है। Which of the following set of quantum numbers is not, क्या बोल रहा है बेटा, नॉट, अंडरलाइन करो, पॉसिबल फॉर फोर पी इलेक्ट्रॉन। किसके बारे में बात हो रही है बेटा? फोर पी के बारे में बात हो रही है, फोर पी के बारे में बात हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, सबसे पहले बेटा एन की वैल्यू कितनी होगी, ये जो पहला नंबर लिखा हुआ होता है ये होता है एन, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, चार हो गई, ठीक है। यहाँ पे क्या है बेटा, पी है, तो पी है तो एल की वैल्यू क्या हो गई बेटा, एल की वैल्यू क्या हो गई, वन हो गई। देखो यहाँ पे मैंने लिखा था आपको, यहाँ पे देखो पी है तो एल की वैल्यू कितनी है, वन, तो पी है तो एल की वैल्यू कितनी है, वन। अब सुनना ध्यान से, अगर एल आपका वन है तो यहां से आप लोग निकालते हो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर कितना हो सकता है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर कितना हो सकता है, या तो हो सकता है माइनस वन या जीरो या प्लस वन। क्या समझे, ये जो भी वन है, minus L to plus L, minus one to plus one, ये तीन वैल्यूज ही हो सकती हैं, ये तीन वैल्यूज ही हो सकती है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन देखो, ये गड़बड़ दिख रही है आपको, ये दो क्या लिख रखा है, ये गड़बड़ दिख रही है, ये गड़बड़ दिख रही है, ये आपका थर्ड ऑप्शन में देखो एम की वैल्यू टू है, टू हो सकता है क्या है, अबे टू थोड़ी ना हो सकता है, minus one zero plus one ही हो सकता है, तो ये गड़बड़ है, यही आंसर है, ये आंसर है। इन सब में बेटा सबसे मजे में कौन होता है, सबसे मजे में होता है बेटा स्पिन। स्पिन बोल रहा है केवल या तो प्लस हाफ या तो माइनस हाफ, केवल प्लस हाफ या माइनस हाफ, उसके अलावा कुछ नहीं, उसके अलावा कुछ भी लिख रखा है तो गलत है। लेकिन यहां तो सब जगह सही था, plus half plus half plus half minus half, केवल दो वैल्यू हो सकती है स्पिन क्वांटम नंबर की, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, इसी बात पे आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे देखो, यहां से आप लोगों का रदरफोर्ड मॉडल रिवाइज होएगा, ठीक है। मैं आप लोगों से जो भी थ्योरेटिकल चीजें आएंगी वो मैं आप लोगों को समझाते हुए भी चलूंगा, मैं आप लोगों को पूरा रिवाइज करवाते हुए चलूंगा। यहां पर रदरफोर्ड मॉडल की बात हो रहा है। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं, ठीक है, चैट सेक्शन एक्टिव है आज बेटा, जबरदस्त एक्टिव है, आप लोगों को भी बेटा उत्तर देना है।
अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि न्यूक्लियस किसने डिस्कवर करा था, तो न्यूक्लियस किसने डिस्कवर करा था बेटा? Nucleus was discovered by Rutherford. कैसे डिस्कवर करा था? जब उसने अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट करा था, ठीक है, तो वहां से डिस्कवर हुआ था आपका न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है बेटा? न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर होते हैं आपके proton and neutrons, and proton और न्यूट्रॉन को कंबाइन करके क्या कहा जाता है? न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है। तो यहां पे देखो क्या बोल रहा है, कंक्लूड्स। कंक्लूड का मतलब ये है कि इससे निकला क्या, इससे निकला क्या, तो इससे क्या निकला? इससे न्यूक्लियस निकला था। क्या निकला था बेटा? इससे न्यूक्लियस निकला था। और न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है बेटा? आपका प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है, ठीक है। और इसको कंबाइन करके हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियॉन्स, ठीक है। और मुझे ये बताओ न्यूक्लियस पे चार्ज क्या होता है? न्यूक्लियस पे चार्ज होता है पॉजिटिव। देखो प्रोटॉन है ना इसके अंदर, तो न्यूक्लियस पे चार्ज क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, all positive ions are deposited at small part, मतलब सेंटर में, सेंटर में छोटा सा होता है बेटा न्यूक्लियस। ये होता है ना बेटा डायग्राम, ये बेटा आपका एटम होता है, ये आपका एटम होता है, ठीक है। और सेंटर में कौन होता है बेटा? आपका न्यूक्लियस होता है। तो न्यूक्लियस तो छोटा सा होता है और न्यूक्लियस पे क्या चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अब ये देखो, ये पीवाईक्यू रिसेंटली 2020 या 2021 में सेम तरीके का पीवाईक्यू आया है, है ना। मतलब एग्जैक्टली ये सवाल नहीं है, लेकिन ऐसे बेटा टच्चे टाइप के पीवाईक्यू भी आ जाते हैं, आ जाते हैं तो करवा रहे हैं बेटा, सब तरीके के सवाल करवाएंगे। आप देखना बेटा 2020 या 2021 का पीवाईक्यू देखना, इस तरीके का भी सवाल आया। क्या बोल रहा है? कोई सा भी एलिमेंट है एक्स, है ना। अब बेटा एक्स एलिमेंट है, ठीक है। अब बेटा एक्स आपकी जिंदगी में कोई नहीं है, एक्स क्या है? एलिमेंट है, ठीक है। क्या है यहाँ पे? 231 है और यहाँ पे 89 है। तो यहाँ पे ये क्या बताता है? ये क्या बताता है? प्रोटॉन बताता है। तो 89 तो क्या हो गए बेटा इसके? प्रोटॉन हो गए। न्यूट्रॉन कैसे निकालोगे बेटा? A minus Z, A minus Z, तो कुछ नहीं, 231 में से बेटा 89 माइनस कर दो, तो यहाँ पे कितना आएगा बेटा? यहाँ पे आएगा, ये आ गया दो, बाईस, बाईस में से आठ गया, बाईस में से आठ गया बेटा कितना? 142, 142। तो न्यूट्रॉन कितने आ गए बेटा? न्यूट्रॉन आ गए 142, न्यूट्रॉन आ गए, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? न्यूट्रल एटम है तो इलेक्ट्रॉन में कितने होंगे? 89। इलेक्ट्रॉन में कितने होंगे बेटा? 89, ठीक है। तो उत्तर क्या है बेटा? Second option. किसी को ध्यान है 2020 या 2021 में सेम तरीके का सवाल आया था, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन ही पूछे गए थे। आया था या नहीं आया था? किसी ने तो पीवाईक्यू कर रखा होगा, इसी तरीके का सवाल पूछा गया था। चलो ये करो, If traveling at same speed, which of the following matter waves have shortest wavelength? अब मैटर वेव्स किसका खेल है बेटा? मैटर वेव्स किसका खेल है? किसका है बेटा? De Broglie wavelength, de Broglie wavelength. पूरा आपको रिवाइज करवाते हुए चलता हूं, क्या क्या फॉर्मूले थे।
क्या क्या फॉर्मूले थे, क्या क्या फॉर्मूले थे? फॉर्मूला था lambda equals to H upon M V, एक और फॉर्मूला था H upon two M K E का अंडर रूट। ये भी दो, ये दो फॉर्मूले सबसे ज्यादा काम आते हैं केमिस्ट्री में, ये दो फॉर्मूले आते हैं। अब क्या बोल रहा है, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ। अगर आपका वेवलेंथ को सबसे मिनिमम होना है, वेवलेंथ को मिनिमम होना है, तो क्या मास को मैक्सिमम होना पड़ेगा? स्पीड तो सबकी सेम है, स्पीड तो सबकी सेम है, तो मैं क्या बोल सकता हूं, मास को मैक्सिमम होना पड़ेगा। और अगर मास को मैक्सिमम होना है तो मास सबसे ज्यादा किसका होता है बेटा? अल्फा पार्टिकल का। क्या होता है अल्फा पार्टिकल? हीलियम एटम होता है। अल्फा पार्टिकल क्या होता है बेटा? हीलियम एटम, है ना। अल्फा पार्टिकल कौन होता है बेटा? हीलियम एटम, ठीक है। तो सबसे भारी आपका अल्फा पार्टिकल ही होता है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। देखो फॉर्मूले भी रिवाइज करवा दिए, सवाल भी कर लिया, इसी तरीके से बेटा रिवीजन चलेगा, इसी तरीके से रिवीजन चलेगा, तब जाके आप लोगों के नंबर आएंगे। ये आप लोग कर लोगे, एक सेकंड, ये वाला करो, ये वाला करो। जैसे देखो ये डी ब्रॉगली का है, एक और डी ब्रॉगली का है, एक और डी ब्रॉगली का, कोई दिक्कत नहीं बेटा, एक पहला सवाल नहीं हुआ तो दूसरा सवाल हो जाएगा, घबराने की कोई भी बात नहीं है। करिए बेटा। E1, E2, E3 represent respectively kinetic energy of electron, alpha particle and proton। ठीक है, E1 किसकी है बेटा? इलेक्ट्रॉन की है। E2 किसकी है बेटा? अल्फा पार्टिकल की है। E3 किसकी है बेटा? प्रोटॉन की है। ठीक है, each having same de Broglie wavelength. अच्छा बेटा, डी ब्रॉगली वेवलेंथ सबकी सेम है। डी ब्रॉगली वेवलेंथ क्या है? सबकी सेम है। तो यहां देखो जरा, यहां देखो जरा, lambda equals to H upon two M K E, ये होता है फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से। यहां पे क्या बोल रहा है, ये अच्छा सवाल है, दिमाग चलाने वाला सवाल है। यहां पे ये क्या बोल रहा है, ये जो लैम्डा है दिस इज सेम, क्या ये वेवलेंथ सेम बोल रहा है? हाँ, तो यार अगर लेफ्ट साइड सेम है तो क्या राइट साइड भी सेम होगी? हाँ जी सर। राइट साइड भी सेम होगी? हाँ जी सर। लेकिन यहाँ पे मास तो सेम नहीं है, है ना, काइनेटिक एनर्जी भी सेम नहीं है, मतलब इनका प्रोडक्ट सेम होना चाहिए। बेटा एच तो कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, ये पूरी चीज क्या होनी है? सेम होनी है। अगर मैं मास का ऑर्डर लिखूं आपसे, अगर मैं आपसे मास का ऑर्डर पूछूं तो मास सबसे ज्यादा किसका है? अल्फा पार्टिकल का, फिर किसका है? प्रोटॉन का, फिर किसका है? इलेक्ट्रॉन का। अब सुनना ध्यान से भाई, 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 यहां सुन, यहां सुन। अगर मास ज्यादा है तो क्या काइनेटिक एनर्जी को कम होना पड़ेगा?
क्यों मेरे भाई? ये सुन, ये जो लेफ्ट साइड है ना, ये जो आपका वेवलेंथ है, दिस इज सेम, वेवलेंथ है, ये क्या है बेटा? सेम है। अगर वेवलेंथ सेम है, लेफ्ट साइड सेम है, तो राइट साइड को भी तो सेम होना पड़ेगा, राइट साइड को भी तो सेम होना पड़ेगा। हाँ, तो सेम होने का मतलब क्या है? यहाँ पे देख एच कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, तो मास इनटू काइनेटिक एनर्जी को सेम होना पड़ेगा, मास इनटू काइनेटिक एनर्जी को कांस्टेंट होना पड़ेगा, सेम होना पड़ेगा। तो अगर मास ज्यादा है तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? कम होगी, तभी तो बैलेंस होगा, तभी तो बैलेंस होगा। हाँ, तो अगर मास अल्फा का ज्यादा है तो अगर मैं बोलूं एनर्जी, अगर मैं बोलूं काइनेटिक एनर्जी, तो अल्फा की सबसे कम होएगी, फिर प्रोटॉन, फिर इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कौन सी है बेटा? आपकी ई वन। इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कौन सी है बेटा आपकी? E one. प्रोटॉन की कौन सी है बेटा? ई थ्री। और अल्फा की कौन सी है? ई टू। तो ये आंसर आ रहा है बेटा, ये आंसर आ रहा है बेटा, पहला ऑप्शन आंसर आ रहा है, पहला ऑप्शन आंसर आ रहा है। बताइए आया मजा या नहीं आया? दिमाग चला, दिमाग चला, दिमाग चला, दिमाग चला या नहीं चला? बताइए आया मजा या नहीं आया? दिमाग चलाना है बेटा, जो जंग लग चुकी है बेटा उसको अब हम उनको स्टार्ट करना है, उसको स्टार्ट करना है। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? मुझे बताइए, मुझे बताइए, मुझे बताइए, मुझे बताइए। आगे बढ़े बेटा, एक बार यस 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 लिख दीजिए चैट सेक्शन में, ठीक है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब ये करो, अब ये करो, अब ये करो। अब इसमें ट्रिक है बेटा, अब इसमें ट्रिक भी बताते हुए चलूंगा, सारी चीजें करवाते हुए चलूंगा, आराम आराम से करो यार, मेरे को कोई जल्दीबाजी नहीं है, मैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट चीजें सिखाने आया हूं। आ जाओ, क्या बोल रहा है? फर्स्ट एमिशन लाइन, किसकी बात कर रहा है बेटा? फर्स्ट एमिशन लाइन की बात कर रहा है, किसमें बेटा? बार्मर सीरीज में, ठीक है। सबसे पहले तो जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला आपको आना चाहिए, नहीं आता है तो यहाँ पे देखो, नहीं आता है तो यहाँ पे देखो क्या फॉर्मूला है बेटा, one by lambda equals to R H Z square one upon N one square minus one upon N two square. ये फॉर्मूला होता है या नहीं होता है? आर आर एच की जगह आर लिख दो, एक ही बात, आर एच की जगह आर लिख दो, एक ही बात है, आर लिख दो मैं, रेडबर्ग्स कांस्टेंट, ये फॉर्मूला होता है। हाँ, अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, ट्रिक याद रखो बेटा, ट्रिक याद रखो, ये मैंने पढ़ाई है, मैं वापस से पढ़ा रहा हूँ। क्या बोल रहा है बेटा? फर्स्ट लाइन किसकी बेटा? बार्मर की। कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं? बार्मर में बेटा कहां जाते हो? टू पे। बार्मर में कहां जाते हो? टू पे। तो ऐसे लिख दो बेटा, पहले तो देखो टू पे जा रहे हैं, पहले तो देखो टू पे जा रहे हैं। अब आपको कुछ नहीं करना है, ये जो वन लिखा है और ये जो टू लिखा है इसको ऐड कर दो, तो कितना आ गया? थ्री आ गया।
कितना आ गया? थ्री आ गया। हाँ जी, और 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 चीज सीखो, और चीज सीखो। अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं फोर्थ लाइन लाइमन की, मुझे फटाफट से बताइए क्या ट्रांजैक्शन है, क्या ट्रांजैक्शन है, कैसे करोगे? लाइमन में कहां जाते हैं? वन पे जाते हैं। मैं ट्रिक बता रहा हूं बेटा आपको, तो ये वन लिख दिया। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है? फोर्थ लाइन, तो इस फोर और इस वन को ऐड कर दो, तो क्या पांच से वन आ जाएगा। यही आपका क्या होता है? एन टू होता है। ये आपका क्या होता है बेटा? एन टू होता है। ये आपका क्या होता है? एन वन होता है। सही है, सही है। आपसे बोल रहा है, आपसे बोल रहा है एट्थ लाइन पाश्चन की, लाइमन बामर पाश्चन। पाश्चन में कहां जाते हो? तीन पे जाते हो, तो ये तीन पे भेज दो, ये तीन पे भेज दो। अब एट्थ लाइन बोल रहा है, इस आठ और इस तीन को ऐड कर दो, तो क्या आ गया? ग्यारह आ गया। क्या ट्रिक समझ गए हैं? क्या ट्रिक समझ गए हैं? हाँ, क्या ट्रिक समझ गए हैं? हाँ। तो यहां पे ट्रांजैक्शन क्या आया? थ्री से टू, थ्री से टू, तो ये थ्री क्या है बेटा? ये थ्री है आप लोगों का एन टू, ये है एन वन। अब तो वैल्यू डालनी है, अब तो वैल्यू डालनी है, सीधा सीधा वैल्यू डालनी है। अब देखो मैं पूरी वैल्यू डाल रहा हूं, यहाँ पे वैल्यू डाल रहा है। हाइड्रोजन एटम है तो Z की वैल्यू कितनी? वन, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? वन का स्क्वायर। अब मैं देखो वैल्यू डाल रहा हूँ, यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, ये क्या बन जाएगा? वन का स्क्वायर। हाँ जी, एन वन की वैल्यू कितनी है? टू है, तो यहाँ पे डाल दो बेटा टू का स्क्वायर, यहाँ पे डाल दो बेटा टू का स्क्वायर, सही है। यहाँ पे क्या डाल दिया बेटा? टू का स्क्वायर। एन टू कितना है बेटा? थ्री है, तो यहाँ पे क्या करो बेटा? थ्री डाल दो, यहाँ पे क्या करो बेटा? थ्री डाल दो, बिल्कुल सही। तो क्या बन गया? One by four minus one by nine. जब इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा? One by lambda equals to R, one by four minus one by nine, ठीक है। तो एलसीएम लोगे कितना आएगा? थर्टी सिक्स, तो ये बनेगा five by thirty six. Solve करके देख लेना, ये बनेगा अंदर फाइव बाय थर्टी सिक्स, ठीक है, फाइव बाय थर्टी सिक्स। अब तो दिख गया आंसर, अब दिख गया आंसर आपको, ये रहा बेटा फोर्थ ऑप्शन। क्या हम लोग आगे बढ़े? क्या हम लोग आगे बढ़े? देखो ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, ये फॉर्मूला तो हर किसी को आता है, लेकिन क्या ये चीज हमें आई है, क्या ये ट्रिक हमें आई है, this is important बेटा, है ना। आप देखो सवाल तो कर ही लोगे, आपको बेटा दूसरों बच्चों से आगे बढ़ना है, तो आगे बढ़ना है तो बेटा ये ट्रिकें आनी चाहिए आप लोगों को। ये सवाल में तो क्या है, उसके बाद तो वैल्यू पटकनी है, सिंपल एप्लीकेशन ऑफ फॉर्मूला है, है ना। ऐसे ही सवाल आप लोगों से पूछे पूछ से पूछे जाते हैं, लेकिन ट्रिक आप लोगों को आनी चाहिए, ठीक है। इसी बात पे अब ये सवाल करो, आ जाओ थोड़ा थर्मोडायनेमिक्स की तरफ चलें, आ जाओ बेटा थोड़ा सा थर्मोडायनेमिक्स की तरफ करें। बताइए क्या आंसर है। बोल रहे two mole of an ideal gas at 27 degree Celsius is expanded reversibly from 2 liter to 20 liter, find entropy change। अब देखो यहाँ पे again simple application of formula, लेकिन मेजॉरिटी बच्चे को ये फॉर्मूला ही याद नहीं होगा, मेजॉरिटी बच्चे को ये फॉर्मूला ही याद नहीं होगा। कौन सा फॉर्मूला है बेटा? एंट्रोपी चेंज का। क्या फॉर्मूला था बेटा? 2.303 N R log V two upon V one. Formula याद है? फॉर्मूला याद है? क्या करना है? कुछ नहीं करना है। 2.303, एन की वैल्यू 2, आर की वैल्यू देखो कितना अच्छा है इंसान, कितना बढ़िया हूं मैं। देखो बेटा आर की वैल्यू लेके आया हूं, ठीक है, आर की वैल्यू लेके आया हूं, तो आर की वैल्यू डाल दी 2। अब यहाँ पे टेम्परेचर, टेम्परेचर का बेटा कोई खेला नहीं है, टेम्परेचर को देख के कंफ्यूज हो गए, सर 27 डिग्री सेल्सियस है, क्या करें उसका, क्या करें, तो काम ही नहीं आ रहा, नहीं आ रहा था, नहीं आ रहा, फॉर्मूले में है ही नहीं टेम्परेचर, टेम्परेचर है ही नहीं, केवल एन आर होता है। लॉग we to कितना है बेटा, फाइनल वॉल्यूम कितनी है 20 लीटर, we one कितना है 2, तो ये तो क्या बन गया लॉग 10, लॉग 10 की वैल्यू कितनी होती है 1, लॉग 10 की वैल्यू कितनी होती है 1, तो 2.303 इंटू टू इंटू टू, तो कितना आ रहा है बेटा, ये आ रहा है 9.2। अब घबराना नहीं है सर, टेम्परेचर तो यूज ही नहीं हो रहा सर, सर टेम्परेचर क्यों दिया उसने, अबे हमको क्या करना उसका है, हमको क्या करना उसका, है ना। अब कितने बच्चों को ये फॉर्मूला याद नहीं था, जरा मैं मैं करिए चैट सेक्शन में, कितने बच्चों को बेटा ये फॉर्मूला याद नहीं था बताओ। सवाल में तो कुछ भी नहीं है, सवाल में तो कुछ भी नहीं है, सिंपल एप्लीकेशन ऑफ फॉर्मूला है, सिंपल एप्लीकेशन ऑफ फॉर्मूला है, वैल्यूज दे रखी थी मैंने चिपका दी बेटा, क्या लेकिन ये क्या फॉर्मूला याद था? नहीं याद था। अगर एग्जाम से बेटा 30 दिन पहले भी याद नहीं है ना, तो आगे भी आपको याद नहीं होगा। अगर आप लोग अपनी सेम वही जो थ्योरी पढ़ रहे हो वो थ्योरी ही बेटा आप लोग आ, पढ़ते रहोगे। सवाल कर, सवाल कर, ये याद हो जाएगा, जहन में बस जाएगा। सवाल करो बेटा, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, प्लीज बाहर निकलो। नहीं निकलोगे बेटा तो 5 मई को तो निकलना ही पड़ेगा, वहां तो सवाल ही करने, वहां तो बेटा आप, आप लोग अपने नोट्स की कॉपी लेके नहीं जाओगे, वहां तो बेटा रिवीजन कर नहीं रहोगे, वहां पे तो सवाल ही करने। उठो और सवाल करो, जागो मोहन प्यारे जागो। करवा रहे हैं प्रहार में, थ्योरी भी सिखा रहे हैं, साथ साथ में थ्योरी भी सिखा रहे हैं, ठीक है। तो जागो मोहन प्यारे जागो, ठीक है। क्या करें, घबराने की नहीं है, प्रहार रुको, प्रहार देखो, जिद आ रहा है, जिद में हम लोग नीट रेप्लिकाज करेंगे, फुल लेंथ मॉक टेस्ट देना, मेरे साथ देना, अपने बड़े भाई के साथ देना, सारी चीजें याद करवाऊंगा, लेकिन बने रहो, घबराने का नहीं है। ये पहला सेशन है, पहला सेशन है, ठीक है, ठीक है। फॉर्मूला शीट आपको प्रोवाइड करा देता हूं, फॉर्मूला शीट आपकी प्रोवाइड करा देता हूं, फॉर्मूला शीट आपकी प्रोवाइड करा देता हूं, ठीक है, फॉर्मूला शीट आपकी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। इसी सेशन के बाद फॉर्मूला शीट भेज देता हूं, बस टेलीग्राम चैनल पर फॉर्मूला शीट भेज दूंगा। और बोलो, और बोलो, ठीक है। फॉर्मूला शीट आप लोगों की टेलीग्राम चैनल पर भेज देता हूं। अभी भेजूं क्या? मेरे पे विश्वास नहीं है आप लोगों को बिल्कुल भी, है ना, विश्वास नहीं है आप लोगों को, है। एक सेकंड दो मेरे को, chemistry मैं भेजता हूँ यार, मेरे को ढूंढनी पड़ेगी स्पेशल नोट्स। मिल गई मिल गई मिल गई, फिजिकल। रुको रुको, मुझे भी पता है बेटा आप लोगों को मेरे पे विश्वास नहीं है, है ना बेटा, रुक जाओ, टेलीग्राम चैनल पर अभी भेज देते हैं, आप लोगों के सामने भेज देंगे, आप लोग भी बेटा खुश हो जाओगे, ठीक है। शेड्यूल कर देता हूँ, ठीक है, एक सेकंड दो मेरे को, है ना, मैं भी बेटा भुलक्कड़ टाइप का इंसान हूँ, आपको पता है। भेज दिए, अपलोड हो रही है, अपलोड हो जाएगी, अपलोड हो रही है चले जाएगी, अपलोड हो रही है चले जाएगी, ठीक है। आगे बढ़े अपन लोग, अपन लोग आगे बढ़े, अपन लोग आगे बढ़े मेरे भाई, मेरे भाई, अपन लोग आगे बढ़े, अपन लोग आगे बढ़ते हैं, अपन लोग आगे बढ़ते हैं। आ जाओ, चलो ये बताओ, which of the following statement is false? कौन सी स्टेटमेंट बेटा फॉल्स है, कौन सी स्टेटमेंट बेटा फॉल्स है, कौन सी स्टेटमेंट बेटा फॉल्स है, बताइए जरा, ये उत्तर करिए बेटा, कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है? Work is a state function, but false है, सबसे बड़ा बेटा फॉल्स है। दो ही बेटा पाथ फंक्शन है, दो ही बेटा पाथ फंक्शन है, कौन कौन से हैं? वर्क एंड हीट, इसके अलावा कुछ भी लिखा हुआ है, इसके अलावा कुछ भी लिखा हुआ है तो वो क्या है बेटा? स्टेट फंक्शन है। वर्क क्या है बेटा? पाथ फंक्शन है, ये गलत है। और आगे भी देख लो बेटा, और भी देख लो, और क्या बोल रहा है? टेम्परेचर इज स्टेट फंक्शन, सत्यवचन है ना। वर्क और हीट के अलावा कुछ भी लिखा हुआ है वो स्टेट फंक्शन ही है, ठीक है। Change in state is completely defined when initial and final states are specified, सत्यवचन, तो आंसर पहला ऑप्शन है ना। वर्क और हीट क्या होते हैं बेटा? पाथ फंक्शन होते हैं। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो बेटा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब ये करो बेटा, इस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं बहुत रिसेंटली, शायद मेरे हिसाब से 2022 में इसी तरीके का सवाल आया था, 2022 या 2021 में इसी तरीके का सवाल आया था। जरा करो, ट्राई करो, देखो इसी से ही आप लोगों को थ्योरी बताऊंगा, है ना। यही करना है आपको, है ना, आप यही करना है भाई, यही करना है, ठीक है। आप बस फॉलो करो, आप बस फॉलो करो प्रहार, बाकी सारी चीजें मेरे पे छोड़ो। क्या बोल रहा है? In an adiabatic process, adiabatic process बोलते से ही मेरे साथ साथ में करते हुए चल, क्यू की वैल्यू, हीट की वैल्यू क्या हो गई? जीरो हो गई। क्यू क्या हो गया बेटा? जीरो हो गया, ठीक है, ठीक है। क्या बोल रहा है? Choose the correct option for free expansion. Free expansion का मतलब क्या है? फ्री एक्सपेंशन जहां पे भी बेटा वर्ड आ गया, फ्री एक्सपेंशन का मतलब है कि आप लोगों का वर्क भी क्या है? जीरो, हीट भी क्या है? Zero. First law of thermodynamics क्या होता है बेटा? First law of thermodynamics, delta E is Q plus W. तो delta E is, Q is what? Zero, work is what? Zero, तो डेल्टा ई कितना आ गया? जीरो। तो क्या यहाँ पे डेल्टा ई भी जीरो आ गया? हाँ। अब सुन ध्यान से, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? डेल्टा ई जीरो कब होता है? डेल्टा ई जीरो का मतलब क्या है आपका?
आपका आइसोथर्मल प्रोसेस। ध्यान रखना हमेशा, जब आपका टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, जब टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो डेल्टा ई क्या आता है? जीरो आता है। It is an isothermal process. और आइसोथर्मल प्रोसेस का मतलब क्या है बेटा? Temperature is constant, temperature change नहीं हो रहा, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा मतलब delta T is zero, temperature change नहीं हो रहा मतलब डेल्टा टी इज जीरो। तो सब जीरो, सब zero, Q zero, work done zero, delta E zero, delta T भी जीरो। तो आंसर क्या है बेटा आपका? Third option. आगे बढ़े, क्या ये चीज ध्यान रहेगी? क्या ये चीज ध्यान रहेगी? क्या ये चीज ध्यान रहेगी? आगे बढ़े, आगे बढ़े, मैं हीरो हीरा लाल, मैं हीरो हीरा लाल, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़ो, ये करो। Which is an extensive property? Extensive property, extensive property कौन सी होती है? जो मास पे डिपेंड करती है, मास या फिर मोल्स पर डिपेंड करती है, मास या फिर मोल्स पे डिपेंड करती है। और आंसर क्या है बेटा? पहला ऑप्शन आंसर है, वॉल्यूम आपकी मास या फिर मोल्स पे डिपेंड करती है। ये तो एवोगैड्रो लॉ है बेटा, नाम सुने हो एवोगैड्रो चाचा का? नाम सुने हो बेटा? एवोगैड्रोज लॉ। एवोगैड्रो लॉ क्या बोलता था? एवोगैड्रो लॉ क्या बोलता था? एवोगैड्रो लॉ क्या बोलता था? जो आपके वॉल्यूम है that is directly proportional to moles. Moles अगर बढ़ेंगे तो वॉल्यूम भी बढ़ेगी, मोल्स बढ़ेंगे तो वॉल्यूम भी बढ़ेगी। तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है? जो मास या फिर मोल्स पे डिपेंड करती है। तो अगर आपका मास या फिर मोल्स पे कौन डिपेंड करता है? सीधी सीधी वॉल्यूम रिलेट करती है, ठीक है। विस्कोसिटी नहीं करती, टेम्परेचर नहीं करता, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं करता, ठीक है। आगे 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 आगे, हाँ जी, अब ये करो जरा, ये करिए बेटा, ये करिए बेटा, एक्सटेंसिव और इंटेंसिव। सर एक्सपेरिमेंटल केमिस्ट्री करवाऊंगा बेटा, एक्सपेरिमेंटल केमिस्ट्री करवाऊंगा, एक बार प्रहार हो जाने दो, फिर आप लोगों के सेशन मैंने प्रैक्टिकल केमिस्ट्री और प्योरिफिकेशन है जो आप लोग है ना, क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव एनालिसिस जिसमें जिंडाल्स मेथड और वो सब है, वो सारी चीजें भी प्लान कर रखे हैं। यहाँ पे आ जाओ बेटा, यहाँ पे आ जाओ, क्या बोल रहा है, यहाँ पे आ जाओ, क्या बोल रहा है, वैल्यू देखो क्या बोल रहा है, वैल्यू है डेल्टा एच की और डेल्टा एस की। अब सुनना ध्यान से, यहाँ पे कहाँ पे खेलता है, अब सुनना ध्यान से, यहाँ पे कहाँ पे खेलता है। आपको, आपको डेल्टा एच की वैल्यू दे रखी है कितनी, 40.63 किलो जूल पर मोल, ठीक है सर, है ना। और डेल्टा एस की वैल्यू कितनी दे रखी है, 108.8 जूल केल्विन इनवर्स मोल। अब देख यहाँ पे कहाँ खेलेगा, अब देख यहाँ पे कहाँ खेलेगा, यहाँ पे किलो जूल, यहाँ पे जूल, यहाँ पे किलो जूल, यहाँ पे जूल, गड़बड़ है। तो इस किलो जूल को क्या कर, जूल में कन्वर्ट कर ले, तो कुछ नहीं, टेन टू द पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, सही है। अब सही है, अब दोनों जूल जूल, अब दोनों जूल जूल, अब दोनों जूल जूल, अब मजा आ गया। अब देख क्या क्या बोल रहा है, अब देख क्या बोल रहा है, temperature when Gibbs free energy transformation will be zero. तो गिब्स फ्री एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, गिब्स फ्री एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? Delta G equals to delta H minus T delta S. इसकी वैल्यू जीरो कर दो, इसकी वैल्यू जीरो कर दो। तो क्या यहाँ पे मैं ये लिख सकता हूँ delta H equals to T delta S, और यहाँ पे टेम्परेचर कितना आ गया delta H upon delta S. Delta H की वैल्यू 40.63 into ten to the power three, मतलब हजार, upon delta S. Delta S कितना है 108.8, यहाँ पे केल्विन। सही है। गड़बड़ कहाँ करोगे? जहाँ पे यूनिट की डिफरेंस होगी, यूनिट की डिफरेंस होगी। अब मुझे बताओ कितने बच्चों को ये फॉर्मूला पता था या फिर नहीं पता था? चलो ये बताओ पहले, कितने बच्चों को ये फॉर्मूला नहीं पता था डेल्टा जी का? मैं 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 करो चैट सेक्शन में, मैं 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 करिए चैट सेक्शन में, कितने बच्चों को ये फॉर्मूला नहीं पता था? कितने बच्चों को ये फॉर्मूला नहीं पता था? अब पता चला, अब पता चला, अब तो गलती नहीं करोगे, अब तो गलती नहीं करोगे। इसकी वैल्यू जीरो बोल रखी थी, फिर मैंने बस प्रोसीड कर दिया। आंसर निकाल लेना, कैलकुलेशन आप लोग कर लोगे, कैलकुलेशन आप लोग कर लोगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो ये फॉर्मूले आप लोगों को आने चाहिए और आएँगे, देखना थोड़े टाइम में आपको सारे फॉर्मूले बेटा दिमाग में फीड करवा देंगे। अब ये करो जरा, ये करिए। Equal volume of two monatomic gases A and B at same temperature and pressure are mixed. The ratio of specific heat, Cp by Cv का रेशियो, गामा बोल रहा है बेटा, गामा, ये तो Physics में भी पढ़ते हो आप लोग बेटा, केमिस्ट्री में भी पढ़ते हो, बताइए। पूरी टेबल रिवाइज करवा दूँ, पूरी टेबल रिवाइज करवा दूँ? हाँ जी। अगर मोनोएटॉमिक है, मोनोएटॉमिक है तो सीवी, सीवी कितना होता है three R by two, CP कितना होता है five R by two, di atomic है सीवी कितना होता है five R by two, CP कितना होता है सेवन आर बाय टू। अगर बेटा आपका ट्राई एटॉमिक है तो सीवी कितना होता है बेटा थ्री आर, सीपी कितना होता है बेटा फोर आर. आपसे क्या बोला है बेटा, मोनोएटॉमिक गैस है, सीपी बाय सीवी का रेशियो, तो मोनोएटॉमिक सीपी कितना, सीपी कितना बेटा five R by two, CV कितना three R by two, three R by two, two से टू कैंसिल, आर से R cancel, five by three which is what one point six seven. Answer बेटा डी ऑप्शन, आंसर बेटा डी ऑप्शन सही है। क्या हम आगे बढ़े, क्या हम आगे बढ़े, क्या हम आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल ये करो, ये करो। For an isothermal reversible expansion process the value of Q, अब बताइए जरा, अब बताइए जरा इसको कैसे करोगे, जरा इसको कैसे करोगे। अब देख यहाँ पे सबसे पहली बात देखो, यहाँ पे आइसोथर्मल है, आइसोथर्मल होते से ही आप लोग क्या बोलोगे, डेल्टा ई इज जीरो, है ना, डेल्टा ई किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है तो इसकी वैल्यू क्या हो गई? जीरो हो गई, which is what Q plus W. तो क्या यहां से मैं ये लिख सकता हूं, work done heat is minus of work done? क्या मैं ये लिख सकता हूं? क्या मैं ये लिख सकता हूं? क्या मैं ये लिख सकता हूं? हाँ जी सर, ये चीज लिख सकते हो, ये चीज लिख सकते हो, ठीक है। अब देख यहाँ पे रिवर्सिबल प्रोसेस है, तो क्या आपको ये फॉर्मूला पता है वर्क डन रिवर्सिबल में, वर्क डन रिवर्सिबल में minus two point three zero three N R T log V two upon V one, ये पता है? ये फॉर्मूला पता है? नहीं पता तो पता होना चाहिए, वर्क रिवर्सिबल में ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे जो हीट है that is what, minus of work. तो आपकी हीट क्या बनेगी बेटा, हीट क्या बनेगी, इसका भी माइनस कर दो, तो एक माइनस साइन ऑलरेडी है, एक और माइनस साइन आ रहा है, तो माइनस माइनस क्या बन जाएगा, plus two point three zero three N R T log V two upon V one. Answer क्या है बेटा, पहला ऑप्शन। जो आंसर बेटा बॉम्बे बोल रहे थे वो गलत हो गया। आप लोग जो बॉम्बे बोल रहे थे सेकंड आंसर, वो तो एज इट इज वर्क है, वर्क नहीं पूछा है आपसे, हीट पूछी है। तो हीट क्या है, माइनस ऑफ वर्क। तो ये माइनस साइन और ये माइनस साइन क्या बन जाएगा बेटा, पॉजिटिव साइन बन जाएगा। क्या समझ में आया? अब देखो सवाल आता था, बहुत सारे बच्चों को ये फॉर्मूला भी पता था, लेकिन फिर भी गड़बड़ कर दी। क्यों? क्योंकि ऑप्शन इस तरीके से लिए हैं, है ना। आप लोगों को बेटा घुमा फिरा के फंसाएगा बेटा, है ना, आपको फंसाएगा, आपको फंसाएगा बेटा, सवालों के जालों में फंसाएगा, लेकिन आपको फंसना नहीं है बेटा। जैसे वो बुलाएगी बेटा लेकिन जाने का नहीं, तो एनटीए बेटा आपको फंसाएगा लेकिन फंसने का नहीं। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े बेटा, बताओ बेटा, बताओ बेटा, आगे बढ़े। कोई बात नहीं है। अब यार बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर मेरे को तो ये फॉर्मूला ही नहीं पता था, तो गड़बड़ की बात है, क्यों नहीं बताता? अब तो पता होने का, आज, आज से पहले नहीं पता था, लेकिन क्या अब याद रखोगे? क्या अब याद रहेगा हमें? हाँ जी, अब याद रखिएगा ऐसे, ठीक है। चलो बेटा, हाँ माया जाल, हाँ अंधेरा कायम रहे, किलविश, ये करो बेटा। Three moles of an ideal gas expanded spontaneously into vacuum, but vacuum, vacuum आ गया बेटा। कहीं पर भी अगर ऐसे भयानक वर्ड आ जाते हैं, कौन कौन से, कौन कौन से, जैसे बेटा वैक्यूम आ गया, जैसे बेटा फ्री एक्सपेंशन आ गया, कहीं पर भी अगर बेटा ऐसे वर्ड आ जाते हैं तो सिंपली बेटा वर्क डन क्या होता है, जीरो। वर्क डन क्या होता है बेटा, जीरो, ठीक है। वैक्यूम हो, फ्री एक्सपेंशन हो, ये वर्ड्स आ गए, है ना। या फिर अगर ऐसे लिखा हुआ है, कहीं पर भी अगर ऐसे लिखा हुआ है कांस्टेंट वॉल्यूम, वॉल्यूम चेंज नहीं हो रही है कहीं पर भी। अगर कांस्टेंट वॉल्यूम लिखा हुआ है, और कांस्टेंट वॉल्यूम का मतलब कौन सा प्रोसेस, अगर प्रोसेस के नाम पे पूछे तो isochoric process, isochoric process. Volume बेटा चेंज नहीं हो रही है तो again work done is what, zero. Again work done is what, zero. Work zero रहेगा, वर्क जीरो रहेगा, ठीक है। इन इन वर्ड्स में, इन वर्ड्स में वर्क क्या रहेगा बेटा, जीरो रहेगा, ठीक है जी, ठीक है जी बेटा। हाँ दुबई, दुबई बेटा, चलो ये करो इसी बात पे, ये करो बेटा इसी बात पे, ये करो बेटा इसी बात पे, आ जाओ। The work done during the expansion of a gas from a volume of 4 decimeter cube to 6 decimeter cube against a constant external pressure of 3 atm। अब यहां पे भी सीखने वाली बात है, यहां पे भी बेटा सीखने वाली बात है। क्या बात है, सुनो ध्यान से। कभी भी अगर सवाल में बोल रहा है कि आपका कांस्टेंट प्रेशर है, कभी भी अगर सवाल में बोल रहा है कांस्टेंट प्रेशर है, तो हमेशा ध्यान रखना इररिवर्सिबल प्रोसेस है, हमेशा ध्यान रखना इररिवर्सिबल प्रोसेस है। और कभी भी अगर बेटा वेरिएबल प्रेशर है तो हमेशा ध्यान रखना कि आपका रिवर्सिबल प्रोसेस है। और दोनों में वर्क डन अलग-अलग होता है। इररिवर्सिबल में वर्क डन कैसे निकालते हैं, इररिवर्सिबल में वर्क डन निकालते हैं work is minus P delta V. और रिवर्सिबल में कैसे निकालते हैं, रिवर्सिबल में तो अभी अभी हमने देखा minus two point three zero three N R T log V two upon V one. तो अलग अलग है, अलग अलग है। तो आपको कौन सा अप्लाई करना है इस बार, आपको पहला वाला अप्लाई करना है। क्यों? क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर दे रखा है। तो आपसे इररिवर्सिबल पूछ रहा है, आपसे इररिवर्सिबल पूछ रहा है, minus P into delta V. Delta V क्या होता है बेटा, V two minus V one, V two minus V one. तो यहाँ पे देखो प्रेशर कितना है बेटा, थ्री एटीएम। प्रेशर कितना है बेटा, थ्री एटीएम, तो minus three. V two final volume कितनी है बेटा, सिक्स, इनिशियल कितनी है फोर, तो यहाँ पे सिक्स माइनस फोर, तो यहाँ पे कितना आ गया बेटा, ये दो आ गया, ये तीन आ गया, तो माइनस छह आ गया। अब देखो, अब देखो बेटा गड़बड़ करोगे, अब वापस गड़बड़ करोगे, क्यों? क्योंकि ऑप्शन ऐसे दे रखे हैं, गड़बड़ ही गड़बड़ करोगे। अब यहाँ पे देख यूनिट क्या बन रहा है, यहाँ पे प्रेशर का यूनिट कितना है, एटीएम है, और यहाँ देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे डेसीमीटर क्यूब है। डेसीमीटर क्यूब का मतलब क्या होता है, लीटर ही होता है। One decimetre cube is one litre, one decimetre cube is one litre. तो यहाँ पे यूनिट क्या बन रहा है, यहाँ पे यूनिट बन रहा है लीटर एटीएम, जूल नहीं बन रहा है। ये छह देख के उछलने मत लग जाना कि सर ये देखो छह, ये देखो sir A option, A option, A option, उछलने मत लग जाना बेटा।
लीटर एटीएम है, आपसे ऑप्शन में देखो आपको क्या बोल रखा है, जूल बोल रखा है। तो यहाँ पे एक कन्वर्जन लो, नहीं पता तो यहाँ पे सीखो क्या कन्वर्जन है। कन्वर्जन ये है कि one litre ATM is one zero one, one zero one point three joule और वन लीटर बार इज सौ जूल। देखो बेटा मैं बढ़िया इंसान हूं, मैं बेटा बढ़िया इंसान हूं, तभी देखो बेटा आप लोगों को मैंने यहाँ पे सवाल में दे रखा है one litre ATM is one zero one point three two joule. लेकिन जरूरी नहीं है बेटा, एनटीए पे भरोसा नहीं करना है, ये अपन को याद होना चाहिए। मैं तो बढ़िया इंसान हूं यार, मैं तो दे दिया आपको, है ना, मैं तो चाहता हूं कि आप लोग सीखो, लेकिन एनटीए तो वहां पे आपको बेटा टेस्ट करने आया है, है ना, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है बेटा, उस पर विश्वास नहीं करना है। तो इसको जूल में कन्वर्ट करना है तो अपन को याद होना चाहिए। तो माइनस छह को मल्टीप्लाई कर दो one zero one point three से, तो कितना आएगा आंसर आपका, कितना आएगा, सेकंड ऑप्शन। ठीक है भाई, ये याद रहेगा, याद रहेगा या नहीं रहेगा? विश्वास मत करना बेटा इतना कि एनटीए तो अच्छा है सर, एनटीए तो दे देगा सारी चीजें, दे तो दे, नहीं दे तो नहीं दे बेटा, मूडी है एनटीए, ठीक है बेटा, मूडी है। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलो इसी बात पे ही सवाल करो, इसी बात पे ही सवाल करो, इसी बात पे ही सवाल करो। ठीक है, when one mole of a gas is heated at a constant volume, constant volume, क्या बताया बेटा, अभी अभी बताया, कांस्टेंट वॉल्यूम। वर्क को बोलो बेटा टाटा बाय बाय, वर्क को बोलो बेटा टाटा बाय बाय। ठीक है, ठीक है, temperature is raised from 298 to 308 kelvin, heat supplied, heat दे रहे हो, हीट सप्लाई हुआ है, हीट दे रहे हैं, दे रहे हैं तो पॉजिटिव वैल्यू है, 500 प्लस का 500 joule. Then which statement is true, तो हीट इतनी वर्क इतना। अब लगाओ बेटा delta E is Q plus W, तो डेल्टा ई कितना आ गया बेटा, प्लस का 500 और डब्ल्यू तो जीरो है, तो आंसर क्या आ रहा है बेटा, सेकंड ऑप्शन आंसर आ रहा है, सेकंड ऑप्शन आंसर आ रहा है। बोलो बेटा अखियों से, बोलो बेटा अखियों से गोली मारे, अखियों से बेटा गोली मारे। सही है, सही है, सही है। क्या हम आगे बढ़े? First, first form of first law of thermodynamics है ना बेटा, ये तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है। क्या हम आगे बढ़े?
आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। चलो इसी बात पे ये करो बेटा, क्या है बेटा, आप देखो एक और, एक और फॉर्मूला, सारे फॉर्मूले सारे पॉइंट बेटा आपकी आंखों के सामने से गुजरेंगे, आप देखो तो सही बेटा, आप प्रहार अटेंड तो करो, आपको खुद को मजा आएगा। कौन सा फॉर्मूला लग रहा है यहाँ पे, ऑप्शन देख के आपको कौन सा फॉर्मूला लग रहा है? क्या आपको ये फॉर्मूला पता है? Delta H equals to delta E plus delta N G R T. क्या ये फॉर्मूला पता है? हाँ जी सर पता है। तो वही तो फॉर्मूला लग रहा है, बस क्या निकालना है, डेल्टा एन जी। कैसे निकालते हैं बेटा? ये गैस है, हाँ ये गैस है बेटा, ये गैस है। डेल्टा एन जी कैसे निकालते हो बेटा? डेल्टा एन जी कैसे निकालते हो? प्रोडक्ट के गैस मोल्स, कितने मोल्स है प्रोडक्ट के? दो, माइनस रिएक्टेंट के, यहाँ पे बेटा वन है, यहाँ पे बेटा थ्री है, तो कितने हैं? फोर। तो डेल्टा एन जी कितना है बेटा? Minus two. Delta N G कितना है बेटा? Minus two. तो वैल्यू डाल दो बेटा, क्या बन गया? Delta E plus minus two R T. तो यहाँ पे क्या बन गया बेटा? सेकंड ऑप्शन सही है। आगे बढ़े मैं हीरो हीरा लाल, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, ठीक है। अच्छा इसके और फॉर्म पता है आपको? इसके और फॉर्म पता है? डेल्टा एच, अब देखो बेटा थ्योरी भी करवाते हुए चल रहे हैं। यहाँ देखिए बेटा, ये तो पता था, क्या हमें ये पता है कि डेल्टा एच को हम लोग क्यू पी लिख सकते हैं, heat at constant pressure. Delta E को हम लोग बेटा क्यू वी लिख सकते हैं। तो एक और फॉर्मूला इसका क्या निकल के आता है, Q P equals to Q V plus delta N G R T. ये पता था हमें फॉर्मूला या नहीं पता था? नहीं पता था तो कोई बात नहीं है, लिख के रखिए। नहीं पता था तो कोई बात नहीं है, ये चीज लिख के रखिए, ठीक है। सारी चीजें बताते हुए चलेंगे, आगे बढ़ेंगे बेटा इसी बात पे। ये करो बेटा, अब ये देखो, which of the following statement is correct for the spontaneous adsorption। Sorry, ये, ये तो अपना सरफेस केमिस्ट्री का आ गया, इसको छोड़ो। हाँ अब आ जाओ, थोड़ा बहुत इक्विलिब्रियम पे सवाल करें, इक्विलिब्रियम पे सवाल करें। अब इक्विलिब्रियम पे बेटा क्या होता है, अपना बना ले पिया। हाँ बेटा आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, है ना, ठीक है बेटा, गाते हैं अभी, गाना गाते हैं, आ जाओ चलो। इक्विलिब्रियम में, इक्विलिब्रियम में बेटा सवाल क्या, इक्विलिब्रियम में दिक्कत कहाँ आती है? इक्विलिब्रियम में दिक्कत आती है सर फॉर्मूले ससुरा बहुत ज्यादा है सर, इक्विलिब्रियम में सर फॉर्मूले बहुत ज्यादा है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, फॉर्मूला लिख के आया हूं मैं, फॉर्मूले को अप्लाई करना सीख। एक बार फॉर्मूला अप्लाई करेगा ना, जहन में बस जाएंगी चीजें। अप्लाई करो, अप्लाई करो बेटा, अप्लाई करो बेटा। हाँ बेटा, हाँ बेटा, चलो बेटा क्या बोल रहा है, pKa of acid is, pKa of acid is 4.8, pKb is 4.78, pH of the solution of the corresponding salt। अब यहां देख ये कौन सा है, ये pH लिख रखी है सॉल्ट की, कौन से सॉल्ट की, कौन से सॉल्ट की, salt of weak acid and weak base.
कौन होशियार बच्चा है जो मुझे ये बताएगा कि आपको, आपको कैसे पता चला? सुन ध्यान से, आपको कैसे पता चला कि ये जो सॉल्ट है ये वीक एसिड और वीक बेस का है? कैसे पता चला? कौन है होशियार बच्चा, कौन बताएगा चैट सेक्शन में? ये सॉल्ट है वीक एसिड और वीक बेस का, आपको कैसे पता चला? क्यों? क्योंकि पीकेए दे रखा है, पीकेबी दे रखा है। पीकेए और पीकेबी वीक एसिड और वीक बेस का ही डिफाइन होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का डिफाइन नहीं होता है। तो अगर पीकेए दे रखा है, अगर पीकेबी दे रखा है और सॉल्ट की बात कर रहा है तो it is salt of weak acid and weak base. अब अप्लाई कर, अब अप्लाई कर, pH equals to seven plus half, pKa की वैल्यू 4.80 माइनस pKb की वैल्यू 4.78, तो यहाँ पे कितना आ गया बेटा सेवन प्लस हाफ, ये हो गया बेटा 0.02, तो ये तो हो गया 7.01। डी ऑप्शन आ रहा है, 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 ठीक है। अब ये बात सुन, अब आजा थ्योरी पढ़े, अब आजा इसकी थ्योरी पढ़े, थ्योरी पढ़ेंगे बेटा, देख ध्यान से। Salt of weak acid plus weak base, sir मुझे फॉर्मूला तो याद हो गया, सबसे पहले बात बताओ फॉर्मूला याद हुआ या नहीं? Seven plus half P K A minus P K B, क्या ये फॉर्मूला याद हुआ या नहीं हुआ? याद नहीं हुआ तो याद कर फटाक से, याद कर फटाक से, याद नहीं हुआ तो। क्या ये फॉर्मूला याद हुआ? हाँ सर, अब इसकी थोड़ी सी थ्योरी भी बता दो। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि ये सोल्यूशन एसिडिक होगा या बेसिक होगा या न्यूट्रल होगा, तो उसका उत्तर बताइए एक बार जरा चैट सेक्शन में, मैं देखूं। अगर कोई सॉल्ट है स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का, है ना, तो उसका जो सोल्यूशन एसिडिक होगा, बेसिक होगा या न्यूट्रल होगा, डिपेंड करेगा किस पे, के ए और के बी पे। अगर बेटा देखो तीन केसेस बनते थे यहाँ पे, अगर के ए बड़ा है के बी से तो क्या डोमिनेट कर रहा है, क्या डोमिनेट कर रहा है, क्या डोमिनेट कर रहा है, के ए डोमिनेट कर रहा है। सीधी सीधी बात, सोल्यूशन एसिडिक होगा। ती-, दूसरा केस, के ए छोटा है के बी बड़ा है, कौन डोमिनेट कर रहा है, डोमिनेट कर रहा है के बी। कौन डोमिनेट कर रहा है, के बी डोमिनेट कर रहा है। इस बार जो डोमिनेट करेगा बेटा वो ही उसी टाइप का सोल्यूशन बनेगा। और वहीं पर ही अगर के ए और के बी बराबर है तब बनता है न्यूट्रल, तब बनता है न्यूट्रल। क्या ये तीन केस समझ में आए हैं? जो डोमिनेट करेगा वो सोल्यूशन, जो डोमिनेट करेगा वो सोल्यूशन, बराबर तो न्यूट्रल। और वहीं पर ही, वहीं पर ही ये सुन, ये सुन, एक और, एक और सवाल सुनो, एक और सवाल सुनो, एक और सवाल सुनो। अगर बेटा आपका सॉल्ट है strong acid plus strong base का, अब ये किसी पे डिपेंड करेगा क्या?
सॉल्ट है स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का, ये किसी पे भी डिपेंड करेगा क्या? नहीं, it is always neutral, it is always neutral. PH सात एट 298 केल्विन, ये ध्यान रखना बेटा, ये हमेशा न्यूट्रल रहेगा। वीक एसिड और वीक बेस का है तो गड़बड़ रहती है, तो डिपेंड करता है कौन डोमिनेट कर रहा है, के कर रहा है, के बी कर रहा है या बराबर है। लेकिन दोनों अगर स्ट्रांग है तो दोनों का पड़ रहा बेटा भारी है, दोनों का पड़ रहा भारी है तो आप लोग इसे क्या बोलोगे? हमेशा न्यूट्रल बोलोगे। इसे क्या बोलोगे बेटा? ऑलवेज न्यूट्रल, ऑलवेज न्यूट्रल। ठीक है जी, याद रहेगा। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े, आगे बढ़े। एक बार यस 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 लिख दीजिए। सेशन को बेटा लाइक कर दीजिए अगर अभी तक नहीं करा है तो, गड़बड़ की बात है बेटा अगर अभी तक नहीं करा है तो। बताइए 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 बताइए। आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलो नेक्स्ट सवाल ये करो। Which of the following can act both as Bronsted acid as well as Bronsted base? Bronsted acid कौन था? ब्राउनस्टेड एसिड कौन था जो बेटा रिलीज कर सकता है H plus, which releases H plus, जो रिलीज कर सकता है H plus. ठीक है, ब्राउनस्टेड बेस कौन था जो रिलीज कर सकता है या फिर जो एक्सेप्ट कर सकता है H plus. सही है, एसिड कौन होते हैं जो H plus डोनेट करते हैं, बेस कौन होते हैं जो H plus एक्सेप्ट करते हैं। ऐसा कौन सा दिख रहा है? ऐसा ये दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है H C O three minus, H C O three minus बीच में है बेटा, H C O three minus, ये H plus रिलीज भी कर सकता है। देखो देखो H plus रिलीज कर दिया तो इसने क्या बना, ये कैसे बिहेव कर रहा है? एसिड की तरह। साथ साथ में बेटा ये H plus एक्सेप्ट भी कर सकता है, एक्सेप्ट भी कर सकता है और H two C O three बना देगा। तो भाई साहब क्या कर रहे हैं, रिलीज भी कर रहे हैं, एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, रिलीज भी कर रहे हैं, एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, बीच में फंसे हुए हैं, बीच में फंसे हुए हैं तो दोनों की तरह बिहेव करेंगे। ठीक है बेटा प्रणव बेटा सुन लिया, सुन लिया प्रणव बेटा, इतना स्पैम करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, सही है, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। सर एक स्ट्रॉन्ग एक वीक रहा तो, तो स्ट्रॉन्ग वाला डोमिनेट करेगा। डाउट ये आया है कि सपोज करो ऐसा सॉल्ट है, यहाँ पे देखो डाउट ये आया है salt of strong acid plus weak base, ये डाउट आया तो जो स्ट्रॉन्ग है वो डोमिनेट करेगा। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कौन है? स्ट्रॉन्ग एसिड, तो सोल्यूशन क्या रहेगा बेटा, ये टोटल सोल्यूशन क्या रहेगा? एसिडिक रहेगा।
अगर आपसे बोल रहा है सॉल्ट ऑफ वीक बेस और सॉरी वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, तो स्ट्रॉन्ग कौन है बेटा? आपका बेस है, तो सोल्यूशन क्या रहेगा बेटा? बेसिक रहेगा। जो स्ट्रॉन्ग होता है वो डोमिनेट करता है, जो स्ट्रॉन्ग होता है वो डोमिनेट करता है, ठीक है। और अगर दोनों बराबर हैं, दोनों स्ट्रॉन्ग हैं, तो न्यूट्रल बन जाएगा, ठीक है। ठीक है या नहीं है? ठीक है या नहीं है बताइए, ठीक है या नहीं है? एक बार मेरे को थम्स अप दीजिए, इसके बाद अपन लोग आगे बढ़ते हैं। एक बार थम्स अप दीजिए चैट सेक्शन में, एक बार थम्स अप दीजिए दीजिए चैट सेक्शन में, आगे बढ़े। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो इसमें आ जाओ। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, in which of the following equilibrium KC KP are not equal? In which of the following equilibrium KC KP are not equal? किसमें बेटा इक्विलिब्रियम नहीं है? किसमें बेटा इक्विलिब्रियम, सॉरी किसमें केसी केपी बराबर नहीं है? इक्विलिब्रियम तो है, केपी केसी बराबर नहीं है ये बोल रहा है। टेलीग्राम चैनल पे बेटा फॉर्मूला शीट अपलोड हो गई है, है ठीक है, उसको आराम से इस सेशन के बाद जाके देख लेना। चलो बताओ क्या रिश्ता होता है बेटा इनमें, रिश्ता क्या होता है बेटा इनमें? रिश्ता होता है KP equals to KC R T की पावर डेल्टा एन जी। क्या ये रिश्ता होता है? क्या रिश्ता होता है बेटा, क्या रिश्ता होता है? KP equals to KC R T की पावर डेल्टा एन जी, सही है। अगर बेटा डेल्टा एन जी जीरो होता है तो केपी और केसी क्या होते हैं? बराबर होते हैं। केपी और केसी क्या होते हैं? बराबर होते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो आर नॉट इक्वल बोल रहा है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो डेल्टा एन जी जीरो है, यहाँ पे तो बराबर होंगे, क्यों? यहाँ पे देखो, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, प्रोडक्ट में कितने हो गए बेटा? प्रोडक्ट में कितने हो गए? टू, रिएक्टेंट में कितने हैं? टू, तो two minus two, delta N G कितना हो गया? जीरो हो गया। सेकंड ऑप्शन में देखो बेटा डेल्टा एन जी निकालो, सेकंड ऑप्शन में निकालो डेल्टा एन जी, यहाँ पे कितना आएगा बेटा? N O one S O three one, तो यहाँ पे प्रोडक्ट के कितने मोल्स? दो, रिएक्टेंट में कितने बेटा? N O two one S O two one, one two minus two zero, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा फोर्थ ऑप्शन का देखो बेटा, फोर्थ ऑप्शन का देखो, गैसियस मोल्स कितने? दो, प्रोडक्ट में कितने? दो, माइनस, अब देख यहाँ पे ये कौन है बेटा? सॉलिड है, सॉलिड को कर दिया कर इग्नोर, केवल गैस के मोल्स, O2 क्या है? गैस है, कितने मोल्स है बेटा? एक मोल है, तो टू माइनस वन कितना आ गया बेटा? वन आ गया, ठीक है। तो यहीं पर ही डेल्टा एन जी जीरो नहीं आ रहा, डेल्टा एन जी जीरो नहीं होगा तो बेटा केपी केसी बराबर नहीं होंगे। यहाँ पे केसेस पता है आप लोगों को? मैं हीरो हीरा लाल, ये बताओ जरा, चैट सेक्शन एकदम एक्टिव कर दो बेटा, मुझे बताइए क्या ये आपको पता है या नहीं पता है? पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो याद करो।
याद करो, ठीक है। पहली बात तो ये रिश्ता होता है, है ना। डेल्टा एन जी अगर जीरो होता है तो KP is equal to KC, ये तो हमें पता है, ठीक है सर। अगर delta N G greater than zero आता है तो केपी बड़ा होता है, केसी छोटा होता है। और बेटा अगर delta N G less than zero आता है तो केपी छोटा होता है, केसी बड़ा होता है। ये तीन केसेस होते हैं, पता थे तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो इसे अभी पता कर लीजिए, अभी पता कर लीजिए, ठीक है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये शानदार सवाल, अब ये शानदार सवाल ये करो बेटा। अब यहां पे एक और चीज सीखोगे, यहां पे करिए, यहां पे आ जाओ बेटा। क्या बोल रहा है, a solution which is 10 to the power minus three molar in Mn plus two, Fe plus two, Zn plus two, Hg plus two is treated with this, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से। और आपको केएसपी वैल्यूज दे रखी है। केएसपी किस किस की दे रखी है, आपको दे रखा है एम एन एस है, एफ ई एस है, जेड एन एस है और एच जी एस है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। आपको क्या क्या वैल्यू दे रखी है, इसकी दे रखी है ten to the power minus fifteen, इसको दे रखी है ten to the power twenty three, इसकी ten to the power minus twenty और लास्ट वाले की दे रखी है ten to the power minus fifty four. क्या बोल रहा है, which one will precipitate first. अब this is very important, ठीक है, this is very important, this is very important. ये जो आपका पहले प्रेसिपिटेट कौन होगा, पहले प्रेसिपिटेट वो होगा जिसका लोएस्ट केएसपी होगा। Lower the value of KSP, जितनी छोटी बेटा वैल्यू केएसपी रहेगी, जितने यहाँ पे लिख देता हूं मैं चाहूं तो, यहाँ पे लिख देता हूं, यहाँ पे चाहूं तो, यहाँ पे देखो बेटा आपका केएसपी अगर कम होता है तो सॉल्यूबिलिटी कम होती है। क्या कम होती है बेटा, सॉल्यूबिलिटी कम होती है। केएसपी कम तो सॉल्यूबिलिटी कम, और सॉल्यूबिलिटी अगर कम है तो इसका मतलब क्या है, पीपीटी फास्ट बनेगा, पीपीटी सबसे फास्ट बनेगा। तो यहां पे सबसे कम वैल्यू किसकी है बेटा, ten to the power minus fifty four H G S की। तो सबसे पहले पीपीटी इसी का बनेगा, सबसे पहले पीपीटी इसी का बनेगा, ठीक है जी, ठीक है जी, याद रहेगा, ये चीज याद रहेगी, ये चीज याद रहेगी, ठीक है। आगे बढ़े, बताइए, ये चीज याद रहेगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं बेटा, चलो ये करो। अब ये आ जाओ, Ka1, Ka2, Ka3 are the respective ionization constant of the following reactions, ठीक है। The relation between Ka1, Ka2 and Ka3। चलिए बेटा ये बताओ, ये बताओ बेटा, जैसे इसकी वैल्यू दे रखी है, पहला वाला इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इसकी वैल्यू दे रखी है बेटा के ए वन, इसकी दे रखी है के ए टू, इसकी दे रही है के ए थ्री, ठीक है। सपोज करो this is your first reaction, this is your second reaction, this is your third reaction. अब बताइए जरा, बताइए जरा, कुछ नहीं, अगर आप लोग ये देख पा रहे हो three equals to one plus two, क्या ये देख पा रहे हो, क्या ये देख पा रहे हो? क्यों? जैसे ही आप वन और टू को ऐड करोगे, जैसे ही आप वन और टू को ऐड करोगे, तो जरा ऐड करो, ऐड करो, यहां से एच एस माइनस और एच एस माइनस कैंसिल, यहां पे H plus H plus two H plus हो गए, हाँ, यहाँ पे एस टू माइनस आ गया, हाँ, और यहाँ पे क्या आ गया एच टू एस, यहाँ पे क्या आ गया एच टू एस। तो बराबर दिख रहा है आपको, three is one plus two. अब ध्यान रखना व्हेन इक्वेशंस आर एडेड, ये आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो देखो, when equations are added equilibrium constant क्या होते हैं बेटा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होते हैं बेटा, मल्टीप्लाइड। क्या होता है बेटा, मल्टीप्लाइड। तो क्या बनेगा बेटा यहाँ पे, यहाँ पे बनेगा आपका K A three is what, K A one into K A two. तो आंसर इज, आंसर इज पहला ऑप्शन। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं सर। जैसे ये करो, ये करो बेटा। अब यहाँ पे ली चैटलियर प्रिंसिपल पूरा कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, पूरा कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, ठीक है। एक बार देखो, ट्राई करो, एक बार आंसर बताओ। ली चैटलियर प्रिंसिपल क्या बोल रहा है? In which of the following reactions the equilibrium cons the equilibrium remains unaffected on addition of small amount of argon. Argon क्या है बेटा? नोबल गैस है। तो कौन सी कंडीशन है बेटा ये? ये है addition of inert gas at constant volume बोल रहा है, एट कांस्टेंट वॉल्यूम बोल रहा है। तो पूरा कॉन्सेप्ट सीखो, पूरा कॉन्सेप्ट सीखो। क्या होता था बेटा, क्या होता था? अगर आप inert gas at constant volume डालते हो तो बेटा नो इफेक्ट, तो बेटा नो इफेक्ट, इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब ही नहीं होता है अगर कांस्टेंट वॉल्यूम है तो। तो आंसर क्या है बेटा, आंसर क्या है? सबसे पहले तो फोर्थ है, the equilibrium will remain unaffected, effect ही नहीं करेगा, इफेक्ट ही नहीं करेगा अगर कांस्टेंट वॉल्यूम है तो। लेकिन अगर बेटा इनर्ट गैस डाली है, inert gas at constant pressure, अगर प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, फिर कहां जाती है बताइए रिएक्शन? अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो कहां जाती है? वेयर मोल्स इंक्रीज, जहां मोल्स बढ़ेंगे वहां जाएगी। तो ये दोनों चीजें मैंने बता दी। सवाल तो कर लिया बेटा अपन ने, कांस्टेंट कांस्टेंट वॉल्यूम पूछा तो कांस्टेंट वॉल्यूम में तो नो इफेक्ट है, आंसर इज फोर्थ ऑप्शन। लेकिन कांस्टेंट प्रेशर में अगर पूछे तो वहां जाएगी जहां पे मोल्स इंक्रीज करेंगे। तो देख लेना प्रोडक्ट साइड कर रहे हैं या रिएक्टेंट साइड कर रहे हैं, प्रोडक्ट साइड कर रहे हैं या रिएक्टेंट साइड कर रहे हैं। जैसे जैसे यहाँ पे देखो, सवाल करो एक बार, यहाँ देखो बेटा, एक बार यहाँ करो, जैसे ये है पी सी एल फाइव, जैसे यहाँ पे देखो बेटा P C L three plus C L two. अगर यहाँ पे आपको बोल रहा है inert gas at constant pressure, मुझे बताओ फॉरवर्ड या बैकवर्ड? कांस्टेंट प्रेशर बोल रहा है, कांस्टेंट प्रेशर बोल रहा है, मुझे बताइए फॉरवर्ड या बैकवर्ड, फॉरवर्ड या बैकवर्ड, मुझे बताइए। और एक और सवाल करेंगे, बताओ बेटा, सवाल एक्स्ट्रा सवाल भी तो करवाएं, सारी चीजें बेटा करवा रहे हैं, तभी बोल रहे हैं आंख बंद करके बेटा प्रहार फॉलो कर लेना। कल से बेटा गायब गायब मत हो जाना, कल से बेटा गायब मत हो जाना। कांस्टेंट प्रेशर जहां पे मोल्स इंक्रीज करेंगे, यहां देख बेटा, यहां वन, यहां वन, तो यहां कितने मोल्स बेटा, यहां कितने मोल्स बेटा, दो मोल, यहां पे कितने मोल बेटा, एक, यहां पे एक मोल, ठीक है। तो कहां बढ़ रहे हैं मोल्स, प्रोडक्ट साइड बढ़ रहे हैं, तो फॉरवर्ड। कहां बढ़ रहे हैं, फॉरवर्ड। ये बताओ, const again inert gas at constant pressure कहां जाएंगे, जहां पे मोल्स इंक्रीज हो रहे हैं। यहां पे कितने मोल्स बेटा, दो मोल। यहां पे देखो बेटा एक, यहां पे कितने, दो, तो यहां पे कितने, तीन हो गए। तो कहां बढ़ रहे हैं, रिएक्टेंट तरफ। रिएक्टेंट तरफ का मतलब क्या, बैकवर्ड। याद हो गया। और कांस्टेंट वॉल्यूम बोले तो नो इफेक्ट, कांस्टेंट वॉल्यूम बोले तो नो इफेक्ट, कांस्टेंट वॉल्यूम का कोई भी लेना देना नहीं। याद हो गया या नहीं हुआ, याद हुआ या नहीं हुआ? भिंडी लो बीस रुपए किलो, है ना। पनीर तो बेटा थोड़े टाइम में सुनार की दुकान में बिकेगा, ठीक है। ऐसे डायलॉग बोलने नहीं पड़े हमें फ्यूचर में, इसलिए बेटा प्रहार फॉलो कर लो, ठीक है। आलू ले लो, कांदा ले लो, सुबह से ना बिका है एक आधा कांदा, है ना, गड़बड़ हो जाएगी बेटा। आलू ले लो, कांदा ले लो, है ना बेटा, चाय चाय चाय, ठीक है। तो आ जाओ, यहाँ आ जाओ। मजाक कर रहे हैं यार, मजाक कर रहे हैं ना, ऐसे दिल दिल पे मत लेना। अच्छा अच्छा सर, आपकी चाय में सर जहर मिला दूंगा, आप आना मेरे पास, आ जाओ। द रिएक्शन क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है। The reaction will proceed from right to left, मतलब बोल रहा है राइट से, मतलब बोल रहा है राइट से लेफ्ट, मतलब किसकी बात कर रहा है, बैकवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, बैकवर्ड डायरेक्शन की बात कर रहा है, ठीक है। तो यहां पे भी अगेन तीन केसेस थे। क्या केसेस थे? अगर Q K के बराबर हो जाता है तो इक्विलिब्रियम होता है, अगर Q छोटा होता है K से तो फॉरवर्ड होता है, और अगर Q बड़ा होता है K से, Q is what? Reaction quotient, तो क्या होता है बेटा? बैकवर्ड। और आपको कहां लेके जानी है रिएक्शन? सवाल के हिसाब से बैकवर्ड ही। बैकवर्ड कहां जाएगी? जब Q बड़ा होगा, तो मतलब बॉम्बे। आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़े बेटा, ठीक है। ये तीन केसेस होते हैं। मेरी बात एक बताऊं, एक एक बड़ी शानदार और कंट्रोवर्शियल चीज बोलूं एक, है लेकिन है बड़ी इंपॉर्टेंट एक चीज बोलूं बेटा, एक कंट्रोवर्शियल चीज बोलूं, है ना, है ना। देखिए बेटा मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, ठीक है। आप लोगों का एक बात आप लोग समझ लीजिए, है ना, एक बात आप लोग समझ लीजिए, जो neet का एग्जामिनेशन है वो काफी इजी एग्जामिनेशन है, ठीक है। उसको डिफिकल्ट कैसे बनाया गया है? एक तो नंबर ऑफ एस्पिरेंट बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गए हैं, उसकी वजह से आपके कट ऑफ और ये सारी चीजें इंक्रीज हो गई, ठीक है। मतलब अगर पेपर में, पेपर की बात करूं और इसको अगर हम जेई से कंपेयर करें तो neet का जो पेपर का लेवल होता है वो काफी कम होता है एज कंपेयर टू जेई, ठीक है। जेई में डिफिकल्ट होता है, ठीक है। तो neet में एक आप लोगों के पास एडवांटेज है। क्या एडवांटेज है? दो तरीके के बच्चे हैं। एक तो ये बच्चा है जिसने ये आज से चार महीने पहले पढ़ा था, चार महीने पहले पढ़ा था और उसको याद है और उसने बढ़िया तरीके से बी सब बी इसका उत्तर दे दिया, बिल्कुल सही। एक बच्चा वो है जिसने अभी इसके, जिसको इसके बारे में नहीं पता, इन तीनों के बारे में नहीं पता, कोई दिक्कत की बात नहीं, रट ले, रट ले, रट ले। और वही करवाने की कोशिश कर रहा हूं मैं। जो ये लास्ट के तीस दिन बचे हैं ना, इतने सवाल करवाऊंगा मैं, इतने सवाल करवाऊंगा कि ये जहन में बस जाएगा। ये इसका अगर आपको फंडा नहीं पता है, बैकएंड में इसके क्या चलता है, है ना। जब हम लोग पढ़ते हैं बेटा, जब हमारे पास छह महीने होते हैं, दस महीने होते हैं, तो हम लोग डिटेल में इसके बारे में पढ़ते हैं। और पढ़ाया है मैंने, इसी चैनल पर पढ़ाया है, मेरे पेड बैचेस में भी मैंने बहुत डिटेल में ये सारी चीजें पढ़ाई हैं, एक एक चीज फील करवाई है। अगर आपको वो चीज याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो रट ले, रट ले भाई, ये रट ले। चार नंबर बेटा समझने वाले को भी मिलेंगे, चार नंबर बेटा रटने वाले को भी मिलेंगे। सही करना आना चाहिए। आपको नहीं पता ना इसके बैकएंड में क्या चल रहा है, नहीं पता। अच्छा यहां देख, यहां देख, ये छोटी सी चीज, ये छोटी सी चीज कांस्टेंट वॉल्यूम पे नो इफेक्ट, कांस्टेंट प्रेशर पे जहां पे मोल्स बढ़ेंगी। अब ये कैसे आता है सर? मोल्स इंक्रीज हो, वहां जाएगी जहां पे मोल्स इंक्रीज होंगे। सर ऐसा क्यों? तीस दिन बचे हैं बेटा neet के पेपर में, क्यों नहीं बता सकते? अगर वहीं पर ही बेटा छह महीने दस महीने बचे हुए होते तो मैंने आपको बताया, और पेड बैचेस में मैंने आराम से बताया कि ये मोल्स इंक्रीज क्यों होते हैं। लेकिन लेकिन अभी के लिए, अभी के लिए मेरे भाई याद कर ले इसे, याद कर ले। इतने सवाल कर लो भाई, इतने सवाल कर लो कि आप लोगों के जहन में बस जाए चीजें, इतने सवाल कर लो। और यही पर्पस है बेटा, यही पर्पस है लास्ट के थर्टी डेज में इतने सवाल आप लोगों को करवा देंगे कि अगर किसी का कॉन्सेप्ट भी आपको नहीं पता ना, तो भी आप लोग चार नंबर कराओ।
तो भी आप लोग चार नंबर कराओ। मजे की बात तो वही है ना बेटा, मजे की बात तो वही है, ठीक है ना। आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता, आपको इसका कॉन्सेप्ट नहीं पता, लेकिन अभी ये चीज याद है, अब आप लोग कर लोगे। तो, तो होशियारी, होशियारी करनी है। तभी मैं बोल रहा हूं लास्ट के टाइम पे हंड्रेड परसेंट अपना क्वेश्चन प्रैक्टिस पे चले जाओ, जो जो मैं बोल रहा हूं वो वो करते जाओ, थ्योरी पढ़ते रहोगे मजा नहीं आएगा, क्वेश्चन जितना ज्यादा सॉल्व करोगे उतना ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। इसी बात पे ये भी करिए, इसी बात पे ये भी करिए, करो। pH of a solution which is zero point one molar HA and zero point five molar in NaA, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे आप पहचानोगे कैसे, यहाँ पे आप पहचानोगे कैसे, कॉम्बिनेशन है किस किस का, यहाँ पे है आपका HA plus sodium और A, ये कौन है बेटा, this is your HA क्या है बेटा आपका वीक एसिड, और ये क्या है बेटा सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस। तो ये क्या बन रहा है मेरे भाई, ये बता ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है आपका एसिडिक बफर, ये बन रहा है बेटा आपका एसिडिक बफर, बन रहा है एसिडिक बफर। ये लिख दिया पीएच, एसिडिक बफर लिख दिया बेटा, ये पीएच लिख दिया बेटा, ये पीएच सही है। अब डालो फॉर्मूले में, अब सुनो ध्यान से, यहाँ पे के ए की वैल्यू दे रखी है one point eight into ten to the power minus six. अब ट्रिक देखो, यहाँ पे ट्रिक देखो बेटा, के ए कितना है one point eight into ten to the power minus six. P K A कैसे निकलेगा, पी के ए कैसे निकलेगा, ट्रिक बताओ, ट्रिक बताओ बेटा, ट्रिक। यहाँ पे जो छह नंबर है ये एज इट इज ले लो, बीच में माइनस साइन लगाओ, यहाँ पे कितना है बेटा वन पॉइंट एट, इसको ले लो लॉग के अंदर। अब आप बोलोगे सर लॉग वन पॉइंट एट तो हमें पता ही नहीं है, सही बात है बेटा, पता होना भी नहीं चाहिए, लेकिन लॉग टू की वैल्यू पता है जीरो पॉइंट थ्री पता है, लॉग थ्री की वैल्यू पता है जीरो पॉइंट फोर सेवन, नहीं पता तो लिख लो, लिख लो। लॉग फाइव की वैल्यू पता है कितनी, जीरो पॉइंट सिक्स नाइन। तो अगर वन पॉइंट एट नहीं पता तो टू तो पता है ना, टू तो पता है ना, कुछ नहीं, इसको भी जीरो पॉइंट थ्री लिख दो, इतना अप्रोक्सीमेशन चलेगा बेटा, इसका अप्रोक्सीमेशन, इतना अप्रोक्सीमेशन चलेगा। लॉग वन पॉइंट एट को क्या लिख दो, लॉग टू, कोई दिक्कत की बात नहीं, जीरो पॉइंट थ्री लिख दिया, कितना आ गया five point seven, five point seven, five point seven. अब यहां देखो बेटा फॉर्मूले में डालो, pH equals to pKa, pH equals to pK five point seven plus log anion किसका, सॉल्ट का, अनायन किसका, सॉल्ट का। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, इसकी दे रखी है 0.1, इसकी दे रखी है 0.5। यहाँ देखो बेटा ये 0.5, तो यहाँ पे अनायन भी कितना 0.5, तो यहाँ डालो बेटा न्यूमरेटर में आएगा 0.5, डिनोमिनेटर में आएगा आपका एसिड की कॉन्सेंट्रेशन। एसिड की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है 0.1, तो ये कितना आ गया बेटा pH equals to 5.7 plus log 5, log 5 की वैल्यू, log 5 की वैल्यू 0.69, तो ये कितना आ रहा है बेटा, कितना आ रहा है बेटा, ये हो गया five point, six point four के करीब हो गया, 6.4 के करीब हो गया, तो 6.44 बॉम्बे आंसर बेटा, बॉम्बे आंसर बेटा। हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। ये फॉर्मूला याद था या नहीं था? जिसको नहीं था मैं मैं करो चैट सेक्शन में। ये एसिडिक बफर है बेटा, जिसको याद नहीं था कोई देखो परेशान होने की बात नहीं है बेटा, सत्य है कि हमें ये फॉर्मूला याद नहीं है, लेकिन ये भी एक सत्य है कि आज के सेशन के बाद मुझे याद हो गया है। याद तो हुआ है, साथ साथ में अप्लाई करना भी आया है, अप्लाई करना भी इंपॉर्टेंट है, अप्लाई करना भी इंपॉर्टेंट है, समझे? केवल याद करने से कुछ नहीं होता है। आपको तभी मैं बोल रहा हूं प्रहार फॉलो करो, प्रहार फॉलो करो, याद तो करना ही करना है, उसके साथ एप्लीकेशन भी देखनी है, थ्योरी तो पढ़नी पढ़नी है, साथ साथ में सवाल भी करने हैं, साथ साथ में सवाल भी करने हैं, ठीक है। चलो अब इसी बात पे ही सवाल करो एक और बढ़िया सवाल है। अब ये देखो केमिकल इक्विलिब्रियम से, अब ये देखिए केमिकल इक्विलिब्रियम से क्या बोल रहा है, देखो देखो क्या बोल रहा है। Initially we start with equal concentration of A and B, बिल्कुल ठीक है। At equilibrium we find that moles of C is 2 times that of A. अब सुनना ध्यान से, अब देखो इस तरीके के सवाल कैसे करते हैं। पेन वैन छोड़ दे, पेन वैन छोड़ दे, पहली बार इस तरीके के सवाल आ रहे हैं, पहली बार इस तरीके के सवाल आ रहे हैं, ध्यान यहां लगाइए। एसिडिक में ही बफर आता है, लॉल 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 बेटा लॉल है, आ जाओ यहाँ पे देखो। अब देखो छोड़ो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है। इक्वल कॉन्सेंट्रेशन है ए एंड बी का, इक्वल कॉन्सेंट्रेशन है ए एंड बी का। तो यहाँ पे देखो टाइम टी इक्वल्स टू 0 पे सपोज करो इसके एक मोल्स ले लिए, इसके भी एक मोल ले लिए, बराबर मोल ले लिए दोनों के, बराबर मोल ले लिए दोनों के, हाँ जी सर। कुछ समय के बाद क्या होगा, इक्विलिब्रियम होगा। मुझे ये बताओ क्या ये कम होगा? हाँ। क्या ये भी कम होगा? हाँ। तो यहाँ पे देखो ये मैंने क्या लिख दिया, वन माइनस एक्स।
यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, वन माइनस एक्स। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, यहाँ पे दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्या इंपॉर्टेंट है, देखो एक थे आपके इनिशियल मोल्स, एक्स यहां से क्या कर गए, रिएक्ट कर गए, एक्स यहां से क्या कर गए, लेफ्ट कर गए, है ना, टूट गए, तो बचे कितने, वन माइनस एक्स। ये जो वन माइनस एक्स है, यहाँ पे लिखो बेटा पूरा, ये जो वन माइनस एक्स है ये तो क्या होता है पूरा, ये कितने बचे हैं, कितने लेफ्ट हैं। लेकिन अगर कोई आपसे पूछे कि रिएक्ट कितने हुए हैं, तो ये जो सिंपली जो एक्स होता है बेटा, ये होता है रिएक्टेड। तो बेटा अगर आपके पास एक रुपया था, उसमें से एक्स रिएक्ट कर गए, तो बचे कितने, वन माइनस एक्स, बचे कितने, वन माइनस एक्स। हाँ, अब यहां देख, यहां देख, अब स्टोशियोमेट्री देखो, अगर इसका एक मोल रिएक्ट करता है तो सी के कितने मोल बनते हैं, एक mole. How to identify acidic और बेसिक बफर बता रहे हैं वर्षा जी, एक सेकंड रुकिए, ये सवाल करने दीजिए फिर बताता हूं, सबको बताता हूं। अगर इसका एक मोल है तो इसका भी क्या एक मोल बनेगा? हाँ। तो अगर इसके एक्स मोल रिएक्ट कर, एक्स कितना आ रहा है, टू बाय थ्री, एक्स कितना आ रहा है बेटा, टू बाय थ्री। क्या टू बाय थ्री आ रहा है एक्स, टू बाय थ्री आ रहा है एक्स? हाँ। अब डाल दो यहाँ पे वैल्यू, डी में क्या डाल दो, अब देखो यहाँ पे डी में क्या डाल दो बेटा, डी की जगह डाल दो टू बाय थ्री, एक्स है ना बेटा टू बाय थ्री, सी की जगह क्या डाल दो बेटा, टू बाय थ्री। अब देखो यहाँ पे क्या है, वन माइनस एक्स, तो one minus two by three, तो ये क्या बन जाएगा बेटा, वन बाय थ्री, और ये कितना बन जाएगा बेटा, वन बाय थ्री। अब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखो, लैग नहीं है बेटा, लैग नहीं है, लैग कहाँ है, लैग कहाँ है, ओहो सही हो गया है लैग, क्या लैग सही हो गया है, क्या लैग सही हो गया है, एक बार मुझे बताइए क्या लैग सही हो गया है? रिपीट कर रहा हूं मैं, रिपीट कर रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, क्या लैग सही हो गया है, क्या लैग सही हो गया है, लैग सही तो है, सही तो है बेटा लैग, लैग सही नहीं हुआ क्या, हो गया, हो गया, लैग सही हो गया, सही हो गया? वापस बता दें, वापस बता दे रहे, वापस बता रहे। ये मुझे बताओ x टू बाई थ्री आ गया क्या? X टू बाई थ्री आ गया था क्या? क्या x टू बाई थ्री आ गया था क्या? मुझे ये बताओ, क्या ये समझ में आ गया था? X टू बाई थ्री तक हम पहुंच गए थे? इतना बता दो मुझे, क्या x equals to two by three तक हम पहुंच गए थे? क्या x equals to two by three तक हम लोग पहुंच गए थे? हाँ, x equals to two by three तक हम लोग पहुंच गए थे। अब यहाँ पे देखो क्या था, यहाँ पे देखिए क्या था, यहाँ पे कुछ नहीं था, यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, यहाँ पे लिखा हुआ था वन माइनस एक्स, यहाँ पे लिखा था वन माइनस एक्स, यहाँ पे था x, यहाँ पे था x, ये था, ये था, ये था या नहीं था? हम्म, रिपीट ही कर रहा हूं बेटा, रिपीट ही कर रहा हूं, रिपीट ही कर रहा हूं, ठीक है। तो इस x के जगह क्या डाल दो, टू बाई थ्री, इस x के जगह क्या डाल दो, टू बाई थ्री, ठीक है। हाँ, अच्छा यहां तक भी नहीं पहुंचे थे क्या? अच्छा अच्छा अच्छा, रुक जा, रिपीट कर रहा हूँ, पूरा रिपीट कर रहा हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, अच्छा ये ये तो समझ में आ गया ना, ये वन माइनस एक्स है, ये वन माइनस एक्स है, ये एक्स है, ये एक्स है, यहां तक समझ में आ गया? क्या ये समझ में आ गया है कि एक मोल आपके पास इनिशियली थे दोनों के, है ना, इसमें से एक्स मोल रिएक्ट कर गए तो बचे कितने, वन माइनस एक्स, बचे कितने, वन माइनस एक्स, सही है। मैं पूरा ही रिपीट कर देता हूं, मैं पूरा ही रिपीट कर देता हूं। अब यहां देखो, अगर यहां पे एक मोल रिएक्ट करता है तो क्या सी का भी बेटा एक मोल बनता है? हाँ। तो अगर एक्स मोल रिएक्ट करते हैं तो यहां पे भी बेटा एक्स मोल रिएक्ट करेगा, क्या यहां पे भी एक्स मोल रिएक्ट करेगा, क्या यहां पे भी एक्स मोल बनेगा? हाँ हाँ। अब देख सवाल में क्या बोल रहा है, अब देख सवाल में क्या बोल रहा है। सवाल में बोल रहा है moles of C is two times moles of A, moles of C is two times moles of A. तो मोल्स सी के कितने हैं बेटा, एक्स, एक्स लिख दिए। मोल्स ए के कितने हैं बेटा, वन माइनस एक्स, तो यहां पे लिख दिया बेटा two into one minus x. X solve करा टू बाई थ्री आ गया, एक्स सॉल्व करा टू बाई थ्री आ गया, ठीक है। अब कुछ नहीं, वैल्यू डाल दो, अब कुछ नहीं, वैल्यू डाल दो, एक्स की वैल्यू डाल दो। जैसे ही एक्स की वैल्यू डालोगे तो यहाँ आएगा बेटा टू बाई थ्री, यहाँ आएगा बेटा टू बाई थ्री, यहाँ आएगा बेटा वन बाई थ्री, यहाँ आएगा बेटा वन बाई थ्री। सही है, सही है, सही है। अब मुझे ये बताओ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैसे निकालते हैं, मुझे बताइए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैसे निकालते हैं? प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की। तो क्या ये लिखूंगा, सी की कॉन्सेंट्रेशन, डी की कॉन्सेंट्रेशन, ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन, सही है। सी और डी की कितनी है, two by three, two by three, तो two by three into two by three. A और बी की कितनी है बेटा, वन बाय थ्री और वन बाय थ्री, तो कर दो बेटा यहाँ पे one by three into one by three, तो यहाँ से तीन, ये तो कैंसिल हो गया बेटा, थ्री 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 थ्री, तो कितना बचा, two into two which is what, four.
सही है, तो आंसर क्या आ गया बेटा? थर्ड ऑप्शन। आंसर क्या आ गया बेटा? थर्ड ऑप्शन आया है नहीं आया? आगे बढ़े, कोई बात नहीं, ऐसे और सवाल हैं, ऐसे और सवाल हैं, अभी और करवाता हूं, आगे बढ़े, और सवाल हैं ऐसे, रुक जाओ बेटा, और सवाल हैं, घबराने का नहीं है, और सवाल हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ठीक है, चलो चलो ये सवाल करो, शानदार सवाल, शानदार सवाल, शानदार सवाल, स्टार मार्क करते हुए चलेंगे, कुछ नई चीज सीखने वाले। बोल रहा है equal volume of three acid solutions of pH तीन चार पांच are mixed in a vessel. ठीक है, क्या बोल रहा है? एक है बेटा पीएच जिसमें तीन है, एक है पीएच जिसमें चार है, एक पीएच जिसमें पांच है, ये मिक्स करे, सबकी वॉल्यूम वी है, सबकी वॉल्यूम वी है, सबकी वॉल्यूम वी है। शानदार सवाल है बेटा ये, शानदार सवाल है, शानदार सवाल है। ठीक है, सबकी वॉल्यूम क्या है? वी है, यहां पे लिख देते हैं थोड़ा सा, सबकी वॉल्यूम वी है, इसकी वॉल्यूम भी वी है, इक्वल वॉल्यूम है ना तो मैंने वी मान ली, इक्वल वॉल्यूम है ना तो मैंने वी मान ली। ठीक है, ठीक है, अब मुझे बता, अगर पीएच तीन है तो क्या यहां से मैं ये लिख सकता हूं H plus की concentration ten to the power minus three है, ये लिख सकते हो क्या? यार अगर मैं आपको ये बोलता था, अगर मैं ये बोलता था कि H plus की concentration ten to the power minus two है, तो पीएच क्या बोलते हैं? ट्रिक थी ना बेटा, ट्रिक थी ना, ये जो वैल्यू होती है, ये जो वैल्यू होती है, ये लिख दो एज इट इज, टू होता था। तो यहां पे देखो, अगर पीएच तीन है तो H plus की concentration ten to the power minus three बोलूंगा, पीएच चार है तो क्या यहां से H plus की concentration ten to the power minus four बोलूंगा, पीएच पांच है तो H plus की concentration ten to the power minus five बोलूंगा। हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर। अच्छा, अब मुझे ये बताओ, क्या ये चीज हमें पता है, concentration is what, moles upon volume, मतलब बेसिकली कॉन्सेंट्रेशन हम लोग क्या लेते हैं, मोलैरिटी लेते हैं। तो यहाँ पे molarity is moles upon volume, तो क्या यहां से मैं मोल्स को लिख सकता हूं मोलैरिटी इनटू वॉल्यूम? हाँ, तो यहां पे देखो मोलैरिटी कितनी है, ten to the power minus three, तो यहां से बेटा मोल्स कितने आएंगे, यहां से बेटा H plus के मोल्स कितने आएंगे, H plus के मोल्स कितने आएंगे, ten to the power minus three into volume is V, volume V मान ली। यहां से मोल्स कितने आएंगे, अब सुनना सीखोगे बेटा, ten to the power minus four V, यहां से वो मोल्स कितने आएंगे, ten to the power minus five V. देख लो क्या मोल्स लिख दिए तीनों के, हाँ तो टोटल H plus moles, यहां देखो बेटा टोटल H plus moles कितने हो रहे हैं बेटा, ten to the power minus three V plus ten to the power minus four V plus ten to the power minus five V. Total volume बोलो, टोटल वॉल्यूम बोलो, टोटल वॉल्यूम बोलो बेटा, तीनों को मिक्स कर रहे हो। V V V, total volume is what? V plus V plus V, कितना? थ्री वी, कितना? थ्री वी। तो नई कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, नई कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? अब देखना ध्यान से, अब क्या सीखोगे यहाँ पे। कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है? मोल्स अपॉन वॉल्यूम। मोल्स कितने हैं? Ten to the power minus three V, ten to the power minus four V. एक और सवाल करवाऊंगा, वो आप करोगे। क्या ये मैंने मोल्स लिख दिए? क्या ये मैंने मोल्स लिख दिए? हाँ। क्या मैं वॉल्यूम थ्री वी कर दूं? क्या डिवाइडेड बाय थ्री वी कर दूं? हाँ। तो ये वी, ये वी, ये वी, कॉमन लोगे वी और नीचे से कैंसिल, तो वी तो कर दो कैंसिल। अब सुन ध्यान से, अब बेटा पेट में एक बात हजम कर लेना, अब बेटा पेट में एक बात हजम कर लेना बेटा, हजम करनी पड़ेगी वरना बेटा कैलकुलेशन बहुत टफ हो जाएगी। यहां पे हम लोग लिखते हैं अप्रोक्सीमेशन। अब देख, है ना, इस वी को तो हमने कर दिया कैंसिल। अब देख यहाँ पे ten to the power minus three है, ten to the power minus four है, ten to the power minus five है। तो क्या ये माइनस फोर और माइनस फाइव छोटा है as compare to ten to the power minus three? हाँ छोटा है ना, हाँ। तो दोनों को क्या कर, इग्नोर। इनको क्या करेंगे, इग्नोर, जीरो। इनको क्या करोगे, जीरो। हमको इनको इग्नोर करना पड़ेगा। तो आपके पास H plus कितना आ रहा है, यहां पे लिख रहा हूं बेटा, H plus कितना आ रहा है concentration, ten to the power minus three by three. अगर अगर इग्नोर नहीं, देखो देखो मेरी बात सुनो, इग्नोर हम लोग क्यों कर रहे हैं, इग्नोर हम लोग कर रहे हैं हमारी कैलकुलेशन इजी करने के लिए, करना पड़ेगा बेटा, अगर नहीं करोगे तो कैलकुलेशन बहुत टफ हो जाएगी। One by three into ten to the power minus three, ये कितना हो गया, zero point three three into ten to the power minus three, तो कितना हो गया three point three into ten to the power minus four. Answer कितना आ गया बेटा, आंसर कितना आ गया, सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन। एक और सवाल करोगे सेम तरीके का, एक और सवाल लेके आया हूं। यहाँ पे मैंने तीन सोल्यूशन मिक्स करे, टफ वाला सवाल मैंने करवाया, दो सोल्यूशन। इग्नोर क्यों किया? इग्नोर मेरे भाई इसलिए किया क्योंकि हमको हमारी सहूलियत देखनी है, हमको हमारी कैलकुलेशन देखनी है, हमको कैलकुलेशन इजी करनी थी इसलिए इग्नोर किया। इग्नोर नहीं करोगे तो कैलकुलेशन बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी। पंद्रह मिनट बीस मिनट आप लोगों को इसी कैलकुलेशन में लग जाएंगे। हमने हमारी सहूलियत के लिए करा, आंसर में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, आंसर में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। मेरे को दो सेकंड दो, मेरे को आ, मेरे को वो देखने दो यार, मैं आप लोगों के लिए सेम तरीके का सवाल लेके आया हूं। एक सेकंड मुझे दोगे? सेम सवाल है, दो सोल्यूशन है, लेकिन उसमें वो मैं चाहता हूं कि एक बार आप लोग उसे अटेम्प्ट करो, क्योंकि हाथों हाथ ही दोनों तरीके के क्वेश्चन हम लोग पास पास में कर लेंगे ना, तो आपके दिमाग में अच्छा बैठ जाएगा वो। यार मैं लेके तो आया था, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, एक सेकंड रुका। Oh my god, oh my god, where it is?
Where it is, where is it, where, अरे यार कहाँ थे गयो, कहाँ थे गयो, कहाँ थे गयो। चलो कोई नहीं, चलो कोई नहीं, उसको देखते हैं यार, है ना, मिल नहीं रहा है अभी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी आ जाएगा, आ जाएगा, चलो आ जाएगा, चलो आ जाएगा। आ जाओ रेडॉक्स के सवाल कर लेते हैं कुछ, आ जाओ रेडॉक्स के सवाल कर लेते हैं, आ जाएगा अभी, कोई दिक्कत की बात नहीं, आ जाएगा, कोई बात नहीं बेटा, अब आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, आ जाओ रेडॉक्स के सवाल कर लेते हैं कुछ। आइए जरा यहाँ पे आइए बेटा, यहाँ पे आइए, यहाँ पे आइए, यहाँ पे आइए, यहाँ पे आइए, रेडॉक्स के सवाल कर लेते हैं कुछ, आ जाओ, आ जाओ, ठीक है, आ जाएगा अभी, आगे आ जाएगा, चलो करो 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 करो, यहाँ पे करिए। फॉर डीकलराइजेशन ऑफ, मैं वरना टेलीग्राम पे भेज दूंगा, पीडीएफ भेज दूंगा तो वहां पे मिल ही जाएगा आपको। करना जरा ऐसा, करना जरा ऐसा सवाल एक बार। For decolorization of 1 mole of KMnO4, the moles of H2O2 required. अब सुनना मेरे ध्यान से मेरे भाई, बात सुनना। यहाँ पे सबसे पहली बात मीडियम लिख लो, एसिडिक मीडियम। क्या हमें ये पता है, मुझे ये बताओ, क्या आपको ये पता है KMnO4 के बारे में? KMnO4 के बारे में अगर एसिडिक मीडियम है तो मुझे बताइए वो कहां कहां से जाता है, और एन फैक्टर बताइए, एन फैक्टर बताइए, क्या KMnO4 प्लस सेवन से प्लस टू जाता है, क्या ये हमें पता है या नहीं पता है? मैं बेटा विदाउट एनोटेशन ही भेजूंगा, मैं जो पीडीएफ है वो विदाउट एनोटेशन ही भेजूंगा, आप उसे सवाल करिएगा, ठीक है। विद एनोटेशन भेज लेंगे तो फिर वही बस रटने वाली बात हो जाएगी, ठीक है। विदाउट एनोटेशन ही मैं आप लोगों की पीडीएफ भेजूंगा, आप उसे देखिएगा, ठीक है, आप उसे एक बार वापस से देखिएगा, फिर कल भेजूंगा मैं आपको एनोटेशन के साथ वाली, ठीक है। यहाँ पे आओ बेटा, एसिडिक मीडियम, अगर आपका न्यूट्रल मीडियम है, अगर आपका न्यूट्रल मीडियम है तो यहाँ पे KMnO4 किस में जाता है, Mn प्लस फोर में। अगर आपका बेसिक मीडियम है, अगर आपका बेसिक मीडियम है तो KMnO4 कहाँ जाता है, प्लस सिक्स में। एन फैक्टर बोलिए बेटा, एन फैक्टर बोलिए बेटा, एन फैक्टर इसका पांच, इसका तीन, इसका दो, सॉरी इसका एक, याद है, याद है, याद है। अच्छा अब मेरे भाई चचा जी इसका रट लो, एच टू ओ टू का एन फैक्टर बोलो, एच टू ओ टू का एन फैक्टर बोलो, एच टू ओ टू का एन फैक्टर बोलो, कितना है टू। एच टू ओ का एन फैक्टर कितना होता है बेटा, एच टू ओ टू का एन फैक्टर कितना होता है टू। अब देखो कुछ नहीं, एक ही फंडा लगाना है, सुन लो ध्यान से और रट लो इस इक्वेशन को। क्या, N one into N F one equals to N two into N F two, मतलब मोल्स और एन फैक्टर, मोल्स और एन फैक्टर। तो यहां देखो K M N O four moles कितने दे रखे हैं, मोल्स कितने दे रखे हैं, एक मोल, तो वन मोल। एन फैक्टर कितना, एसिडिक मीडियम है, एन फैक्टर कितना, पांच। एन टू देखो एच टू ओ टू के मोल्स पूछे हैं तो एन टू पूछा है, एन फैक्टर कितना, टू। एच टू ओ टू का एन फैक्टर कितना, टू, तो यहाँ पे एन टू मोल्स कितने आ गए बेटा, फाइव बाय टू, कितना आ गया बेटा, फाइव बटे दो, N two, answer C option. रट ले भाई रट ले, इस चीज को रट ले, है ना, ठीक है, याद कर लो जहन में, याद कर लो जहन में, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, सवाल करो। Which of the following element does not, does not show disproportionation? कौन नहीं दिखाता डिस्प्रपोर्शनेशन? कौन नहीं दिखाता डिस्प्रपोर्शनेशन? फ्लोरीन चाचा नहीं दिखाते। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन चाचा हमेशा माइनस वन में जाएंगे, ये सही है, लेकिन कभी भी वो पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट में नहीं जाएंगे। क्यों? क्योंकि खिलाड़ी भैया, खिलाड़ी भैया, खिलाड़ी है भैया, ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो माइनस में तो जाएगा लेकिन प्लस में नहीं जाएगा बाबू। बाबू समझो ही सारे, हॉर्न पुकारे, पौ पौ। आगे बढ़े, चलो बेटा, चलो बेटा, इसके ऐसे सवाल अपन लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में करेंगे, ऐसे सवाल इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करेंगे। अब यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ बेटा, यहाँ आ जाओ। KMnO4 acts as an oxidizing agent and ultimately forms, ultimately forms, क्या क्या फॉर्म कर रहा है? KMnO4 form कर रहा है MnO4 two minus, form कर रहा है MnO2, फॉर्म कर रहा है Mn2O3, फॉर्म कर रहा है Mn plus two. The number of electrons, number of electrons, alright, जल्दी से फाइंड करोगे। अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया। बताओ बेटा, यहाँ बेटा प्लस सेवन, यहाँ बेटा प्लस सिक्स, एन फैक्टर कितना, क्या करना है, चेंज, चेंज कितना हो रहा है, प्लस सेवन से प्लस सिक्स, चेंज कितने का, एक का, ठीक है। यहां पे देखो एम एन किसमें है बेटा, प्लस फोर में, तो प्लस सेवन से प्लस फोर, चेंज कितने का, तीन का, तो तीन। यहां पे एम एन किसमें बेटा, प्लस थ्री में, तो यहाँ पे प्लस सेवन से प्लस थ्री, चेंज कितने का, चार का, तो चार। यहाँ पे प्लस टू प्लस टू, तो यहाँ पे चेंज कितने का, प्लस सेवन से प्लस टू, चेंज कितने का, पांच का, तो one three four five, one three four five, one three four five, C option बेटा। कैलखा छा, कैलखा छा मालिक, ऐसे मत बोलो, ये हमको काट देगा। देखिए बेटा चुप चुप के देखिए, चुप चुप के देखिए बेटा। भैया नींद आ रही है, सो जाओ बेटा, सो जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक बेटा अभी जब तब तक हम पूरे साल भर हम सो रहे थे, अभी भी सो जाओ बेटा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्या हो गया बेटा, है ना, अगले साल क्रैक हो जाएगा neet. neet का क्या है बेटा, neet तो बेटा अगले साल भी हो गई, ऐसा तो नहीं है कि neet 2024 लास्ट neet है, है ना बेटा, ऐसा तो नहीं है कि इसके बाद neet ही नहीं हो रहा है, neet हो रहा है बेटा। आपको डिसाइड करना है कि ये लास्ट है या नहीं है। सो जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं बेटा, बिंदास खराटे मारो, खराटे मारो बेटा, कोई दिक्कत की बात नहीं, आराम से, आराम से, आराम से, है ना। अब मुझे पता है बेटा आज तो पहला सेशन है, आज तो बेटा भरपूर मात्रा में बच्चे हैं, कितने बेटा, साढ़े पांच हजार बच्चे आ गए आज तो, है ना, साढ़े पांच हजार बच्चे आ गए, है ना बेटा। मुझे पता है बेटा जो असली का जो सीरियस एस्पिरेंट है वो तो कल से दिखेगा, जो सीरियस एस्पिरेंट है वो तो कल से दिखेगा, जब चीजें बोरिंग होने लग जाती हैं, जब चीजें बेटा, जब चीजें बेटा सेकंड लेक्चर तक पहुंच जाती हैं, तो असली एस्पिरेंट तो कल आएगा। आज तो बेटा चलो सर ने नई सीरीज स्टार्ट करी है, चलो देख रहे चलते हैं, है ना। कल है बेटा सीरियस बच्चा, तो कल है सीरियस खिलाड़ी बच्चा, है ना। तो कल पता चलेगा कि कितने कितने पानी में हो आप, कितनी नींद आ रही है, कितनी नींद नहीं आ रही है, ठीक है। आ जाओ, हाँ आ जाओ। क्या बोल रहा है, which of the following is not is not an example of redox reaction. ठीक है, रिडॉक्स रिएक्शन कौन सी नहीं है, ये वाली बेटा रिडॉक्स रिएक्शन नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें ऑक्सीडेशन नंबर, इसमें ऑक्सीडेशन नंबर किसी का भी चेंज नहीं हो रहा है, इसमें ऑक्सीडेशन नंबर किसी का भी चेंज नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखो बेटा, barium plus two, chlorine minus one, hydrogen plus one, sulphur plus six, oxygen minus two, barium plus two, sulphur plus six, minus two, plus one, minus one. देखो किसी का भी चेंज हो रहा है क्या ऑक्सीडेशन नंबर? देखो बेरियम प्लस टू तो plus two, chlorine minus one तो minus one, sulphur plus six तो प्लस सिक्स, किसी का चेंज नहीं हो रहा, तो it is not redox redox reaction, it is not redox reaction. देखो मैं तो आप लोगों को बहुत बार बोल रहा हूं, मेरे पे छोड़ दो, ये मत सोचो कि सर मेरे को तो, मैंने तो सर मेरा तो सिलेबस कंप्लीट नहीं है, मेरा तो रिवाइज नहीं करा हुआ है, सारे शॉर्ट नोट्स अवेलेबल हैं। कल बेटा ट्वेल्थ की Physical Chemistry करेंगे, केवल शॉर्ट नोट से पढ़ के आ जाना, केवल शॉर्ट नोट से पढ़ के आ जाना। चाहो तो उसका प्रिंट ले लो, अपने साथ में लेके बैठ जाओ, लेकिन ये प्रहार को पांच सेशन लगाए हैं, पांच सेशन की कंसिस्टेंसी फॉलो कर लेना, फिर खुद जादू देखना। आपके अगर कोई अंटर पंटर बेटा दोस्त हैं, चंटर बंटर बेटा आपके, अगर आपके कोई दोस्त है तो उनसे अपने आप को कंपेयर कर लेना। इन पांच सेशन में ही बेटा आप लोगों के जो कॉन्फिडेंस है वो सुपर डुपर होगा, लेकिन अटेंड करना पड़ेगा ना बेटा, है ना। सिलेक्शन चाहिए तो बेटा और लोगों से ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है, और लोगों से ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी बेटा, है ना।
सिलेक्शन तो ऐसे ही होता है, जो सब कर रहे हैं वो ही अगर हम करते रहेंगे तो बेटा 25 लाख एस्पिरेंट है, सीट तो 25 लाख नहीं है बेटा, सीट तो 25 लाख नहीं है, ठीक है। चलो करो बेटा, oxidation state of sulphur, oxidation state of sulphur, hmm, Na2S4O6, बेटा दो सोडियम है, सोडियम एग्जिस्ट करता है प्लस वन में, सल्फर है चार, फोर एक्स, ऑक्सीजन है छह, तो six into minus two is zero. तो यहाँ पे एक्स कितना आ रहा है, एक्स कितना आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे हो गया दस, दस बाय चार, तो कितना हो गया टू पॉइंट फाइव। अब एक मजे की बात बताऊं सर, शॉर्ट नोट्स भेज दो, भेज दूंगा बेटा, वापस से टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा, ज्वाइन करके रखो। अभी इस सेशन के बाद सारे शॉर्ट नोट्स भेज देता हूं आपको, सारे शॉर्ट नोट्स भेज देता हूं, ठीक है। पहले यहाँ पे देखो एक्स कितना आया बेटा आपका 2.5। अब यहाँ पे देखो ध्यान से सुनो, सारे शॉर्ट नोट्स भेज दूंगा वापस से, सारे शॉर्ट नोट्स भेज दूंगा, फॉर्मूला शीट भेज दूंगा, सब चीजें भेज दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक बार 2.5। कभी भी बेटा फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट आती है तो इसका मतलब क्या है, फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब क्या है, it is average oxidation state. आपसे एवरेज ही पूछिए, आंसर इज बी ऑप्शन। लेकिन यहां पे जो आयन है, यहाँ पे आयन क्या है, S four O six two minus, S four O six two minus. इसका स्ट्रक्चर देखिए, इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है, S double bond O double bond O O minus, इधर एस, इधर S, double bond O double bond O, इधर ओ माइनस, ऐसा स्ट्रक्चर होता है। अब यहाँ पे देखो, अरे सॉरी, इधर एक और सल्फर आएगा, चार सल्फर है ना, इधर एक और सल्फर आएगा, ओए एक सेकंड, इधर एक और सल्फर आएगा, चार सल्फर है ना। यहाँ पे देखो तो 2.5 जो है वो एवरेज है, लेकिन अगर आप इंडिविजुअल सल्फर पे बात करो तो इंडिविजुअल सल्फर पे कितना आएगा, निकाल लेना, यहाँ पे प्लस सिक्स, ठीक है, एक सेकंड, नहीं प्लस सिक्स नहीं, प्लस फाइव, यहाँ पे प्लस फाइव, यहाँ पे आएगा बेटा प्लस फाइव, यहाँ पे आएगा जीरो, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे प्लस फाइव। तो यहाँ पे देखो बेटा इंडिविजुअली फ्रैक्शन नहीं है, इंडिविजुअली प्लस फाइव, इधर जीरो, इधर जीरो, इधर प्लस फाइव। तो इंडिविजुअल एटम पे कभी भी फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं आएगा। अगर फ्रैक्शनल आ रहा है तो it means it is what, average. Average है बेटा, देखो एवरेज है, देखो एवरेज लेके देख लो, एवरेज लेके देख लो, plus five zero zero plus five. तो जरा ऐड करो, टोटल चार्ज कितना है, इधर प्लस फाइव और इधर प्लस फाइव, टोटल चार्ज कितना है बेटा, टोटल चार्ज हो गया आपका प्लस टेन। कितने सल्फर हैं, चार, एक दो तीन चार, चार में डिवाइड कर दो, चार में डिवाइड कर दो, प्लस का टू पॉइंट फाइव। तो अगर आप, आपका कभी भी बेटा, अगर कभी भी फ्रैक्शन आ रहा है तो it means it is average oxidation state, it means it is average oxidation state. बताइए आगे बढ़े, आगे बढ़े। हाँ जी, लव you sir का बेटा चैट सेक्शन में स्पैम हो रहा है, अब इसको बंद, बंद करने को नहीं बोल सकते हैं ना, ठीक है, बंद करने को इसको तो नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। <laughs> आ जाओ, चलो ये बताओ, ये देखो, ये देखो बाबू, ये बेटा रेडॉक्स में भी करवाते हैं हम, है ना, ये बेटा आपको पी ब्लॉक में भी करवाते हैं। क्या करवाते हैं, क्या बोल रहा है, Cl2 gas reacts with hot and concentrated NaOH। क्या होता है यहाँ पे, ये PYQ है, PYQ है, यहाँ पे आपको दो रिएक्शन करवाई थी, Cl2 है, NaOH है। सबसे पहला केस क्या होता था, कोल्ड एंड डाइल्यूट। सबसे पहला केस क्या होता था, कोल्ड एंड डाइल्यूट। यहाँ पे क्या बनता है, NaCl और NaClO, सही है। और उधर ही बेटा Cl2 plus NaOH, और अगर हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड है तो क्या बनता है, हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड है तो क्या बनता है, NaCl plus NaClO3, O3, सही है। तो यहां देखो बेटा, यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो, यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन, यहाँ जीरो, यहाँ माइनस वन और यहाँ प्लस फाइव। तो कहाँ क्या कर रहा है, हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड में क्या कर रहा है, जीरो से minus one and plus five. तो यहाँ पे देखो कितना आया, zero to minus one and plus five, Bombay answer. ध्यान रखना ये रिएक्शन कोल्ड एंड डाइल्यूट में अलग केस है, हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड में अलग केस है। बोल हाँ या ना, याद रहेगा। हाँ ये हम लोगों ने पी ब्लॉक में दो दिन पहले करा था रफ्तार में। <laughs> शाबाश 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 बेटा शाबाश, मोगैम्बो खुश हुआ। आगे बढ़े, चलो ये करो। Which of the following arrangements represent increasing oxidation number of central atom? देखो कौन कौन है, देखो कौन कौन है, देखो मैं निकालना सिखा देता हूँ। ऑक्सीडेशन नंबर अगर निकालने नहीं आती तो मैं निकालना सिखा देता हूँ। क्या बोल रहा है, C R O two minus. अब देखो कैसे निकालोगे इसकी, जिसकी निकालनी है, क्रोमियम की निकालनी है तो एक्स मान लो, ठीक है। ऑक्सीजन है, हाँ कितने हैं, दो हैं, तो ऑक्सीजन एग्जिस्ट करता है माइनस टू में, equals to charge, total charge कितना है, माइनस वन, माइनस वन, तो यहाँ पे एक्स कितना आ गया बेटा, प्लस का थ्री, कितना आ गया, प्लस का थ्री। और कौन है, और है C L O three minus, तो क्लोरीन की निकालनी है, एक्स मान लो, ऑक्सीजन कितने हैं, तीन, तो three into minus two is what, minus one, charge कितना है, माइनस वन, तो एक्स कितना आ गया बेटा, प्लस फाइव, एक्स कितना आ गया बेटा, प्लस फाइव। और कौन है बेटा, C R O four two minus, C R O four two minus, chromium की एक्स मान लो, ऑक्सीजन की बेटा चार, चार ऑक्सीजन है तो four into minus two equals to total charge, total charge कितना है, माइनस टू, तो एक्स कितना आ रहा है, प्लस सिक्स, कितना आ रहा है, प्लस सिक्स। और ऐसे ही अगर आप M N, M N O four minus निकालोगे तो यहाँ पे एक्स कितना आएगा, प्लस सेवन, ठीक है। अब कर लेना फाइंड, अब कर लेना, अब लिख लेना, इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है, अब कर लेना। आगे बढ़े, आगे बढ़े, ये देखो बेटा, देख रहे हो बेटा, लाइव वॉचिंग बेटा हजम नहीं होती है। भेज दिए बेटा अपने पैगंबर भेज दिए। ये देखो, ये देखो बेटा, मेरे अकाउंट में सौ रुपये किसने भेजे हैं बेटा? सर सारे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक की फॉर्मूला शीट भेज दो बेटा। भेज दिए यार बेटा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, मैं बात करने वाला हूँ बेटा आप यहाँ, ठीक है, ठीक है, मैं यहाँ पे बेटा बात करने वाला हूँ। यहाँ पे जितने भी बेटा सुपर चैट आ रही है सब मेरे को आए, है ना, है ना बेटा, जितने भी बेटा सुपर चैट आने वाली है सब मेरे को आए, ठीक है। चलो चलो बेटा, है ना, जितनी भी बेटा सुपर चैट आने वाली है मैं बात कर रहा हूँ बेटा, सब मेरे को ट्रांसफर हो जाए, ठीक है। आ जाओ, आ जाओ बेटा, ये बताओ, ये करिए, ये करिए जरा, क्या बोल रहा है, देखो रिएक्शन दे दी है। आ जाओ। एनसीईआरटी हाईलाइट्स बेटा टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, एनसीईआरटी हाईलाइट्स टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है। बताओ चलो, molar equivalent mass of the oxidising agent HClO3। अब ये जबरदस्त सवाल है, जबरदस्त सवाल है बेटा। आपसे पूछा है इक्विवेलेंट मास, इक्विवेलेंट मास कैसे निकालोगे बेटा? इक्विवेलेंट मास बेटा कैसे निकालोगे? क्या molar mass upon N factor करोगे? क्या molar mass upon N factor करोगे? क्या molar mass upon N factor करोगे? हाँ। अब मुझे ये बताओ मोलर मास आप लोग इसका कैसे निकालोगे? मोलर मास आप लोग इसका कैसे निकालोगे? क्यों? क्योंकि ये डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है। यहाँ पे क्लोरीन बेटा प्लस फाइव में है, सुन ध्यान से, यहाँ पे प्लस फाइव में, यहाँ पे बेटा प्लस सेवन में है, यहाँ पे बेटा जीरो में है। तो देखो क्या प्लस फाइव से प्लस सेवन जा रहा है, क्या ऑक्सीडेशन हो रहा है? हाँ। क्या प्लस फाइव से जीरो जा रहे हो, क्या रिडक्शन हो रहा है? हाँ, ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है। This is the disproportionation reaction. कैसे निकालते हैं इसका, याद है कुछ? बताइए कैसे निकालते हैं, याद है कुछ? कैसे निकालते हैं? यहाँ पे देखो ऑक्सीडेशन वाली प्लस फाइव से प्लस सेवन जा रहा है, कितने का चेंज, कितने का चेंज, कितने का चेंज? सर चेंज है दो का, into number of chlorine atom. कितने हैं बेटा क्लोरीन? एक, तो टू इंटू वन कितना आ गया? टू। कितना आ गया? टू, है ना। इसको बोल दो बेटा N one, this is your N one, ठीक है। उसके बाद क्या करते थे बेटा, यहाँ पे प्लस फाइव से कितना जा रहा है? जीरो, प्लस फाइव से कितना जा रहा है? जीरो। तो यहाँ पे कितने का चेंज है?
यहाँ पे कितने का चेंज है, प्लस फाइव से जा रहा है जीरो, कितने का चेंज है, पांच का चेंज है। तो यहाँ पे बोल दो एन वन कितने का चेंज है बेटा, कितने का चेंज है, पांच का चेंज है। नंबर ऑफ क्लोरीन वन, तो एन वन की वैल्यू कितनी हो गई, पांच, एन वन की वैल्यू कितनी हो गई, पांच। तो डिसप्रपोर्शनेशन में एन फैक्टर कैसे निकालते हैं, एन फैक्टर कैसे निकालते हैं, N one into N two upon N one plus N two. तो कितना है, कितना है, five into two upon five plus two, तो कितना आ गया, ten upon seven, ten upon seven. तो अब तो कुछ नहीं, वैल्यू डाल दो, तो यहाँ पे मोलर मास दे रखा है eighty four point four five, ठीक है, एन फैक्टर टेन बट्टे सात, सात ऊपर चले जाएगा। बढ़िया सवाल है, स्टार मार्क कर रहा हूं, देखिएगा इसको ध्यान से, स्टार मार्क कर दिया है, देखिएगा इसको जरा। बढ़िया सवाल है ये, बढ़िया सवाल है, बढ़िया सवाल है, बढ़िया सवाल है। आया समझ में? ये एन फैक्टर याद रखना, एन फैक्टर किसके लिए ये, this is for disproportionation reaction, this is for disproportionation reaction. Class बेटा बस छोड़ रहे हैं, रुक जाओ, छोड़ रहे हैं बेटा, छोड़ रहे हैं, क्लास छोड़ रहे हैं, रुक जाओ, थोड़ी देर रुको, थोड़ी देर रुको, <clears throat> ठीक है, चलो आ जाओ। ये बताइए, ये बताइए, which of the following is not a correct statement? कौन सा करेक्ट नहीं है बेटा? चलो जल्दी जल्दी, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे, अब थोड़ी सी स्पीड बढ़ाएंगे। आज देखो, आज थोड़ी सी तकलीफ हुई होगी, बहुत सारे हमने सवाल कर रहे हैं, कल से थोड़ा और स्मूथ होएगा। जैसे जैसे सवाल करते हुए चलोगे, जो जंग लगी हुई थी बेटा दिमाग में वो खत्म होएगी और हम लोग और चीजें सीख पाएंगे और चीजें समझ पाएंगे। आ जाओ बेटा, कौन सा बेटा करेक्ट नहीं है? क्या बोल रहा है? Lower the value of N plus L, lower is its energy. ये तो सत्य है बेटा, ये तो सत्य है बेटा। यहाँ पे देखो, electron in the same subshell have same energy, ये भी बिल्कुल सही है बेटा। सबशेल मतलब एस में है सबकी एनर्जी सेम होती है, पी में है सबकी एनर्जी सेम होती है, है ना, डीजनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं बेटा। यहाँ पे देखो बेटा, energy of S orbital is lower than P orbital and that of P orbital is lower than D orbital, बिल्कुल सही बात है, है ना। एस के लिए बेटा एल की वैल्यू कितनी होती है, जीरो, पी के लिए वन, डी के लिए बेटा टू, तो एन प्लस एल होता है ना, तो एस सबसे कम एनर्जी होती है, फिर पी, फिर डी, तो ये भी बिल्कुल बेटा सत्य वचन है, ठीक है। अब मिक्स करके आएंगे सवाल बेटा, अब मिक्स करके आएंगे। जैसे देखो एटॉमिक आ गया, एक बार अपन ने स्टार्टिंग में चैप्टर वाइज देख लिया बेटा, अब मिक्स करके करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो, if two orbitals have a same value of n plus L, then higher the value of n, lower will be the energy. गलत, ये तो अपन ने देखा था, अगर n plus L same है then lower the value of n, lower is the energy. तो यही आपका आंसर है, नॉट करेक्ट ही आपसे पूछा था, नॉट करेक्ट ही आपसे पूछा था। आगे बढ़ो बेटा, अब देखो बेटा फटाफट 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 फटाफट, अब देखो वापस से आप लोगों का केमिकल इक्विलिब्रियम वाला सवाल आ गया, वापस से केमिकल इक्विलिब्रियम वाला सवाल आ गया। अब देखो क्या बोल रहा है, सेम तरीके का सवाल है, ट्राई कर, सेम तरीके का सवाल है। क्या बोल रहा है? बोल रहा है ए है, बी है, सी बना दिया, डी बना दिया। क्या बोल रहा है? Initial concentration of A and B is equal, मतलब सपोज करो ये भी वन ले ली, ये भी वन ले ली, ठीक है। फिर क्या होगा बेटा? वन माइनस एक्स, यहां पे क्या होगा बेटा? वन माइनस एक्स, ये क्या होगा एक्स, ये क्या होगा एक्स। अब देखो यहां पे क्या बोल रहा है, at equilibrium concentration of D will be twice that of A, मतलब जो आपका डी है, जो आपका डी है वो ट्वाइस है ए के। देखो सेम है सवाल, जो डी है that is twice of A, same है सवाल, हाँ। तो डी कितना है? X equals to two times A one minus X, तो ये तो बिल्कुल ही सेम बन रहा है यार। एक्स कितना आ रहा है? टू बाय थ्री, अरे तो सेम ही आ गया यार, ये तो सेम ही आ रहा है, फोर है आंसर इसका, तो सेम ही आ गया यार, ये तो सवाल ही रिपीट हो गया, सवाल ही रिपीट हो गया, सवाल ही रिपीट हो गया, सेम ही तो है, हम्म है ना, ये तो सवाल ही रिपीट हो गया यार, सॉरी बेटा सॉरी। चलो ये करो, देखो अभी अभी बताया, अभी अभी बताया, जरा ट्राई कर। अब देखो फटाफट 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 होंगे सवाल। KMnO4 is reduced with oxalic acid, मतलब कंडीशन क्या है? एसिडिक। कंडीशन क्या है? Acidic. Oxidation number of manganese आपका अगर एसिडिक कंडीशन है, आ जाओ तेजी से करें आप फटाक से बेटा, है ना, प्रहार करेंगे। यलगार का लिंक बेटा टेलीग्राम पे भेजूंगा, यलगार का लिंक बेटा टेलीग्राम पे भेजूंगा फटाफट से बेटा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखना, इसका लिंक बेटा मैं भी कमेंट सेक्शन में डलवा दूंगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। सर एसिडिक कंडीशंस में KMnO4 कहाँ जाता है? प्लस टू में जाता है, तो कहाँ से? प्लस सेवन से प्लस टू। आंसर बेटा थर्ड ऑप्शन। आगे बढ़ेंगे बेटा तेजी से, थोड़ा सा तेजी से, थोड़ा सा तेजी से। अब यहाँ पे देखो एक नए तरीके का सवाल, नए तरीके का सवाल क्या बोल रहा है? हंड्रेड वॉट का बल्ब है, ठीक है, वेवलेंथ 400 नैनोमीटर है, calculate number of photons emitted per second by the bulb. इस तरीके का सवाल रफ्तार में भी करवाया है, इस तरीके का सवाल यहां पे भी आ गया। अब सुनो ध्यान से कैसे करोगे, सुनो ध्यान से कैसे करोगे। सबसे पहले जो बल्ब दे रखा है वो क्या दे रखा है? हंड्रेड what का दे रखा है। तो अगर आपका हंड्रेड what का बल्ब है, वॉट का मतलब क्या है? वॉट का मतलब क्या है? हंड्रेड what का मतलब क्या है? हंड्रेड what का मतलब है हंड्रेड जूल्स पर सेकेंड। एक सेकेंड में क्या कर रहा है? हंड्रेड जूल एनर्जी फेंक रहा है। एक सेकेंड में क्या कर रहा है? हंड्रेड जूल एनर्जी फेंक रहा है। अब आपको पर सेकेंड ही बोला है, हर सेकेंड ही आपको बताना है, हाँ, तो हर सेकेंड बेटा कितनी एनर्जी फेंक रहा है? हंड्रेड जूल्स। देयरफॉर एनर्जी कितनी हो गई बेटा? हंड्रेड।
एनर्जी कितनी हो गई बेटा? 100 हो गई। अब यहां पे देखो, क्या ये फॉर्मूला आपने प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी में पढ़ा है क्या? E equal to N into H C by lambda. N क्या है? Number of electron, number of photons. तो एनर्जी कितनी है बेटा? 100 जूल। N आपको निकालना है, H six point six into ten to the power minus thirty four, C three into ten to the power eight upon lambda कितना दे रखा है? 400 नैनोमीटर। तो यहाँ पे मीटर में कन्वर्ट कर लो। तो क्या यहां से हम लोग ये n निकाल देंगे, n निकाल देंगे, निकाल देना, कैलकुलेटिव है, चाहो तो उस ट्रिक से भी कर सकते हो। कौन से वाले ट्रिक से? चाहो तो उस ट्रिक से भी कर सकते हो, वो था ना one two four double zero upon wavelength in angstrom, उस ट्रिक से भी कर सकते हो, चाहो तो इससे भी कर सकते हो, दोनों से कर सकते हो, दोनों से कर सकते हो, दोनों से कर सकते हो, दोनों में ही कैलकुलेटिव बनेगा, दोनों में ही सवाल क्या बनेगा? कैलकुलेटिव बनेगा, दोनों में ही सवाल कैलकुलेटिव बनेगा। आ जाओ नेक्स्ट, ये कर लेंगे यार, हाँ ये करो, चलो ये करो, ये करिए, ये करिए, करिए, ये करिए, थोड़ा सा बेटा तेजी से चलेंगे, थोड़ा सा तेजी से चलेंगे, बस बंद करने वाले हैं हम लोग, एंड होने वाला है, एंड होने वाला है। एक शानदार शानदार सेशन हो गया यार, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। ठीक है, प्रॉमिस करके जाना बेटा, कमेंट सेक्शन में प्रॉमिस करके जाना कि कल भी आऊंगा, कल भी आऊंगी, उतना ही जोश दिखाऊंगी, केवल 5 दिन की बात है। कॉन्फिडेंस अपने दोस्तों से कंपेयर कर लेना, सुपर डुपर होगा। पार्थ में I am scoring come marks, <clears throat> बढ़ेगा बेटा, बढ़ेगा, बस क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ही फोकस है। अब बस आप लोग यलगार, पार्थ सारी टेस्ट सीरीज देते रहो, एकदम सुप्रीम करके ऊपर जाओगे आप, ठीक है। टेस्ट सीरीज देते रहो बस आप, है ना। रेडियस क्या फॉर्मूला होता है बेटा रेडियस में बोहर का? क्या फॉर्मूला होता है बेटा रेडियस का? क्या फॉर्मूला होता है? 0.529 N square by Z angstrom, सही है। तो फर्स्ट रेडियस बोला है, तो यहां पे देखो z से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, रेडियस और z क्या है बेटा? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो z सबसे ज्यादा किसका बेटा, या फिर सबसे कम किसका? हाइड्रोजन का, है ना। तो रेडियस हाइड्रोजन का सबसे ज्यादा, तो आंसर पहला ऑप्शन <clears throat> सही है। एनएटीएस भी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एनएटीएस में बेटा आप लोग ऑफलाइन ऑफलाइन प्रैक्टिस करिए, है ना। अब समय है बेटा, है ना, एनएटीएस में ऑफलाइन प्रैक्टिस करते चलो, ऑफलाइन प्रैक्टिस करते हुए चलो। चलिए करो। The value of a magnetic moment of a of a particular ion is 0.83 Bohr magneton. The ion is, अब इसमें देखो ट्रिक बताऊं एक, इसमें ट्रिक बताऊं एक, अगर मैग्नेटिक मोमेंट 2.83 बोहर मैग्नेटन है तो आपको कुछ नहीं करना है, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स पता है कैसे निकालेंगे, ये जो डेसिमल की बाद की चीज है ना इसे छुपा दो, ये जो डेसिमल की बाद की चीज है इसे छुपा दो, यही क्या होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। ये जो पहला, ये जो ये नंबर लिखा है ना डेसिमल के पहले, यही क्या है आपके पास, एन है, मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो हैं, समझे। तो ये ट्रिक होती है, मैग्नेटिक मोमेंट दे रखा है ना इसमें, डेसिमल की बात की चीज हटा दो, जो भी पहला नंबर लिखा हुआ है ना वही क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। अब देख लो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो कहाँ पे है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो कहाँ पे है, कहाँ पे है दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, हाँ बिल्कुल सही बेटा, nickel plus two, nickel plus two, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो बेटा, निकल की कितनी होती है, निकल की कितनी होती है, argon three D eight four S two. तो निकल प्लस टू की कितनी होगी बेटा, दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, कहां से निकलेंगे पहले बेटा, फोर एस से, कहां से निकलेंगे, फोर एस से। तो three D eight four S zero, three D eight बनाओ बेटा, थ्री डी एट बनाओ, थ्री डी एट बनाओ। तो जैसे ही थ्री डी एट बनाओगे तो यहाँ पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे। तो आंसर बेटा सेकंड ऑप्शन, ठीक है, ठीक है। हाँ बिल्कुल बेटा, पार्थ अगर आप अभी भी लेना चाहते हैं तो पार्थ ले लीजिए, एकदम मिनिमम कॉस्ट पे चल रहा है, कुछ शायद चार सौ साढ़े चार सौ रुपये में आपको बेटा पार्थ मिल जाएगी, है ना। उसमें वीडियो सोल्यूशन सब चीजें हैं, सब चीजें हैं, ले लीजिए बेटा, ले लीजिए। हमेशा बेटा कभी एफर्ट मारिए है ना, उसे सॉल्व करिए। 2025 के लिए सब्सक्रिप्शन पे भी NETS मिलेगा। अगर महापैक आप लेते हैं बेटा तो आपको ऑनलाइन सारी टेस्ट सीरीज मिलेंगी, सारी टेस्ट सीरीज मिलेंगी, आगे भी हम जो फ्यूचर में रिलीज करेंगे वो भी मिलेंगी, ठीक है। महापैक में सारी चीजें इंक्लूड कर रखी हैं, ठीक है, ठीक है। चलो अच्छा ये बताओ, ये बताओ, for the gas phase decomposition, decomposition क्या है बेटा, डिकम्पोजिशन क्या है, PCl5, PCl5 कैसे टूट रहा है, PCl3 plus Cl2। अब देखो यहाँ पे एक शानदार चीज सीखोगे, यहाँ पे एक शानदार चीज सीखोगे। अब सबसे पहली चीज देखो, क्या यहाँ पे आप बॉन्ड तोड़ रहे हो, इसे डिसोसिएट कर रहे हो PCl3 और Cl2 में, क्या डिसोसिएट कर रहे हो, क्या बॉन्ड तोड़ रहे हो? हमेशा ध्यान रखना बॉन्ड ब्रेकिंग, हमेशा ध्यान रखना बॉन्ड ब्रेकिंग क्या होती है बेटा, एंडोथर्मिक। बॉन्ड ब्रेकिंग क्या होती है, endothermic. Delta H is positive, हमेशा ध्यान रखना, हमेशा ध्यान रखना। तो सबसे पहले बात डेल्टा एच पॉजिटिव है, और एंट्रोपी कैसे निकालोगे, अब अगेन एक और पॉइंट सीख लो, आपको पता है या नहीं पता है। यहां देखो delta N G greater than zero तो डेल्टा एस भी ग्रेटर देन जीरो। अगर delta N G less than zero तो आपकी एंट्रोपी भी less than zero, delta N G zero तो डेल्टा एस भी जीरो। तो यहां देखो बेटा, डेल्टा एन जी देखो, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे डेल्टा एन जी कितना आएगा, प्रोडक्ट के मोल्स कितने हैं दो, रिएक्टेंट के एक, तो टू माइनस वन कितना आ गया वन, पॉजिटिव, पॉजिटिव तो डेल्टा एस भी पॉजिटिव, तो डेल्टा एस भी पॉजिटिव, डेल्टा एच भी पॉजिटिव, आंसर बेटा second option. Easy. Formula sheet बेटा टेलीग्राम पर अपडेट हो गई है, फॉर्मूला शीट बेटा टेलीग्राम पर अपडेट हो गई है, फॉर्मूला शीट बेटा टेलीग्राम पर अपडेट हो गई है, आप जाइए और वहां से टेलीग्राम से ले लीजिए, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, चलो ये सब कर लेंगे, अब देखते हैं। हम्म, चलो ये करो, ये वाला फॉर्मूला, ये फॉर्मूला पता है? हम्म, how to find acidic and basic buffer बता रहा हूँ, चलो इस सेशन के, इस, इस क्लास के बाद, ओ सॉरी इस क्वेश्चन के बाद ही बता रहा हूँ। ये करो जरा एक बार सवाल, ये बता रहा हूँ, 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 ये करिए एक बार। क्या बोल रहा है, partial pressure of B is found to be one fourth of partial pressure of A. अगर इसका बेटा सपोज, इसका मतलब ए का सपोज करो पार्शियल प्रेशर पी है, तो इसका क्या हो जाएगा पी बाय फोर, मुझे बताइए इसका पी बाय फोर हो जाएगा और इसका पी होगा, हाँ या ना, मतलब बोल रहा है ना partial pressure of B is found to be one by four of A, A अगर पी है तो वन बाय फोर क्या है उसका बी। तो मुझे ये बताओ यहां से मैं केपी कैसे लिख सकता हूं, केपी कैसे लिख सकता हूं, केपी लिखूंगा partial pressure of B upon partial pressure of A, मतलब P by four upon P, तो ये आ गया वन बाय फोर। बताइए देखो ध्यान से, क्या वन बाय फोर आ गया, क्या वन बाय फोर आ गया केपी है। अब क्या बोल रहा है, the value of delta G naught. अब ये रिलेशन आपको आना चाहिए, ये रिलेशन बेटा आपको आना चाहिए। क्या रिलेशन है, याद है क्या रिलेशन है? Delta G naught equals to minus R T L N K equilibrium. ये याद है, ये याद है रिलेशन, ये याद है रिलेशन बेटा। फॉर्मूले याद रहेंगे ना तब जाके आपका बेटा neet का एग्जामिनेशन डिफिकल्ट नहीं है। ये वन बाय फोर हो गया, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा फोर की पावर माइनस वन, या फिर ऐसा करो ये माइनस साइन इस लॉग के अंदर एब्जॉर्ब करा दो, माइनस साइन इस लॉग के अंदर एब्जॉर्ब करा दो, लॉग के अंदर एब्जॉर्ब कराओगे तो इसका क्या बन जाएगा रेसिप्रोकल, वन बाय फोर क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, तो R T L N four.
अब यहाँ एक बार मेरी बात सुनिए यार, देखो सवाल तो अब हम लोग करते ही रहेंगे, ठीक है। जिद भी आ रहा है आपका, बहुत सारी चीज़ें आगे प्लान्ड है, सफलता भी बेटा लॉन्च कर रहे हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट में भी आपको चैप्टर कराने वाले हैं, ठीक है। एक, एक और नई सीरीज आएगी जिसमें मैं आपको रिकॉर्डेड वीडियोस दूंगा, जिसमें पंद्रह से बीस मिनट में आप लोगों का मैं हर चैप्टर रिवाइज करवाऊंगा, ठीक है। वो भी बेटा स्टार्ट हो जाएगी, मेरे को बस एक दिन निकालना है, उसमें मैं आराम से बैठ कर रिकॉर्डिंग करूंगा, आपको रिकॉर्डेड सेशंस मिलेंगे सफलता के, ठीक है। फिर आप लोगों को डेली टारगेट्स दिए जाएंगे उसके हिसाब से, ठीक है। अब पहले एक बार मेरी बात सुन लो यार, एक बार मेरी बात सुन लो, एक बार मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, मेरी बात सुन। देखो देखो एक बात आप समझिए इस बात को, है ना, जिस जिस पेपर को आप लोग देने वाले हो ना, उसका एक बार नेचर समझो। आप लोगों से जो Physical Chemistry के सवाल पूछेगा, मेजॉरिटी सवाल आपके फॉर्मूला बेस्ड रहेंगे। इस सवाल में बेटा कुछ भी नहीं था, ये बेटा टुच्चा लेवल का सवाल है, टुच्चा लेवल का सवाल है ये। सबसे पहले जो चीज अंग्रेजी में बोली वो लिखी, केपी लिखा और फिर सिंपल फॉर्मूले में डाला। यहाँ पे दिक्कत किस बात की है? दिक्कत है बेटा अगर ये फॉर्मूला नहीं आता, अगर ये फॉर्मूला हमें नहीं आता है ना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो आपको बेटा फॉर्मूले सारे रिवाइज करने हैं। और आप देखिए बेटा टेलीग्राम चैनल आप जैसे ज्वाइन करोगे ना अभी, तो मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल दी है, जो फॉर्मूला शीट है वो अपडेट हो गई है टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। तो आप लोगों को, आप लोगों को यहाँ पे, यहाँ पे फॉर्मूले याद करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, है ना। फॉर्मूले याद करते हुए चलो, अप्लाई करते हुए चलो। और मैं वापस से बोल रहा हूं, केवल ये पांच सेशन मेरे साथ अटेम्प्ट कर, अटेंड कर लेना। मैं ये नहीं बोल रहा कि इसके बाद मैं आप लोगों को नहीं पढ़ाऊंगा, मैं चैप्टर वाइज सीरीज भी लेके आऊंगा, है ना। मैं चाहता तो अभी चैप्टर वाइज सीरीज भी स्टार्ट कर देता, है ना, मुझे पता है, लेकिन मेरे को आपका सिलेक्शन करवाना है। आपको, आप जितना ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे इस टाइम पे, उतना ज्यादा आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंचोगे, ठीक है। और अगर क्वेश्चन प्रैक्टिस हम लोग नहीं करेंगे तो सिलेक्शन से बेटा दूर होते जाएंगे। मुझे पता है दिस इज डिफिकल्ट. इजी क्या है, इजी क्या है, इजी क्या है, थ्योरी करना, है ना। जैसे अभी आप लोग बोल रहे हो कि एसिडिक और बेसिक बफर कैसे पहचानते हैं, यहाँ पे देखो, अब ये चीज तो बहुत सारे बच्चों को पता है, नहीं पता है तो देखो एसिडिक बफर क्या होता है, weak acid plus salt of salt with strong base, salt with strong base. जैसे weak acid C H three C O H, पता सबको है, इसका सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस तो C H three C O N है, तो ये एसिडिक बफर है। लेकिन इसका सवाल जब आज आया तो सवाल भी करा और ये भी चीज समझी, तभी बेटा मैंने आप लोगों की कौन सी चीजें रिलीज करी है, प्रहार रिलीज करी है, जिसमें बेहद एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस होएगी, एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस होएगी बेटा, साथ साथ में उसको थ्योरी से बैक करते हुए चलेंगे, उसको थ्योरी से बेटा बैक करते हुए चलेंगे। जैसे देखो बेसिक बफर, तो weak buff, weak base and salt with strong acid. जैसे वीक बेस हो गया NH4OH, इसका salt with strong acid NH4Cl, तो इस तरीके से पहचानते हैं। मुझे पता है बेटा कल जैसे ही मैं सेशन स्टार्ट करूंगा तो आज बेटा जैसे साढ़े पांच हजार छह हजार बच्चे थे, कल बेटा वो शायद चार हजार रह जाए, कल बेटा वो शायद साढ़े तीन हजार रह जाए, मुझे पता है बेटा, है ना, है ना। क्यों? क्योंकि ये बच्चों को डिस्कम्फर्ट में डालता है। क्वेश्चन प्रैक्टिस पे बच्चा परेशान होता है कि सर क्वेश्चन प्रैक्टिस क्यों करवा दियो, क्यों? क्योंकि वो अपने कंफर्ट जोन में ही रहना चाहता है। थ्योरी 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 करवाते रहो बेटा, पूरे साल भर थ्योरी करी है, पूरे साल भर बेटा थ्योरी करी है, ठीक है। शायद अगर ड्रॉपर हो तो पिछले साल भी थ्योरी में ही लगे हुए थे। सिलेक्शन नहीं होता है क्योंकि हम अपने कंफर्ट जोन थ्योरी में ही पड़े रहते हैं। मैं आपको पता नहीं कित हजार बार बोल दिया हूंगा मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करिए, फिर भी बेटा आप लोगों ने पता नहीं यलगार में, यलगार तो फ्री टेस्ट सीरीज है, एक रुपया नहीं ले रहे हैं उसमें तो आप लोगों से, वो भी अगर नहीं दे रहे हैं हम, तो थोड़ा सा बेटा कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। आज नहीं निकलोगे तो फिफ्थ में, देखो आज अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिफ्थ मई को तो क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं ना। आप मुझे बताइए, फिफ्थ मई को तो क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं ना, फिफ्थ मई को तो क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं ना, है ना। वहां पे, वहां पे कैसे करेंगे क्वेश्चन सॉल्व अगर हम आज हिचक रहे हैं क्वेश्चन सॉल्व करने से तो, ठीक है, ठीक है। चैप्टर वाइज भी करा दूंगा, जो जिद लॉन्च कर रहा हूं, जिद क्या है, एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस सीरीज है। जैसे बेटा गरिमा मैम ने आप लोगों की मेगा प्रैक्टिस स्टार्ट कर दी है ऐप के ऊपर, वैसे ही बेटा ऐप के ऊपर जिद भी आने वाला है 2024। उसमें पहले चैप्टर वाइज प्रैक्टिस सेशन करवाऊंगा, तीन तीन चार चार पांच पांच चैप्टर लेके आपके प्रैक्टिस सेशन कराऊंगा, फिर आप लोगों के फुल लेंथ करवाऊंगा, है ना। तो प्रैक्टिस सेशन चैप्टर वाइज भी आ रहा है, लेकिन अभी जो ये आपका पूरा क्लास वाइज आ रहा है, आज पूरी क्लास 11th physical की करी, कल पूरी क्लास ट्वेल्थ करने वाला हूं, तो आपके शेड्यूल, आपके सेशन लग चुके हैं। यहाँ देखिए आपके सेशन लग चुके हैं, यहाँ देखिए बेटा क्लास ट्वेल्थ हम कल कर रहे हैं, फिर क्लास 11th ऑर्गेनिक कर रहे हैं, यलगार का टेस्ट सीरीज है सेवेंथ को, फिर ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक है, फिर इनऑर्गेनिक है, इसे फॉलो करना, तब जाके जब जिद लॉन्च होएगी, इसके बाद जिद लॉन्च करूंगा। नाइन्थ अप्रैल के बाद आप लोगों के लिए जिद लॉन्च करी जाएगी, उसमें फिर चैप्टर वाइज चलूंगा, पहले चार चार पांच पांच चैप्टर कराऊंगा आप लोगों को, ठीक है। उसके बाद फिर आप लोगों के फुल लेंथ मॉक टेस्ट होंगे, neet रेप्लिका चलेंगे, है ना। neet में किस तरीके से पेपर पूछे जा सकते हैं, असर्शन रीजनिंग के सेशन आएंगे, पीवाईक्यूज के सेशन आएंगे, सारी चीजें प्लान्ड है। लेकिन फॉलो कर लो प्रहार को, फॉलो कर लो प्रहार को, ठीक है, ठीक है। आज के सेशन में मजा आया तो एक बार दिल बना दीजिए चैट सेक्शन में, क्योंकि मेरे को पता है इसकी इंपॉर्टेंस, मेरे को पता है इसकी इंपॉर्टेंस कि ये किस तरीके से आप लोगों को सिलेक्शन दिलवाएगा। एक बार बेटा दिन बना दो चैट सेक्शन में। यलगार का बेटा जो सेशन है, वो लिंक है, वो मैं टेलीग्राम पे भेज दूंगा। और मेरे साथ में अब देखो, हम लोग बेटा डेली की अटेंडेंस लगाएंगे, हम लोग बेटा डेली की अटेंडेंस लगाएंगे। क्या है डेली की अटेंडेंस, क्या है डेली की अटेंडेंस? यहाँ पे देखिए बेटा, जो क्लास ट्वेल्थ की Physical Chemistry जो हम कल कर रहे हैं, उसका सेशन में मैंने बेटा पिन कर रखा है, उसका सेशन पिन कर रखा है। अभी पहुंचो और अभी के अभी 2000 लाइक होने चाहिए। जितने बच्चे हैं बेटा अभी भी सब वहां भागेंगे। चलो मैं भी भाग रहा हूं, मैं भी जा रहा हूं बेटा। चलो उस सेशन में हम लोग लाइक करेंगे, नोटिफाई मी क्लियर कर, क्लिक करेंगे और कल प्रकट हो जाएंगे बेटा शाम को साढ़े छह बजे। इतनी इंपॉर्टेंट सीरीज भी अगर आप लोग मिस कर रहे हो तो फिर बेटा आप लोग सीरियस नहीं हो अपने पढ़ाई के लिए। अभी पहुंचो बेटा, वहां पे आ जाओ, मैं भी पहुंच रहा हूं बेटा, जल्दी साथ में हम लोग लाइक करेंगे उसको। अभी ही बेटा उसको फटाक से लाइक करो और 2000 लाइक्स के बिना बेटा ये सेशन बंद नहीं होगा। 2000 लाइक्स के बिना ये सेशन बंद नहीं होगा। और कमेंट सेक्शन में आप लोग प्रॉमिस करके जाओगे कि हाँ जी सर, रेगुलरिटी के साथ आऊंगा, रेगुलरिटी के साथ आऊंगी और देखो इसी साल सिलेक्शन लूंगी। ठीक है, बहुत सारी चीजें प्लान कर रखी हैं यार। अभी पहुंचो पहले वहां पे, भाग के पहुंचो, भाग के जाओ बेटा। जिद पोल बेस्ड होगा, बिल्कुल प्रॉपर पोल बेस्ड होगा, पोल आएगा, सारी चीजें आएंगी, पूरा आप लोगों को फील आएगा। ठीक है, भाग के आओ वहीं पर बेटा, भाग के पहुंचो। चैट सेक्शन में पिन कर रखा है, वहां पे चलो फटाक से लाइक मारो, फटाक से लाइक मारो, जल्दी करिए बेटा, जल्दी जल्दी आओ मेरे भाई, जल्दी आओ, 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 भाग के पहुंचो। डन, प्रॉमिस है? ठीक है, ठीक है भाई। यार अभी भी यार ढीले हो गए हो, ट्रेलर मस्त है ना। अरे आप लोगों की प्रिपरेशन भी शानदार है, ठीक है। अपने पे कॉन्फिडेंस रखिए, अपने पे कॉन्फिडेंस रखिए। मेरे से पूछिए, मेरे से पूछो, आप लोग बेटा लाखों बच्चों से अच्छा कर रहे हो, लिटरली मैं बता रहा हूँ आपको, लाखों बच्चों से आप लोग अच्छा कर रहे हो, ठीक है, लाखों बच्चों से अच्छा कर रहे हो। बस रेगुलरिटी के साथ आते हुए चलो, रेगुलरिटी के साथ आते हुए चलो, ठीक है। बस बाकी सारी चीजें हम पे छोड़ दो, सारी चीजें बेटा बाकी हम पे छोड़ दो।
सर ये कैसे पता चला कि ऑक्सीजन कब सिंगल बॉन्ड बना रहा है और कब डबल? बेटा अगर O माइनस है तो सिंगल बनाता है, न्यूट्रल है तो डबल बॉन्ड बनाता है। <clears throat> चलिए लाइक कर दिया है, ऑल डन, ऑल डन। चले बेटा, चलो बेटा सेशन को एंड करते हैं, सेशन को एंड करते हैं, सेशन को एंड करते हैं, ठीक है। कल मिलते हैं बेटा साढ़े पांच, कल मिलते हैं बेटा साढ़े छह बजे, ठीक है। कल मिलते हैं बेटा साढ़े छह बजे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Have a great day, have a great day, see you guys, bye bye, ठीक है। कल मिलते हैं बेटा, कल मिलते हैं। मेहनत करिए, अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में जाइए, अपने पेरेंट्स को प्राउड कराइए, अपने टीचर्स को प्राउड कराइए और अपने आप को प्राउड कराओ, ठीक है। You deserve that white coat, you deserve a government college this time. जितनी चीजें हमसे करवानी हैं बोलिए, सारी चीजें बेटा आपके लिए हैं, सारी चीजें एब्सोल्युटली फ्री, जीरो कॉस्ट पे हैं। लेकिन लग जाओ, दस घंटे पढ़ते हो सोलह घंटे पढ़ो, बारह घंटे पढ़ते हो सत्रह अठारह घंटे पढ़ो, लेकिन सिलेक्शन इसी साल लो, ठीक है। खूब अच्छे से पढ़िए, सेशन को लाइक करिए। कल आइए साढ़े छह बजे Prahar day two with your twelfth की physical chemistry. Alright, take care, have a great day, see you guys.